पिता के नाम पर बेटा और पवित्र आत्मा एक भगवान आमीन प्रशंसा हो के का नाम अबराहम ट्रिनिटी प्रशंसा हो के का नाम मेरी मा कुम वारी मेरी प्रशंसा हो के का नाम पवित्र सुदर्गदूतो के नाम हो सकते हैं हमारे शहीद पिता और माता समानित होना प्रशंसा हो के नाम हमारे पवित्र पिता शहीद माता पिता तथास्तू दुनिया की रोशनी है इथियोपिया दुनिया का शासक है आदम के सभी वन्षजों को नवम संदेश से इथियोपिया वर्ल्ड लाइट सरकार पिता पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर एक इश्वर आमीन आप भगवान के परिवार कैसे हैं जो इथियोपिया दा वर्ल चबंदगी से अपने आप रखा है पंजी कृट और अपंजी कृट दोनों इमानदार को मल हमें इस मौसव में पोहचने देने के लिए सरव शक्तिमान इस्वर की स्तुति की जाए आदम के सभी वन्शजों को सभी मानव जाती को सम्मान के साथ इस नौवय संदेश को पढ़ आइल्स के मल्टी इट्यूड को उसके बाद खुश होने दें। उसके बारे में बादल और अंधेरा गोल है। धार्मिक्ता और इञ्ञाय उसके सिहहासन की बस्ती है। उससे पहले एक अगनी बकरी और उसके दुश्मनों के बारे में दौर जला। उसकी रोशनी ने वरलको घना कर दिया। प्रित्वी ने देखा और काम गया। सारी प्रित्वी के स्वामी की मौजूदगी में पहाडियों को मुन की तरह पिगलाया गया। आकाश उसकी धार्मिक्ता की घोशना करता है। सभी लोग उसकी महिमा देखते हैं। उल्जा हुआ वे सभी हैं जो गंभ घुदा की बेटियां आनंदित हुई। तु यहोवा सारी प्रित्वी के उपर कला। तु सभी देवताओं से बहुत उपर है। यह कि आप यहोवा से प्यार करते हैं। बुराई से नफरत करते हैं। वे अपने संतों की आत्माओं को संग्रक्षित करता है। उसने उन्हे दुष्टों के हाथ से छुडाया। धर्मी के लिए प्रकाश बोया जाता है और हुरदय में इमानदार के लिए गलादनिस। यहोवा में आनंद करो। तुम धर्मी हो। और उसकी पवित्रता कि स्मरण के लिए धन्यवाद। भजन चौर आनवे एक से सोलह तक कहता है। यहोवा दुष्ट कब तक दुष्ट विजय कब तक करेगा। वे कितनी देर तक कठोर बातें करेंगे। और अधर्म के सभी कारकरता खुद पर गहरो करते हैं। वे आपके लोगों ओ इलो आरड़ी और पीडित धरोरों को तोड़ते हैं। वे विद्वा और गला काटने यहोवा तो देखेगा नहीं याकूब के सभी देवता इसे मानते हैं। समझो तुम लोगों के बीच कुरूरता है और तुम मूर्क हो। तुम कब समझदार हो ओगे। उसने कान लगा कि क्या वेह नहीं सुनेगा। उन्होंने कहा कि है कि के लिए आंखरम्यद वह नहीं द यहोवा मनुष्य के विचार को जानता है, कि वे घमंड में हैं, धैये है वह मनुष्य जिसे तूने तान दिया है, यहोवा तेरा कानून उसे सिखाता है, कि तू उसे विपत्ती के दिलों से आराम दे, जब तक कि दुष्टों के लिए गड़ा नखोदा जाए, क्योंकि यहो के खिलाफ मेरे लिए कौन उठेगा, या अधर्म के कारकरताओं के खिलाफ मेरे लिए कौन खड़ा होगा, राइट दो यूबले कुरो ताताई उनमारक, भजन उनासी कहता है, हे भगवान, हित तेरावन शानुकरम में आया है, तेरे पवित्र मंदिर ने उन्हें अप्व है बहाया, एक इंडी वहाँ उन्हें दफनाने के लिए कोई नहीं था, हम अपने पडोसियों के लिए एक भर्चना बन गए हैं, एक तिरसकार और उपहास्ती उन्हें जो हमारे बारे में गूल है, कब तक, भगवान, विल्ड, तुम हमेशा के लिए नाराज हो, क्या तेर पास स्थान बरबाद कर दिया है, हे हमारे पूर्व के अधर्मों को नयाद रखना, तेरा को मल दया भाव शीगरता से रोक दे, क्योंकि हम बहुत कम लाए गए हैं, तेरा नाम की महिमा के लिए, हमारे उधार के भगवान, हमारी मदद करो, और हमें उधार करो, और हमारे नाम की खातिर हमारे पापों को दूर करो, जहां है थे इनको कहना चाहिए, उनका भगवान कहा है, चलो उसे खून की रिवेंगिंग द्वारा हमारी द्रिष्टी में विधर्मी के बीच च में जाना जाने सेवक जो बहाया है, तुमसे पहले कैदी के आसू बहने दो, तेर प्रेचरागाह के भेडबकरियां तुझे सदा धन्यवाद देंगे, हम तेरी स्तुती करेंगे, जैसा कि आपने सर्व शक्तिमान इश्वर के उप्रोप्त तीन शब्दों में सुना है, सभी शब्द हमें बताते हैं कि भगवान अपने लोगों के लिए नयाय लाएगा, औ और वेह अपने लोगों के लिए नयाय के संकट को बरदाश्ट नहीं करेगा, ध्यान दें, इश्वर सत्य है, और इसलिए धार्मेक्ता और नयाय उसके सिहहासन की नीव है, किसी भी तरह से नहीं, परमेश्वर की बुनियाद नेक फैसला है, आग उसके सामने जाती है, सर्वशक्तिमान इश्वर, यह एक भस्म करने वाली अगनी है, तिमूर्ती का विरोध करने वाले सभी लोग आग से भस्म हो जाएंगे, बिजली दुनिया को चमक देती है, और वे सूरे की तरह चमकते हुए अगली क्रिया देखेंगे, इश्वर की सच्चाई के लिए कौ उपर सर्वशक्तिमान इश्वर के शब्दों में, प्रतेक शब्द के महत्व पर ध्यान दें, उनका आपके उत्तरादिकार में प्रवेश का क्या अर्थ है? यह आप स्पष्ट देख रहे हैं, आज आपको यह संदेह नहीं होना चाहिए कि शेतान के वैश्विक क्यो पर आक्रमन किया जा रहा है, आज हमारा नीता किसके एजेंडे पर चल रहा है? हाँ, वे शेतान के वैश्विक अभियान के निश्पादक हैं, ब्रिटिश खुफिया एजेंसी, अमेरिका खुफिया एजेंसी सयुप अरब अमीरात, सौधी खुफिया एजेंसी, वे अपन साल से इतियोपिया को ख़देर रहा था, परेशान कर रहा था, वर्तमान सरकार जो उसके गर्ब से निकली थी, यह एक साप है जिसने अपनी उपस्थती बदल दी है, यह संदेश आर्ट में अच्छी तरह से सचित रहे, सरकार हमारे चर्च को नश्ट करने के लिए टीपी इलेफ, उसने हमारे चर्च, मठों, पर दादाओं को कई तरह से नश्ट किया है, आज की सरकार ने नए के साथ अपना चेहरा बदल दिया है और यह बृतिश और अमेरीकी योजनाओं के अनुरूप है, यह अभी एहमद की सरकार, सता लेने के बाद से चर्च ढह गया है, इस विश्वास को अपनाया है, इस शासन की स्थापना ओरोमों लोगों ने किती, सभी ओरोमों लोग नहीं, बलकि ओरोमों के अधिकांश पूर्वी और पस्तमीहि से, यह विधर्म और इसलांद पर आधारित है, ढाई साल में इसने बड़ी संख्या में लोगों को खा लि है कि उसने हमें चर्च को जला कर नश्ट कर दिया, इसलिए मैं सभी पाठकों से यह समझने का आग रह करता हूं कि निर्ने बहुत कठिन है, यह इस कारण से है कि मैंने मुखिस्तन देश दर्ज करने से पहले सर्वशक्तिमानीश्वर के शब्दों को सामने के दरवाजे प रहसे उद्घाटन में पाएंगे, जब शब्द व्यक्त किया जाता है, यह क्रोध के प्रवाहक का प्रतिनिद्ध्व करता है, यह उसका विजन भी धशाता है, मैं आपसे यह समझने का आग रह करता हूं कि लक्ष जोहन बीस के रहसे उद्घाटन में उलिखित सर्वशक् संदेश बाहर आया, के रूप में पिछले एपिसल्ज में यह केवल सर्व शक्तिमान इश्वर के दास द्वारा प्रेशित नहीं है, बल्कि यह सपष्ट रूप से साबित करता है कि यह त्योपिया विश्व प्रकाश सरकार का एक संदेश है, यह संदेश की गंभीरता और हर्तरी मूर्ती की शक्तिशाली इच्छा में इसकी पूर्ती की पुष्टी करता है, संदेश कई चीजों को छूता है, यह सच्चाय और निर्ने, प्रवर्तन को दर्शाता है, इसमें ट्रिनेटी के कल के इमानदार फैसले का वर् descrição किया गया है और जो किया गया है और इस प पुष्वासियों के बीच रिवाद, दुष्टों और शैतान के सेवकों दोनों के नहितार्थ स्पष्ट रूप से पहचाने जाएंगे, निटी से दिवियाधिकार करके, यह सर्वशक्तिमानी इश्वर के दासों और सेवकों का प्रत्यक्ष आदेश, नियम और आदेश है, यह जरूरी और शक्तिशाली आदेशों का संदेश है, यह बहुत महत्वपून है कि आदम के सभी वान्शज से पढ़ें और इसे सुनें, आदम के सभी वान्शज, चाहे वे कहीं भी रहें, ट्रिनेटी द्वारा आँका जाएगा, तो सुनो, पुराने सांप, अजगर, ज अंगठनों, धार्मिक संस्थानों, आधुनिक दिन राजनीतिक जुआरी, अमीर लोग सब जो पूजा की जाती है शेतान, चाहे वे अपनी चाप राप्त हुआ है या नहीं, और जो के लिए अपनी आत्मा को बेच दिया उनके मांस की खातिर, धर्मी फैसले में शामिल कि लिए है, आज तक आदम के सभी वन्षजों को कम से कम साथ संदेश भेजे गाए थे, इथियोपिया के लेंडर में 2011 के बाद से मुख्य रूप से टेली ग्राम चैनल पर हमारे बेटे ब्रुक द्वारा लॉंच किया गया एक चैनल जिसे 20 सा रह से योद घाटन कहा जाता है इस फ्रिष्ट पर एथियोपिया आई लाइड आफ दे वर्ल्ड लगातार आदम के सभी वन्षजों को संदेश, बयान, शिक्षा, सलह और आदेशों के साथ पहुचने की कोशिश कर रहा है। यह हमारे उधार करता यही शुम मसीह और वर्जिन मेरी के पून समर्थन भगवान की पारिवारे काहानियों द्वारा विभिन भाशाओं में अनुमादित किया गया है और इसे सभी मानव जाती के लिए उपलब्द कराया गया है। संदेश और सर्वशक्तिमान ईश्वर के निर्ण के अनुसार हमें आज भी आपका निशान नहीं देखना था। हाला की हमने महसूस किया कि आप अभी भी दुनिया के इतिहास में अपने अहंकार, अपने पिछले अपराधों और धर्मत्याग, अपनी समलेंगिकता और वेभिजार, अपने अभिमानी और बेल गामपाब के साथ जीवन में हैं। हमें अपने इश्वर, अबराहम क किति मूर्ती और वर्जिन मेरी धैर्य के साथ खेद महसूस हुआ, हमने तरक दिया है, लेकिन हम इंसान हैं, और हमारा धैर्य और इंसानों के बराबर है, लेकिन स्वामी का धैर्य हमारे उधार करता समझ से परे है, यही कारण है कि आप अभी भी यहां है, लेकिन अब पास सर्व शक्तिमानीश्वर और वर्जिन के धैर्ये का उपयोग करने के लिए अधिक समय नहीं है। यह मौजूद नहीं हो सकता। यह संदेश केवल आपकी सिध्धी की घोशना करने के लिए है। आज तक धैर्ये को एक ऐसी की मतदा की गई है जिसे कभी नहीं चुकाना क्योंकि कब भरा हुआ है आप अपनी अंतिम्रित्यो भोज में शामिल होंगे। आदम के सभी वानशड़ों के लिए यह पढ़ना और सुनना अच्छा है। क्योंकि उनके जीवन और उनकी विदाई दोनों की घोशना की गई थी यह नियाय के संतुलन को समझने में भी मद करता है। ध्यान से पढ़ें परमेश्वा के चुने हुए सेवकों और वर्जन मेरी की पहचान का एक संक्षिप्त विवरन भी है। यह 15 वर्षों के बाद त्रिदेव की देविव आग्या के अनसार है। वह जो पुनरुथान तक पहुंचेगा बधाई हो। व्यार्थ के लिए इस दुनिया के लोग हैं। आप में सम्रिद, शैतान के प्रतिवफादार, बुरी पीडियों, यह उनकी मृत्यू और विनाश की खबर है। यही कारण है कि एस्या सब धत्म हो गया। बाहर भागो। यह कह, एक ध्वनी है सुना है, जोरदार गडगड़ा हट्ति आपको बार बार बताओं, आपका अंतिम आदेश आ गया है, आदम के वन्शजों की सुनो, बात सुनो, आपका शक्तिशाली विनाश से है, मुझे पर युग के अंत है, और वे हापको नश्ट करने और आप मौक के लिए भीक मांगती हूं बनाने के लिए आ गया है, सर्व शक्तिमान ईश्वर के शब्द हमें बताते हैं, और मैंने साथ स्वर गद्दूतों से मंदिर से बाहर एक महान आवाज सुनी, अपने रास्टेज जाओ, और प्रित्वी पर भगवान के क्रोध की शीशियों को बाहर करो, और पहला गया, और प्रित्वी पर अपनी शीशी बहुत धर्म, हिंदू धर्म, अभिशेक, जागो भाग्य, आदी जो सभी भगवान की पूजा करते हैं और जानवर की पूजा करते हैं, एथियोपी आई रूडिवादी चर्च के बाहर किसी को भी पीटा जाएगा, घाव इतना मजबूत है कि उसे ठीक नहीं किया जा सकत है, और दूसरे दूत ने समुद्र पर अपनी शीशी उंडेल दी, और यह एक मरे हुए आदमी के खून के रूप में बन गया, और हर जीवित आत्मा समुद्र में मर गई, कॉमनोर, यदि यह प्रकोप सभी समुद्री जीवन को नश्ट कर देता है, तो मानव भूजन का प हवारे पर अपनी शीशी उतारी, और वे खून बन गए, और मैंने जल के देवदूत को यह कहते हुए सुना, कि तू धर्मी है, हे प्रभु, कौन सी कला और वास्ता है, और क्योंकि तू ने इस प्रकार न्याय किया है, क्योंकि उन्होंने संतों और पैगंबरों का खून बहाया है, और तुमने उन्हें पीने के लिए खून दिया है, क्योंकि वे योग्य हैं, और मैंने वेदी के बाहर एक और कहा, यहां तक की भगवान, सर्वशक्तिमान, सच्चे और धर्मी तुम्हारे निर्णे हैं, कॉम्मा जब हम इसके नहितार्थ को समझते हैं, अगर धर्ती पर नदियां और जहरने खून के थे, तो यह मिस्रु के लोगों की तरह होगा, जो प्यास से मर रहे हैं, यदि सभी मनुष्य पानी खो देते हैं, तो यह एक सप्ताह तक नहीं चलेगा, समुद्र इसलिए नहीं पीता क्यूंकि वे हैं नमकीन है, और चाओ थे स्व उसे महिमान न देने का पस्चाताप किया, कॉम इसलिए सभी घावों के उपर और पानी की प्यास, उग्र और जलती हुई आग सभी दुष्टों पर गिर जाएगी, जब वेह मृत्यू चाहता है और मृत्यू उच्छिब जाती है, इसके साथ ही उसने परमेश्वर का अप मान करना शुरू कर दिया, अपने पिता की तरह, शैतान, और पांचवे स्वर्गदूत ने जानवकी सीट पर अपनी शीशी डाली, और उसका राज्य अंदकार से भरा हुआ था, और वे दर्द के लिए अपनी जीब को तरते हैं, एक एंडी ने अपने दर्द और उनके घ भावों के कारण स्वर्ग के भगवान को दोशी ठहराया, और अपने कर्मों के लिए पस्चात आप नहीं किया, कॉम यह क्रिया आ गया है सामने कि आप, एक जलती हुई और चुबने घाव, एक जलन, एक जलती हुई आग, धातों का एक पीसना, अजेय मृत्यू, आपके स के मुह से, और जानवर के मुह से, और जूठे नभी के मुह से निकलती हैं, क्यूंकि वे शेतानों की आत्माएं हैं, काम करने वाले चमतकार हैं, जो प्रित्वी और पूरी दुनिया के राजाओं के सामने जाते हैं, ताक कि उन्हें परमेश्वर के उस महान दिन की लड़ को देखें, और उसने उन्हें एक साथ हिब्रु जी भार्मगेडन नामक जगया में इकठा किया, कॉम्म यह वही है जो आपको इंतजार कर रहा है, यह एक ऐसा युद्ध होगा जो पूरी दुनिया को कवर करेगा, जो दुनिया की अधिकान शाबादी को अपने अधीन कर लेगा, और साथवें दूत ने अपनी शीशी हवा में उन्डेल दी, और स्वर के मंदिर के बाहर सिधासन से एक महान आवाज आई, कहा, यह किया जाता है, और आवाजें, और गरजन, और प्रकाश थे, और एक महान भूकम था, जैसे कि प्रित्वी पर पुरुष नहीं थ इसलिए एक शक्तिशाली भूकम, और इतना महान, और महान शहर को तीन भागों में विभाजित किया गया था, और राष्टों के शहर गिर गए, और महान बाबुल अपने क्रोध के भयांकरता के शराब के प्याले को देने के लिए, भगवान के सामने याद ने आया, और हर इश्वर की निंदा की क्यूंकि ओलों की प्लेग, प्लेग के लिए महान से अधिक था, हमने जौन के रहस योद घाटन के शब्दों को देखा है, अध्याय सुला, जैसा कि आपने मोस्ट हाई से सुना होगा, प्रेरिति उहनना, जो हमारे प्रभु और उधार करता द्वा और आप्यार और शद्धा रखते थे, पट मोस्ट द्वी पर सर्वशक्तिमान इश्वर की एक द्रड़ द्रिष्टी थी, जैसा कि मैंने आपको हमारे पाठ में पहले समझाया था, सर्वशक्तिमान इश्वर हमेशा अपने प्रिये सेवकों को यह बताय बिना कुछ नहीं करता है कि वे क्या करने का इरादा रखता है, नतीज दन, उन्होंने दुनिया में सभी चीजों के भविशे के अपने प्रिये प्रेरित जौन को आश्वस्त किया, यहां प्रभ हमारे उधार करता है जो शब्द की पुष्टी करते हैं, शब्द को कारियान वित करने के के लिए आया है, मेरी बात सुनो, मेरे लोग, अब तक आपने जो कुछ भी देखा है, यह एक परामर्श सजा थी, शायद आपको वापस पाने का एक प्रयास था, यह नहीं हो सकता है, तुम बुरे से बुरे होते चले गए, आपके अभिमान और धर्मत्याग के कारण, से अपने विनाशकारी बल से धकेल दिया, आपने मरसी के आउटर स्ट्रेटेड हात के लिए एक छोटी सी कीमत भी नहीं दी, आपको दी गई उम्र पर पस्चात आप नहीं हुआ, लेकिन आपने पुरानी नाग पर भरोसा किया और जूठे नभी को अपना भगवान बना आप अपने विश्वास घात में आनंदित, आपको कुछल दिया है प्रभू और हमारे उधार करता येशु मसीह के अपने अहंकार और स्वधर्म त्याग के साथ धैरे हैं, यदि आप उथल पुथल और अकाल, बीमारी और युद, नरसनहार और नरसनहार, नसलिये और धा प्राकृतिक आप दाओं, भूकंपों और निर्माता के जमावडे से चिंतित नहीं है, तो यदि आप सभी पिति सतात्मक दंड से घ्रना करते हैं और कहते हैं कि आप नहीं जानते हैं आपकी दिविता, आप पीश्वर के दुश्मन हैं, शैतान की पूजा करने से क्या क्या उमीद, आपको बहुत समय दिया गया है, लेकिन आपने इसका इस्तिमाल शैतान की पूजा करने के लिए किया है, आप अपने सबसे खराब धरमात्याग के साथ सरवशक्तिमानीश्वर के अप्रिवर्तनिय क्रोध को ले आए हैं, यहां सरवशक्तिमानीश्वर के सिय हासन पर आपकी पूर्णता की आवाज है सब धत्म हो गया क्रोध के प्याले को बाहर निकालने के लिए साथ स्वर्गदूत प्रित्वी पर पहुँचे फिर तुम कहां चिपा सकते हो हम तुम्हारे लिए रोए ताक कि तुम इस भटी से नगिरो और अपनी जाती के साथ विलुक्त हो जाओ यह नहीं हो सकता है मैं वियर्थ ट्रिनेटी के भरोसे मंद नौ कर मैंने आपको 15 साल के लिए सब कुछ बता दिया मैं फिर से आप तक पहुचने की कोशिश नहीं करना चाहता था लेकिन क्योंकि यह ट्रिनेटी का एक मजबूत आदेश था मेरे पिता के प्रेम के बारे में उनके पिता की आग्याओं के लिए मेरी मां वर्जन मेरी की खातिर मैं तुम्हें अपनी बुरी खबर सुनाता हूं क्या सुनो इसके लिए समाप्त हो गया है बात सुनो आपके पास केवल अलविदा कहने और कहने का समय है आपके पास और समय नहीं है सब दत्म हो गया जानवर के उपास कौन है आपको यह स्पष्ट रूप से जानने की आवशक्ता है अधिकांश ईसाईयों को रहस योद घाटन के भविश्यवानी शब्द को समझना मुश्किल है ऐसा इसलिए है क्योंकि हम सर्वशक्तिमान इश्वर को पवित्र आत्मा के मार्क दर्शन में दृष्टी का अर्थ पढ़ने के लिए नहीं कहते हैं कई तथा कतित आधुने काल के विद्वान अपने शैतानी चश्मे से प्रेरित है और इसे एक बुरे विचार के रूप में व्याख्या करते हैं यहां हमारे देश में करने के लिए निर्भीकता संदे का बीच बोने वे आगे एक किताब है कि लोगों के मन पर भारी है डाल दिया उन्होंने ऐसा किया 2004 में इतियोपिया केलेंडर इतियोपिया दलाइट ओफ द वर्ल्ड नमबर पांच संदेश में जो कहा गया था उसका खंडन करने का इरादा था क्यूंकि मुझे पता है कि ये लेखक क्या है हम परिणाम देखेंगे क्यूंकि उनके फैसले का पालन किया गया है हमें अपने मुख्य बिंदू पर लोटते है जानव के उपासक और चिनहे पाने वाले कौन होते है पहली पंक्ती में हम जो वर्णन करते हैं वेवधर्म है अगला उनकी मा कैथोलिक इसके बाद इसलाम मुख्य है इशिया, चीन, थाइलेंड, कोरिया, वियतनाम, कमबोडिया, मंगोलिया और दुनिया के अन्य हिस्सों जैसे की शिंटो बॉध, बॉध, भारत, हिंदू धर्म, सिख धर्म जैसे धर्म दुनिया की आबादी का लगबग नब बेपितिशत हिसा बनाते हैं इन्हें छोड़कर, ऐसे लोग हैं जो विभिन देवताओं द्वारा पूजे जाते हैं, और वे भी हैं जो नास्तिक हैं कौन जानवर के निशान को नहीं पहचानता है और इसकी पूजा नहीं करता है? दैशा, यह स्पष्ट है सचार उड़िवादी तेवेदो विश्वासियों, जो लोग सच्चाई में और आत्मा में तिमूर्ती की पूजा करते हैं चालीस दिनों में बबतिसमा लेते हैं और तिमूर्ती की महिमा प्राप्त करते हैं जो अपने विश्वास में बुथ परस्ती का अभ्यास नहीं करते हैं, जो लोग अपने विश्वास को बनाय रखते हैं, जो सर्व शक्तिमानीश्वर और वर्जिन मेरी के सामने पवित्रता से चलते हैं, ये वही लोग हैं जो जानव की पूजा नहीं करते थे और निशान न पूजा करते हैं। हमें पता है कि पूजा करते हैं धन, ज्यान और शक्ति का एनत है उसके बारे में पूजा के लिए फाम जानवार। इटली, आदी, ये और अन्य छोटे देशों, वे शेतान को एक आग्याकारी और एक सूत्रधार के रूप में सेवा देते हैं। बाबुल, अमेरिका, जानवार का प्रतीक है, उसने गरीबों के आशू और खून की स्थापना की है। यह सर्वविदित है कि बृतेन ने दुन गाली, स्पेनिश, इतालवी और जर्मन इंजिनियर इस धर्ती पर रक्त पात के मुख्य अभ्यनता हैं। एश्या में, रूस और कोरिया, जापान, कोरिया और अन्य जानवा के निश्पादन में सहायक थे। आज, उन्होंने अपनी पूजा को अध्यतन किया है और उसी र लावट करने वाले जानवा की पूजा करते हैं और निशान को सहन करते हैं। हे रेटिक्स और कैथोलेक के आगे, जो जानवा की पूजा करते हैं और निशान होते हैं, निमनलिखित हैं। दैश इसलाम यह धारणा एक पुराने नाद देवता की पुस्तक अंधेरे की किता अब से ली गई एक मित्या पूर्ण घलत धारना है। इस विश्वास ने 1400 से अधिक वर्षों से सभी को नश्ट कर दिया है और उन्हें जीवन के रास्ते से हर्टा दिया है। यह वे विश्वास है जिसने सचे नभियों और धर्मियों तेवे दो रूडिवादी विश्वास के खुन बवाए हैं। इस विश्वास का वास्तविक्ता से कोई लिना देना नहीं है। यह मित्कों और दिश्टानतों से भरा है। यह अब हम सौधी अरब कहते हैं में ओत्पन हुआ। आज एक अरब से अधिक मुसल्मान राजधानी मकामे हैं जो शैतान के दाइरे को सल करते हैं। वे जुग गए। नतीजतन उन्होंने जानवर की पूजा की और निशान प्राप्त किया। मुसल्मानों के बीच एक कहावत या भविश्यवानी है। खासकर मका के आसपास जहां मुसल्मान रहते हैं। यह इस प्रकार है। इथियोपिया में भविश्य में एक घंजे राजा को खड़ा किया जाएगा। यह आदमी इसलाम के साथ साथ अपनी राजधानी मका को भी नश्ट कर देगा। कुछ ही लोग बच्चेंगे। उन्हें विश्वास है कि बाकी सब खो जाएगा। यह कथन पुराने मुसल्मानों के लिए अच्छी तरह से जाना जाता है। युवा इसलाम इस पर ज्यादा ध्यान नहीं देता है लेकिन यह सच है। ऐसे कुछ नम्र लोग हो सकते हैं जिन्हें परमेश्वर हर युग में प्यार करता है और एक नम्र इसलाम व्यक्ति के लिए भगवान ने उसे प्रकट किया हो सकता है। फिर भी वे नि वह उन्हें नश्ट कर देगा, विश्वस्निय और से प्यार करता था सर्व शक्तिमानीश्वर, साथ के शक्ती का पूरा सर्व शक्तिमानीश्वर, कोई सांसारिक शक्ती यह सामना कर सकते हैं, त्रिमूर्ति का वफादार सेवक के लिए यह सच है, उसमें पंदरा साल के दुनिया संदेशों के प्रकाश का खुलासा किया गया यह दुनिया और इसके निवासी इसे कभी स्विकार नहीं करेंगे। अंकार, धर्मत्याग और विनाश के लिए जाना जाता है, जब उन्हें सलहाद दी जाती है, तो वे नहीं सुनेंगे, वे घ्रिणा और अवमान नसे भरे हैं, वे उन मनुश्यों के रूप में नहीं मानते जो इसलाम नहीं है, उन्हें पस्चाताब करने का सबसे बड़ा प्योग नहीं किया, इसलिए इस संदेश के आनुसार, वे जिसका पको प्राप्त करेंगे, वे विधर्मियों जैसा होगा, इस बुरी खबर को आप तक पहुचने दें, और कोई मौका नहीं, आपने इसे अपने गर्व के साथ डपनाया, दुनिया का कोई हिस्ता ऐसा नही है जो इसलाम के बिना हो, पूरी दुनिया में है, इनकी संख्या डेड़ अरब से अधिक है, जैसा कि मैंने उपर उले किया है, साथ स्वरगद्दूतों की सभी विपत्तियां मुसल्मानों के लिए भी हैं, क्योंकि उन्होंने पूर्वनाग, ड्रेगन और जूठे नभी क निशान की पूजा की और स्विकार किया, दैश्चीन के विश्वासों और इसी तरह के विश्वासों तावद, कनफ्यूशिवाद, बहुत धर्म, शिंटोवाद पूरी तरह से ट्रिनेटी से इंकार करते हैं, वे मुर्तियों, दर्शन, और ड्रेगन की पूजा करते हैं, ये ऐसी माहियत आए हैं जो सबसे सपष्ट रूप से दिखाती हैं कि जो लोग पुराने नाग, अजगर, जूटे भविश्यद वर्ता की पूजा करते हैं, और निशान रखते हैं, वे इसका नाम करण करके अपना वर्श भी मनाते हैं, डॉग का वर्श, चूहा का वर्श ड्रेगन का वर्श, बंदर का वर्श और ड्रेगन का वर्श, यह विश्वास चीन से परे हैं और वे अपनाम, थाइलेंड, निपाल, कमबोडिया, कोरिया और जापान में प्रवेश कर चुका है, उन्होंने खुद को स्थापित करने के लिए लंबे समय तक अपनी भूमे में निर्दोशों का खून बहाया है, इसलिए वे सर्व शक्तिमान इश्वर के न्याय में शामिल है, उन्हें नश्ट करके मिटा दिया जाना है, उनकी आबादी 1.8 विलियन है, दैश भारत हिंदू धर्म भारत का मुख्य धर्म है और इसमें 80% भारतिये आबादी शामिल हैं, इससे बचे, वह सिक धर्म और कई अन्ये खंडित बुथ परस्त धर्मों को रखती है, इस देश में रोडिवादी चर्च के भक्त अनुयाई थे, वे आज लगबगना के बराबर हैं, शेतान के पुत्र की इन मायताओं ने तेवेदों को नश्ट कर दिया है, भारत मे बहुत सारे निर्दोश लोगों का खून बहाया है, यह तीन बिलियन लोगों का देश है, वे खुले आम जानवर के सामने जुद गए और अभी भी इस तरह से खड़े हैं, वे सभी दूर जाकर नश्ट हो जाएंगे, जब हम संख्याओं में सूची बद्ध होते हैं, तो ह आम उपर सूची बद किये गए विश्वासों के प्रकार, विधर्म, विरोध करने वाले कैथोले को और अन्याई साई मान्यताएं, दो बिंदू दो अरब, शिंटो वाद, बहुत धर्म, ताववाद, कनफ्यूशी वाद, कुल मिलाकर, लगबग दो अरब, हिंदू धर्म सिख दर्म और अन्या, एक बिंदू तीन अरब, रूडिवादी विश्वासियों, के वल नाम से, लगबग आधा अरब, ते वे दो रूडिवादी विश्वासियों, वे एक सौ मिलियन तक पहुँचते हैं, नास्तिक, अविश्वासी, पारंपरिक उपासक, अनुमान है क एक अरब, कुल मिलाकर, वहां रूडिवादीतू अहिदों के बाहर के बारे में 7.5 बिलियन लोग हैं, इसलिए और्थोडोक्स टिवाहिडों के बाहर हर कोई, उन्होंने पूजा की, पूजा की, निशान लिया, और पैसे को जानवर बना दिया, पुराने नाग, प्राच सफी से बह जाएंगे, कुल मिलाकर, दुनिया में लगभग 205 देश हैं, वे सभी उन मायताओं पर आधारित हैं, जिन्हें हमने उपसुचिबद किया है, प्रकट और निर्धारित निर्ण के अनुसार, अपनी नियत में खड़ी होना, ट्रिनेटी द्वार दिये गए निर से एक और स्वर्गदूत आया है, जिसके पास बड़ी शक्ती है, और प्रित्वी उसकी महिमा से हल्की हो गई, और वे जोरदार आवाज के साथ जोर से रोया, कहा, बाबुल महान गिर गया है, गिर गया है, और शैतानों का निवास स्थान बन गया है, और हर बैमान आत्मा की पकड़ है, और हर अशुद्ध और घ्रनित पक्षी का पिज़्जा है, क्योंकि सभी राष्टों ने उसके वे भिचार के प्रकोप की शराब पी रखी है, और प्रित्वी के राजाओं ने उसके साथ भिचार किया है, और प्रित्वी के व्यापारी उसकी प्रसन्नता की प्रचोर्ता से सम्रिद्ध है, क्या कोई अमेरिका को नहीं जानता, कोई नहीं, सब उसे जानते हैं, दूद की बोतल रखने वाला बच्चा भी उसे जानता है, क्या कोई अमेरिका नहीं है, ऐसा कोई है जो है था सयुक्त राज्य अमेरिका की वजह से समलेंगिक नहीं बन, क क्या कोई ऐसा व्यक्ति है जिसने सहुक्त राज्य द्वारा आदेश नहीं दिया है? क्या कोई है जो अमेरिका की अवग्या करने की हिम्मत करता है? क्या कोई ऐसा देश या संगठन है जिसे अमेरिका आदेश नहीं देता है? हमने उसके सारे विद्रोह को देखा और सुना है उसके फैसले को सौपे हुए पंदरा साल दो हो चुके हैं। बिटिश, फ्रांसीसी, चीनी, इरानी, तुर्त, सुधी नहीं हैं। जो उसके लिए समान हैं। भगवान के दुश्मन हैं। जो शैतान के सबसे मतफादार सेवक हैं। हाँ, वे। जौन अध्याया उन्नीस का र हिमा, और समान, और शक्ती, हमारे परमेश्वर यहोवा की और से सच्चे और धर्मी उसके निरुन हैं। क्यूंकि उसने महान वेश्या का नयाय किया, जिसने उसके वेभिचार से प्रित्वी को दूशित किया, और अपने सेवकों के खून का बदला लिया उसके हाथ में। और फेसे उन्होंने कहा, अलेलुल्या, और उसका धुआ हमेशा के लिए उठ गया, और चार और बीस बड़ों और चार जानवरों नीचे गिर गए और भगवान की पूजा की, जो सिधासन पर बैठे, कह रहे थे, आमीन, अलेलुल्या, और सिधासन से एक आवाज निकली, कहा, हमारे परमेश्वर की स्तुति करो, तुम उसके सभी सेवकों, और तुम उससे डरते हो, दोनों छोटे और महान, और मैंने सुना है कि यह है एक महान भीड की आवाज थी, और कई पानी की आवाज के रूप में, और शक्तिशाली गड़गडाहट की आवाज के रूप म एखुशी ओर खुशी दें और उसे समान दें क्यूंकि मेमने की शादि हो चुकी है और उसकी पत्नी ने खुद को तयार कर लिया है और उसे यह मझूर था कि उसे महीन लिनन साफ और सफेद रंग में लिटाया जाए ठीक प्लियनन के लिए संतों की धार्मिकता है और उसने मुझसे कहा लिखो धईये हैं वे जिन्हें मेनने की शादी के लिए कहा जाता है और वे हम मुझसे कहता है ये भगवान की सची बाते हैं जॉन अध्याया 19 का रहसे उद्घाटन एक से नौ तक मेरा परिवार भगवान का प कि इस महान रहस्ते को समझने का मन दे, आप कभी नहीं जान सकते जब तक कि भगवान आपके मन को ग्यान न दे, वहाँ एडम का वंचज है जो द्वारा धोका नहीं किया गया था नहीं है के लिए पुराने सांप, वर्ष के जूठे नभी, एक आप में से कुछ, प्रिये और परमेश्वर ने चुना है, जो उन लोगों के महान कलेश सहा, आपको आराम करने की आवशकता है, क्योंकि आज आपका दिन बनने वाला है, आपकी रोश्नी चमकने वाली है, आपकी थकान को देखना है, आपके बोज को उठाना है, और हमारे उधार करता ये इस्यू को तो भगवान की स्तुति करो, आप दुष्ट के भक्तों वर्ष ना गिन, जूठे नभी के श्रद्धालु भक्त और अजगर के भक्तों कहते हैं, हाए, बच्चोगे कहा, दिन नहीं गुजरेगा, मिनट लंबा नहीं होगा, तुम बच्चोगे नहीं, अमेरिका, इंगलें फ्रांस, चीन, रूस, भारत, इस्राइल, पाकिस्तान, उत्तर कोरिया, इरान, पर्मानु मालिक, डेविल्स चैंबर्स, आप सभी ने गरीबों के खून को पानी की धारा की तरह बहा दिया है, और आप एक और महान रक्त बहाने के लिए तयार हैं, आप बच्चेंगे नही जिन्होंने पूर्व सर्प के लिए निर्दोशों का खून बहाया है, जिन्होंने आपके निर्माता को तिरस्कृत किया है, जिन्होंने पस्चात आप नहीं किया है, आप सभी अपनी स्वयंकी सहयोगी सरकारों सहित, जब तक आप रित्वी से नष्ट नहीं हो जाते तब तक विपत्थियां आपर गिरेंगी बाबुल के फैसले से 15 साल पहले एक संदेश का पहला संदेश सामने आया था आज ही होगा यह सच है 16, एक ब्राय और एक नौमेक प्रकाशित वाक्ये में वर्णित सर्वशक्तिमान ईश्वर के वचन इश्वर की इच्छा और कारे हैं जो लागू होने जा रहे हैं उनके मांस से इसराइल किसे कहा जाता है? इसका क्या मतलब है? उन्हें क्यों कहा जाता है? अगर हम यह नहीं समझ सकते हम परमेश्वर की इच्छा और उसके विचार को पूरा नहीं कर सकते और क्यों जिन लोगों को उनके मांस द्वारा इसराइल कहा जाता है वे भूमी है जिसे हम आज देखते हैं इसके पिछले इतिहास में भगवान ने सभी मानव जाती को सिखाया है कि हमें उसके अलावा अन्य देवताओं की पूजा नहीं करनी चाहिए कि हमें उससे डरना चा पहले लगाया था उनके दिलों पर और उनके दिमाग में लिखे कानून के साथ वे लोग रहते थे और उन्हें सर्व शक्तिमान इश्वर की पूजा करते थे वहां था भी महान देश है कि प्रित्वी पर शासन किया जैसा कि संदेश आर्ट में कहा गया है वहां दुनिया म उदारण के लिए समराट सेंदे कल्मा ईसा से 4500 पहले एक समराट था समराट सेंदे कल्मा ने पूरे अफरीका को जीत लिया जिसमें सुदूर पूर्व एश्या और यूरोप का हिसा शामिल है उसने 150 से कम राज्यों पर शासन किया था जैसा कि पिछले संदेश आर्ट कृ 25 और 26 में वर्णत है पर उस समय सर्व शक्तिमानीश्वर उन्हें बहुत कम में पता चला प्रकाश की उस छोटी सी चमा के साथ हमारे पूर्वज चकित थे और वे भगवान को खोजने के लिए उद्वार वेर्क और संघर्ष किया उन्होंने भगवान को नहीं देखा और परमेश्वर ने उनके लिए रहसे प्रकट नहीं किया लेकिन वे उसे बहुत कम रहसे योद घाटन के साथ प्यार करते थे उन्होंने विश्वास किया और उस पर भरोसा किया उन्होंने भय और प्रेम में उस पर भरोसा किया उन्होंने न्याय और सुशासन को बरकरार अच्छा के साथ अपने समराज्य का विस्तार किया और वे है उस सर्व शक्तिमान ईश्वर का समवान और प्यार करता था जिसे वेहल कहता था वह चार सव पचास साल तक राज करने वाले दुनिया के पिता बन गए जब यह सब किया जाता है वहां कोई भी देश इसराइल कहा करने की आग्या दी गई थी तो यह उनके पूरवजों इबराहीम को इश्वर के वादे की याद में था परमेश्वर सपष्ट रूप से मानव जाती को लाभानवित करने के लिए उसकी आग्या का पालन कर रहा है और लोगों को उनकी महिमा को प्राप्त करने और ले जाने की क्षमता के अनुसार उन्होंने एक बड़े समान के लिए इसराइल को चुना जैसा कि आप सपष्ट रूप से उनकी कहानी से देख सकते हैं बड़ी शक्ती के साथ उन्होंने चमतकारिक रूप से इसराइल के लोगों को मेरे लोगों को बुलाया और फिरॉन को आग्या की वे मेरे लोगों को छोड़ दें और मेरी सेवा करें हाला कि फिरॉन जिसने आग्या मानने से इंकार कर दिया ने अपने लोगों पर एक भयानक प्ले गुखसाया उन्हें समुद्र में डुबो दिया और इसराइलियों को जबरान आजाद कराया इसराइली बहुत जिद् लेकिन वेरेंगस्तान में गिर गए और बने रहे मेरे लोग जब आप इसराइलियों के बारे में सोचते हैं तो आप देखते हैं कि उत्पत्ती से लेकर सुस्माचार तक पूरे पुराने नियम बाइबल से इसराइल के लोगों के जीवन के उतार चड़ाव से भरे हुए ह इस जीवन में जहां तक इश्वर से प्रेम नहीं है उन्होंने समय की सबसे बड़ी परीक्षा बिताई हिम्मत करना इनकार करना और मूर्ती बनाना यद्यपी सर्वशक्तिमान इश्वर ने सबसे प्यारे और वफादार भविश्यद वक्तां को उठाया उन्होंने उनका उप्योग नहीं किया उनका उप्योग राष्ट्रों द्वारा उनसे बेहतर किया गया हमें यह समझना चाहिए कि एक पैगंबर अपने ही देश में समानत नहीं है कहावत इन विकृत इज्रायल से आती है भगवान ने पच्तावा किया कि उन्होंने उन्हें मेरे लोगों क बुलाया था और उन्होंने मुसा को सिनाई परवत पर बुलाया और जब उन्होंने उन्हें दस आ गया दी तो उन्होंने अपनी अवग्या पर क्रोध व्यक्त किया हाला कि मुसा चालीस दिनों तक महा रहा जब मुसा चालीस दिनों तक इस्रायलियों के सामने नहीं आया तो इस्राइलियों ने जल्दी से इंकार कर दिया, उन्होंने मूर्तियां बनाई और उनकी पूजा की, उन्होंने मिसल को प्तिश्ठित किया, यह इस समय था कि भगवान ने मूसा से कहा, मैंने इस लोगों को देखा है, और मिहारमना यह एक अठोर गर्दन वाले लोग है, अब इसलिए मुझे अकेला छोड़ दो, कि मेरे क्रोध के खिलाफ गर्म हो सकता है, मैं उनका उब्भोग कर सकता हूँ, और मैं तुम्हारा एक महान राष्ट्र बनाऊंगा। मूसा दयालु था, उसने भगवान से कहा, मिसर के लोगों को कहां बोलना चाहिए, और क्या कहना चाहिए, शरारत के लिए वे उन्हें बाहर लाए, उन्हें पहाडों में मार डाले, और उन्हें प्रितफी के मुक से भस्पन कर दे? ख्रोध और अपने लोगों की खिलाफ इस बुराई का पस्चाताप सर्वशक्तिमान ईश्वर से भीक मांगी गई है यह हमें विश्वास दिलाता है कि इसराइल के लोगों को सर्वशक्तिमान गोपर भरोसा नहीं था उन्होंने केवल अपने मांज के लिए सोचा था परमेश्वर के वचन के अनुसार उस समय में ध्यान के लोग इतियोपियाई थे इस से पहले वे कई सालों से प्यार करते थे इतिहास से पता चला है कि हजारों सालों से उन्होंने अपने पूरे दिल से भगवान को प्यार और भरोसा किया है क्यूंकि उन्होंने वास्तव में उन्हें अपने दिल और आत्मा के साथ चाहा है भगवान अभी भी इतियोपियाई लोगों से प्यार करते हैं विशेशूप से वे जो रूरीवादी विश्वास में मजबूत हैं, क्यूंकि आप अपने विश्वास के लिए अपने पिता से प्यार करते थे, उन्होंने कसम खाई और आज आपको कई आशिरवाद और प्यार के साथ अपने पिता का गहरव देने का वादा किया, मैंने कट है, समय दया की, प्यारी समय में, प्रभू और हमारे उधार करता यही शू मसीह अपने लोगों के लिए आया था इसराइल, जब वे, के रूप में वे हवादा किया था, शेतान के बंधन से मानव जाती को बचाने के लिए आया था, उन्होंने उसे प्राप्त नहीं किय वे पूरी दुनिया का इंतजार कर रहे थे कि वे अपने सेरियं बल को उखाड़ फिंके, जो एक खलिहान में पैदा हुआ था, वे उनके लिए एक आदमी नहीं था, उन्होंने उसे मार डालने के लिए सौम दिया, उन्होंने उसे क्रूस पर चड़ाया और उसे मार डाला वे उस पर विश्वास नहीं करते थे, भले ही उन्होंने मृत्यू पर विजय क्राप्त की हो, उन्होंने अपने शिश्यों को सताया और मार डाला, क्योंकि उनकी गणना उनके मांस से होती थी, इसलिए उन्हें इसराइल द्वारा मांस के रूप में बुलाया गया है, भग नभी के उपासा के साथ इसराइल द्वारा मांस अभी भी एक जुट है, जिन्हें आप आज धर्मतियागी में स्पष्ट रूप से देखते हैं, अब ये हैं जिन्हें इसराइल द्वारा मांस कहा जाता है, क्यों इत्ययोपिया को आत्मा द्वारा इसराइल कहा जाता है? उन्होंने प्रीम के साथ सुसमाचार को सुईकार किया बिना देखे उसे अपने वच्चन में विश्वास कर लिया आज भी पीड़ा की भटी में विर्नाय नियम से पुराने नियम की पुष्टी करते हैं और भगवान के एकिकरित विश्वास के लिए तेजी से पकड़ जार पूरी दुनिया ने पुराने नाग अजगर जूठे नभी की पूजा की और उन्हें अपना निशान मिला केवल तेवे दोरूरी वादी चर्चो और उसके विश्वासियों ने शैतान को नहीं जुकाया मेरे लोग साथ सौ साल साथ दिन या महिने या साल नहीं है इसका मतल सब है साथ पीडी पहले हमारे पूरवज अद्भुत थे आज में दुनिया के किस पहलू आप देख पा रहे हैं भगवानों और हमारे उधार करता ये शुमसीह वर्जिन मैरी पवित्र शहीदों आर्केमजिल्ज की महिमा और प्रशंसा की जा रही है यहां दूसरी दुनि हैं और पस्चाताब करते हैं अपने पापों को अपने नौक्रों के सामने स्विकार करते हैं वह लोग कहा हैं जो एक साथ भोजन करते हैं और जो प्रेम को शासन करने देते हैं उन्हें दुनिया के नंबर एक भूखे लोग कहा जाता है वे अभी भी दुश्मन द्वारा पीटे और सब्ताय जा रहे हैं। उसके विश्वास के कारण सभी देशों के लोगों से सबसे अधिक घ्रना की जाती है कि वेह परमेश्वर से प्रेम करता है। इथियोपिया के लोग हैं जो अपने रूरी वादी तू अहीदों विश्वास के साथ खड़े थे। आत्मा द्वारा इजराईल या इथियोपिया वे उसके सभी दुश्मन है। क्योंकि तेवे दोरूरी वादी चर्च ने अपने विश्वास को मजबूत किया है। यह अमहारा लोग हैं जुन्होंने इस विश्वास को अपनाया है और आज वे अपने ही देश में नरसनहार, सताया और मारे जा रहे हैं। इसे फिर से कहने का कोई मतलब नहीं है क्योंक दोस्तों और दुश्मनों को जागरूख होने की आवशकता है कि यह उनके विश्वास के लिए भुगतान करने की कीमत थी। मेरे लोग हम इथियोपियाई तथा कतित आत्मा द्वारा इसराइल, ट्रिनेटी और वर्जिन मेरी के सबसे प्यारे लोग इश्वर के वथादा कि मैंने नहीं सुना या समझा नहीं है, यह कहने से पहले मेरी बात सुनो, मेरे शासकों ने मुझे धोखा दिया है, और मेरे संप्रदायों ने मुझे नश्ट कर दिया है, आपने शेतान को अपना राजा बना लिया है, आपने पुराने ना के साथ साथ अजगर की पूजा की आपने जूठे नभी पर भरोसा किया है आपने उसकी पूजा की है आपको उसका निशान विराचत में मिला है और आपको यह अपने पूरव जो से विराचत में मिला है यह सच है यदि उन लोगों की संख्या गिना जाये जिन्हों आपने इश्वर द्वारा प्रिय विश्वास को गले लगाया, तो हर जगे इकठा हुए रूरी वादी तेव हेडो, 50 मिलियन से कम है, आपने 7.5 मिलियन लोगों को बनाया है जो शैतान की पूजा करने के लिए पूरी प्रित्फी को कवर करते हैं और शैतान को आपका पैसा बनाते हैं, यह सच है, इतना ही, यह दोश देने का समय नहीं है, यह निर्ण का समय है, आपको अपने पापों के लिए भुगतान किया जाना तय है, जैसे आपके धर्मत्याग और अभिमान द्वारा बहाया गया खून, आपकी हजारों साल की हिंसा का पता चला, उनकी आत् एक बंदी के रूप में इतियोपिया को दिया गया है, लेकिन पहले तुम्हें कुछल दिया जाएगा, क्योंकि यह तुम्हारा निर्ण है, तुम मृत्यू की भटी में भूनोगे, यह सच है, प्रिष्ट के अंत की और, यह आपके सामने आने वाली हर चीज के आपके प्रिष्ट किया है और अपने आचरण से सर्वशक्तिमान इश्वर का प्यार जीता है, वे सचे हैं, इसराई की तरह नहीं जो छाया की तरह गुजरे, उसके नाम के कारण वे ठक गए, क्योंकि वे उससे प्यार करते थे और उसकी आग्या मानते थे, उसने उन्हें चुना उन्हें प्यार किया, उन्हें मंजूरी दी और उन्हें समानत किया, वे उनसे प्यार करता था क्योंकि वे उसकी इच्छा के अनुसा रहते थे, उसकी दयाक के दिनों को जन देते थे, विश्वास के वचन को सुनने और विश्वास करने के द्वारा आत्मा में द्रिर रहन जारी रखते थे अधिक से अधिक शुद्ध देश भक्तनायक बनने के लिए हमारे उधार करता ये इशु मसीह पर विश्वास करते हुए साथ सौ साल के महान क्लेश और उत्पीन की उग्रभठी में सभी दुखों को सहन किया और व्यावहरिक विश्वास में जिया इस प्रकार भगवान सभी चीजों के निर्माता तेवेडो चिर्नोडॉक्स विश्वासियों के नूह हरे पीले और लाल जहंडे की वाचा का प्रतीक तेवेडो इथियोपियाई इथियोपीननेस ने अपना खून बहाया उसने उन्हें चुना पहले पुनरुथान में उन्हें लगाया और उनके भविशे के पुनरुथान के लिए उन्हें सांतवना दी मैंने आपको दुनिया को बताया, मैंने अपने पहले संदेश में आपको बताया, तुमने सुना नहीं, आपने अपना कान संदेश के लिए नहीं दिया, तुमने इसका तिरसकार किया है, तुम आज भी वही हो, 15 साल हो गए, इसे पीलो, क्यूंकि यह सच है, भले ही यहां आपको उपर बताया सचाई आ चुकी है परमेश्वर ने अपने वादे की पुष्टी करनी का समय आ गया था जो उसने सद्यों पहले वादा किया था जो पुराने नाग अजगर जूठे नभी विधर्मी कैथोलिक धर्म इसलाम नसलवाद पखंडी शिंटोवाद धर्म, सिक धर्म, मूर्ति पूजा, जादू टोना, स्टार काउंटर्ज, अभिशेक, अनुग्ड़ा, समलेंगिकता से पहले खुद को साकार किया विभिचार और वे सभी जो शिक्षित होने का दावा करते हैं जो लोग आपके घ्यान, आपके कागजी काम, आपकी समपती आपके सभी कारियों और आपके विश्वास की पूजा करते हैं, वे शैतान के रास्ते में हैं, जब आप यह सुनते हैं, जब आपको फटकार लगाई जाती हैं, तो आप अपने पस्चाताप में लगे रहें, जैसे आप पच्चताते हैं, आप अपने अपराद और अपने सबसे बुरे पाप में लगे रहे आपने हमारे उधार करता यही शुमसीह को अस्वीकार कर दिया जो आपके पापों के लिए मर गया जिसने अपना हाथ बढ़ाया और आपको प्यार से बाहर बुलाया इसके बजाएं आप पुराने नाग अजगर और जूठे नभी की जो आप से नाराज था आपको भट्टी में जलाने आया था मुझे याद दिलाएं कि पहली आग्या ने क्या कहा था जब सर्व शक्तिमान इश्वर ने आपको शुरू से ही मूसा द्वारा दस आग्याएं दी थी मेरे अलावा किसी भी देवता की पूजा न करें और आसमा तुमने उन्हें मार डाला तुमने उनके खून को धेर की तरह बहा दिया आपने पुराने नाग ड्रेगन जूठे नभी को श्रद्धांज लिदी तो आपका फैसला आ गया जौन के अध्याय 16, 18, 19 के रहसे उद्गाटन में वर्नेत प्रभु द्वारा किया गया फैसला सर तुम आग से भस्म हो जाओगे, आपका चिनह हमेशा के लिए नहीं मिलेगा, यहां सच्चाई है, स्रब्धत्म हो गया, समाप्त हो गया, परमेश्वर के लोग और परिवार, महानकलेश में विश्वास करते हुए, ट्रिनेटी में आपके विश्वास पातरता के लिए प् पीरत हैं, एथियोपी आई रूडिवादी तेव हेडो, जो आप सभी के लिए ग्रीं येलो और रीड फ्लैग बधाई के साथ खड़े थे, जिन्होंने दुनिया भर में आपके विश्वास और नमरता को बनाये रखा है, आपने अपने विश्वास और द्रिड़ता के जी रूप से खड़े हुए हैं, सर्वशक्तिमान इश्वर को आपका इश्वर कहा जाना चाहिए, आपको शर्मिंदा नहीं होना चाहिए, उसे आपको पुरस्कृत करना चाहिए और आपको अधिक प्यार करना चाहिए, आपके लिए आगसे परीक्षन किये गए सुनहरे बच्चे हैं, उनकी आत्मा के द्वारा इजरायल या इथियोपिया पन का क्या अर्थ है? जो लोग इथियोपिया में शामिल है, जिन्हें इथियोपिया के नाम पर नागरेक माना जाता है, उन्हें आत्मा द्वारा इजरायल नहीं कहा जाता है, उन्हें नहीं माना जाता तथा कतित आत्मा द्वारा इसराइल वेग है जिसने रूडिवादी विश्वास की पुष्टी की जो लोग मानते हैं कि इत्ययोपिया वर्जिन मेरी की विराचत है जो लोग मानते हैं कि इत्ययोपिया वेग भूमी है जहां ट्रिनेटी की महिमा का पता चलता है और उसकी प एस साव के रूप में अन्य जातियों के पिता एक प्रकार का इजरायल द्वारा मांस था, याकूब एक प्रकार का इजरायल अन्सोल था, क्यूंकि वेह इसहाग द्वारा धैयर था और उसकी मारिब का द्वारा प्यार करता था, आज यदि हम एथियोपियाई उपर बताए गए मांदनों को पूरा करते हैं, तो सचे एथियोपियाई पुन रुथान की दुलहन है, एथियोपिया ने इस से कौन नहीं मिलता है, आये उन लोगों को देखें जो राजनीती के नाम पर एथियोपियाई हैं लेकिन जो एथियोपिया की भावना से कट गए हैं, वे कल स विरोधी, एथियोपिया के विरोधी और एथियोपिया के विरोधी धवज और विरोधी वेधा हेड़ो हैं, देश को नश्ट करने के लिए उन्हें विदेशीताक्तों द्वारा भी धकेला जा रहा है, कैथोलिक हेरिटिकस की तरह हैं, मुसल्मान ये वे लोग हैं जो अरब समकक्षों से इतियोपियापन को कम आंगते हैं। जाती वादियों और पेड और नदी के उपासक भी खुले और पर इतियोपिया की घ्रिणा करते हैं। वे हमारे हरे पीले लाल जंडे से नफरत करते हैं और यहां तक कि इसे जला देते हैं। उन्होंने खुले और पर कहा है कि वे इतियोपिया के नहीं हैं। इतियोपिया के लोगों के प्रती जवाब देह नहीं है। लेकिन मुख्य रूप से युनाइटेड किंगड़म और सहुक्त राज्य अमेरिका, सहुक अरब अमीरा और सौधी अरब और चीन के लिए भी यह एक ऐसी सरकार है जो सत्ता में बने रहने की उनकी इच्छा को पू जैसा कि इतियोपिया में बार बार कहा गया है केवल सचे इतियोपिया इतेवे दोरूडिवादी लोग ही रहेंगे। का एजेन डाले कर चलते हैं, जो कोई ठोक कर नहीं खाते हैं, जो गदों की तरहे गाड़ी चलाते हैं, जो पेट की खातिर अपने ही लोगों को वश्मे करते हैं, अपने लोगों का खून बहाते हैं, और जो लोग मारते हैं, सताते हैं, और के द्विरोधी एथियोपियाई ह उनका नेरुन हेटल है, वे अपने सभी वान्चजों के साथ नाश होंगे, मेरे लोग, आप सभी इतियोपिया में बिखरे हुए हैं, इश्वर का गरीब जो आपके इतियोपिया के रूरी वादी तेवेदो विश्वास द्वारा नरसनार किया जा रहा है, मेरी सलह सुनो, अ भगवान पर आप भरोसा करते हैं, उसे छोड़ कर कोई आपकी मदद नहीं कर सकता, सरकार आपके लिए नहीं पहुंची है, जब आपका वद किया गया था तब भी उन्होंने बयान नहीं किया था, सरकार अपने नागरिकों की सुरक्षा के लिए सरकार है, लेकिन यह सरका विनाश का कोई बहाना नहीं दिया, वह उन्हें अपनी नौकरी से निकाल रहा है, यह कहते हुए कि यह हमारी बारी है, वह नमक से अपनी आँखें धोकर बैट गया है, और वे शर्मिन्दा नहीं है, वे कहते हैं, मैं विकास, शान्ती और समानता के लिए काम करता हूँ, लेकिन सरकार जिसे आप देखती है, वे हाप से घ्रना करती है, और शुधित यह उपया से नफरत करती है, क्योंकि वे आपको नहीं चाहती क्योंकि उसका विश्वास एक विधर्मी और इसलाम है जो इश्वर से नफरत करता है, वह आपको अपने ही देश में परिशान कर तो अपने आपको उन लोगों के साथ बांटो जो वास्तव में आपके देश से प्यार करते हैं, जो आपको विश्वास में लगते हैं, अपने और अपने देश की रक्षा करें, अपने हतियार किसी को मत देना, हमेशा खुद को तयार करो, अपने पिता के साहस को सुंगो, यह सिर्फ इसलिए नहीं है कि आप अमहारा हैं, आप मुख्य रूप से इश्वर द्वारा अपने प्रियेक्ते वहेदो रूरी वादी विश्वास के कारण प्रचार कर रहे हैं। तो दोस्तो, भगवान के लोग, इसलिए मैं आपको अपनी एक्ता को मजबूत करने के लिए कह रहा हूँ। और हमारे प्रभू और उधार करता इसा मसीह उन्हें किसी अन्य प्रेरित से अधिक प्यार करते थे। जोन, जिन्होंने सपश्ट रूप से अपने दिल का प्यार दिखाया था, हमारे प्रभू के दुख को शुरू से अंतक गहरा दुख था। प्रेरित जौन अखंडता कभी नहीं विविद। प्रभू ने अपनी मा को हमारी मा को निहारना कहकर हमारी मा को जौन के हवाले कर दिया। मेरे लोग प्रेरित जौन लौड्स के दिल के दोस्त थे, और जब उन्होंने अपने शब्दों में जो सुना और समझा था, उसके बारे में बात की, तो उन्होंने बताया कि उन्होंने कई रहस्यों को समझा जो एक पुस्तक में नहीं समझाया जा सकता है। इस प्रेशित ने दुनिया के भविशे के बारे में सच्चाई को बाईबरी के अंत में प्रभु के द्वारा प्रकट किया, जिसका शीर्षत था जौन का रहस योड़ घाटन. वास्तव में, जैसा कि आप विश्वास से चलते हैं, आपको विश्वास में डगम गाना नहीं चाहिए, जैसा कि प्रेरित जौन ने किया था. उसी तरहें, आप अपने पूरे दिल, दिमाग और आत्माव के साथ ट्रिनेटी से प्यार करना चाहिए. यह कहना नहीं है कि मैंने अन्य महान प्रेशितों की महानता और शहादत को कम कर दिया है. वे सभी परमेश्वर की चक्रिया में है. डैश. और मैंने देखा कि स्वर्ग से एक स्वर्गदूत आया है, जिसके हाथ में अथा गड़े और एक महान श्रीन खला है. और उसने अजवर को पकड़ लिया, उस बुड़े सर्प को, जो शैतान है, और शैतान, और उसे एक हजार वर्ष के लिए उन्हें थोड़ा सा मौसम देना चाहिए, और मैंने सिहहासन देखे, और वे उन पर बैट गए, और उनके लिए न्याहे दिया गया, और मैंने उन आत्माओं को देखा, जो ये इशू की गवाही के लिए, और परमेश्वर के वचन के लिए मारी गई थी, और जिसने न तो जानवर की पूजा की थी, न तो उनके छबी, न तो उनके माथे पर, न उनके हाथों में अपना निशान पा चुकी थी, और वे एक हजार वर्षी सा मसीह के साथ रहे और राज्ये किया, लेकिन बाकी मृतक हजार साल पूरे होने तक फिर से नहीं रहे, यह प्रतम पुनर जीवन है, धैया और पवित्र वेह पहला पुनरुथान में वेह हिस्सा है, इस तरह की दूसरी मृत्यू पर कोई शक्ति नहीं है, लेकिन वे भगवान और मसीह के पुजारी होंगे, और उसके साथे एक हजार साल तक शासन करेंगे, और जब हजार वर्ष की अवधी समाप करने के लिए, किसकी संख्या समुद्र की रेट के रूप में है, और वे प्रित्फी की चौड़ाई पर चड़ गए, और संतों के शिवर के बारे में और प्यारे शहर पर दया की, और भगवान स्वर्ग से बाहर आ गए, और उन्हें भस्म कर दिया, और उन्हें धोका देन वाले शेतान को आग और रींटों की जील में डाल दिया गया, जहां जानवर और जूठे नबी हैं, और दिन और रात हमेशा और हमेशा के लिए तरपाई जाएंगे, और मैंने एक महान सफेज उसीहासन देखा, और वे उस पर बैठ गया, जिसके चेहरे से प्रित्फी और स्वर्ग भाग गए, और उनके लिए कोई जगह नहीं मिली, और मैंने देखा कि मरे हुए, छोटे और महान, भगवान के सामने खड़े हो जाओ, और पुस्तकें खोली गी, और एक अन्ये पुस्तक खोली गई, जो जीवन की पुस्तक है, और मित्कों को उन चीजों से आंक का नियाय किया गया था, और मित्यू और नरक को आग की जील में डाल दिया गया, यहां दूसरी मौत है, और जिसको भी जीवन की पुस्तक में लिखा नहीं मिला, उसे आग की जील में डाल दिया गया, के रहसे उत्गाटन जॉन अध्याय 20, पूरे हिस्सा, 21 सितंबार 2004 को स संधेश संख्या पांच में, मैंने इसके नहीं तार्त, जॉन 20 के रहसे उत्गाटन को समझाने की कोशिश की है, कई विद्वानों ने जॉन के इस रहसे उत्गाटन की विभिन तरीकों से व्याख्या की है, उनकी व्याख्या के अनुसार, लगभग सभी का कहना है कि कोई भी दो पुनरुथान देखते हैं, यह बप्तिस मा में पहला पुनरुथान है, दूसरा, वे कहते हैं, अंतिम निर्ण के बाद जी उठने है, दूसरा, वे यह निशकर्ष निकालते हैं कि मसीह उनके साथ एक हजार वर्षों तक राज्य करेगा, कि ऐसा नहीं होगा, और व पुर्वनाग, अजगर, जूठे नभी, ने प्रित्फी के सभी शासिकों को नियंत्रित कर लिया है, इसलिए वे इसे इस ज्ञान के लेंस के साथ व्याख्या करते हैं, क्योंकि जूठे नभी का काम सत्य के रूप में जूठ पहलाना है, जैसा कि मैंने उले किया है कि महान धर्मशास्त्रिय महा विद्यालेयों की शिक्षाएं, क्योंकि जूठे भविश्य द्वक्ता ने अपने सभी धर्मशास्त्रों में सत्य को विक्रित कर दिया है, उन्होंने निशकर्ष निकाला की पृत्वी पर कोई पुनरुथान नहीं होगा, कि दुनिया के अंत में पुनरुथान होगा, तदनुसार, एथियोपिया का पुनरुथान उनके द्वारा मिठख बन गया है, इश्वर की सच्चाई जो एथियोपिया दलाइट ऑफ द वर्ल्ड संदेश में सामने आई, हम इस नौवे संदेश को भी निमनानुसार दोहराएंगे, परमेश्वर क पवित्र आत्मा के रहसे उद्घाटन से हम सहस्त्राब्दी को कैसे समझें, जब हम सचमुछ इसके लिए जाते हैं, तो पहला शब्द कहता है, और मैंने एक स्वर्गदूत को स्वर्ग से नीचे आतित देखा, जिसके हाथ में अथा गड़े और एक महान श्रीन खला थी इससे पहले कि हम इस शब्द को देखें, एक हजार साल से हमारा क्या मतलब है? प्रेरित पतरस, जिसने परमेश्वर के समय के रहसे को प्रकट किया था, हमें बताता है कि एक दिन ईश्वर द्वारा एक हजार वर्ष माना जाता है, और एक हजार वर्ष एक दिन माना जाता ह इसलिए संख्या को मापने का समय किसी भी समय और अवधी में भगवान की इच्छा को सीमित नहीं करता है बल्कि हमारे लिए है इस प्रकार सहसराब्दी को छोटा बढ़ाया या अंशिक रूप से पूरा किया जा सकता है भगवान ने कहा मैं एक चोर के रूप में आऊंगा लेकिन उन्होंने यह नहीं कहा कि मैं इस दिन इस समय इस मिनट में आऊंगा इसलिए विवाद की कोई जरूरत नहीं है जब परमेश्वर की इच्छा पूरी हो जाती है तो उसे छोटा या लंबा किया जा सकता है क्योंकि यह कई बार वर्णित किया जा सकता है इसलिए अपने विश्वास को बनाय रखना सबसे महत्वपूर्ण है और उसने अजगर को पकड़ लिया वे बुडा नागिन जो शैतान है और उसे एक हजार साल के लिए बाद्य किया और उसे अथा गढ़े में डाल दिया औ और उस पर मुहर लगा दी कि वेह राष्टों को और अधिक धोका नहीं देना चाहिए जब तक कि तूरेत के वर्षों को पूरा न किया जाये तब तक मेरे लोग स्वर्ग में महान श्रीन खला और रसातल कि कोंजी के साथ स्वर्ग अदूत कहां आते हैं पृत्वी पर जूठे नभी की पूजा करते हैं और जिन्हें निशान नहीं मिलावे भगवान के धर्मी फैसले से मुक्त हो जाएंगे और एक हजार साल तक आराम करेंगे पुराने नाग अजगर और जूठे नभी एक हजार साल क्यब में बिताएंगे इसके बाद एक इंडी वेह एक छ बैठा है द्रिष्टी शब्द कहते हैं इंसान यहिशू है यह कहता है कि एक से अधिक सिधासन है यह दिखाता है कि ट्रिनेटी के सभी तीन निकाय मौजूद है और यह सब उनकी इच्छा से किया जाएगा और फिर उसने हमारे उधार करता यहिशू की खातिर और परमेश और सुनने के बाद की इतियोपिया के रूडिवादी चर्च विशेश रूप से कर रहे हैं अमहरा लोग है योजना द्वारा हत्या की जा रही है कि दुनिया के साथ और समर्थन इससे सहमत है आज जो आप देखते हैं वह एक सपष्ट संकेत है कि पुराने नाग प्राची और वे ट्रिनेटी को उसके धार में एक निर्न के लिए प्रशंसा करते हैं मैंने उन लोगों को देखा जिन्होंने जानवर और उसकी छवी की पूजा नहीं कि थी और जिन्होंने अपने मातें ओर अपने हाथों पर अपना निशान नहीं पाया था वे 1040 सा मसीध के साथ और शासन किया यह शब्द मुख्य बिंदू है आये देखें कि आज क्या होता है भूत पूर्व उनका निधन हो गया है आज कैसा दिखता है जानवर को कौन जुकाता है पूरी दुनिया ने जानवर को नमन किया है क्योंकि जुक कर न जुकने वालों की संख्याब बहुत कम है कौन है जो जुके नहीं वे तेवे दो रूडिवादी चर्चो और सचे विश्वासियों के अनुयाई है यहां संक्षिप्त जवाब है सभी रूडिवादी इसे पूरा नहीं करते है क्योंकि यह एक रूडिवादी नहीं है जो केवल आदत से अपने शीर्च को लटका कर रूडिवादी है एक जादूगर, स्टार काउंटर, एक मिश्रित आस्टिक जो लगातार चोरी करता है, जूट बोलता है, विभिचार करता है घमंडी, धोखे बाज, दुष्ट, क्रूर और अधर्मी है वे चरवाहे हैं, लेकिन वे विधर्मियों, कैथोलिकों और मुसल्मानों उनके जूटे इरादों और राजनी तिक्षासन की उपकरण और विश्वासियों के प्रतीवफादार है और वे जानवर राजने के प्रतीवफादार हैं, ये सबी जानवर को नमन कर रहे हैं जो लोग जानवर की पूजा करते हैं और उनके माथे पर निशान रखते हैं वे हैं, इसलाम, पाशन, कैथोलिक धर्म, अंग्रेजी, प्रेस्बिटेरियन से वेंत थे जियोवा, प्रोटेस्टेंटिज्म, शिंटोवाद, आतंकवाद, बहुत धर्म, हिंदु धर्म और सिख धर्म, ज्यानी, जो अपने ज्यान, अपने ज्यान और अपने कागज की पूजा करते हैं वे जो अपने धन की पूजा करते हैं वे सभी जानवर की पूजा करते थे और निशान लगाते थे जब हम आज देखते हैं कि जानवरों के ये बच्चे मिट्टा दिये गए हैं उनमें से बाकी लोग मसीः के साथ राज्य करेंगे क्यूंकि उन्होंने जानवर की पूजा नहीं की वे पुनरुथान के लिए डा रहे हैं यह सच है कैसे होगा मसीः? हाँ, वह राज्य करेगा परमेश्वर अपने चुने हुए सेवकों पर अपनी पवित्र आत्मा को विश्राम देगा उनका चुना हुआ सेवक उनके सारे शरी में मसीः को डाल देगा उसने बाकी लोगों के लिए भी अपनी पवित्र आत्मा को आराम दिया और विह राज करेगा यहां रहे से है वे वही करते हैं जो इश्वर से प्यार करता है वे जो नफरत करते हैं उससे नफरत करते हैं क्योंकि उनका अगवा उनका शिक्षक है क्योंकि परमेश्वर उनमें पवित्र आत्मा बसता है लेकिन बाकी के मृत्तक हजार साल पूरे होने तक फिर से नहीं रहे दुनिया के नर्मान की शुरुआत से सभी जो प्रित्वी पर आदम और हवा द्वारा बनाए गए हैं और इस पहले पुनरुथान पर पुनर जीवित नहीं किया जाएंगे वे अंतिन निर्ण के लिए दुनिया के अंत में ही उत्पन्न होंगे धैया और पवित्र वेह पहला पुनरुथान में वेह हिसा है इस तरह की दूसरी मृत्यू पर कोई शक्ती नहीं है लेकिन वे भगवान और मसीर के पुजारी होंगे और उसके साथ एक हजार साल तक शासन करेंगे शब्द स्पष्ट है इथियोपिया में प्रकाश की दुनिया के संदेश द्वारास पश्ट किया गया था पुनरुथान का मालिक इथियोपिया है जो वह है जिसने रूडिवादी तेव हेडो में उसके विश्वास की पुष्टी की है वह वे हैं जो पूरी दुनिया के खिलाफ मजबूती से खड़ा है मसीह के पुजारी भी रूडिवादी तू अही दो देज भक्त होंगे वे लंबे समय तक प्रित्वी पर शासन करेंगे उसके बाद का क्या? और जब हजार साल की अवधी समाप्त हो जाएगी तो शेतान को उसकी जेल से निकाल दिया जाएगा और उन देशों को धोका देने के लिए बाहर निकल जाएगा जो प्रित्वी के चारों और गोग और मागोग में है उन्हें एक साथ इकट्था करने के लिए संख्या समुद्र की रेट के रूप में किसका है? और वे प्रित्वी की चौड़ाई उपर चड़ गए और संतों के शिवर के बारे में और प्यारे शेहर पर दया की और भगवान स्वर्ग से बाहर आ गए और उन्हें भस्म कर दिया पहले पुनरुथान की शुरुआत और अंच से कैट किये गए शेहर को थोड़े समय के लिए छोड़ दिया जाएगा वे शेहर को घेलेगा जो पहले पुनरुथान में सरोशक्तिमान ईश्वर की प्रशंसा करता रहा है ईश्वर के प्रियश्वर को नष्ट करने के लिए शैतान के इस कृत्ते के मूल में परमेश्वर के नयाय का पता चलेगा अगनी मीचे आकर शैतान और उसके राक्षसों को खा जाएगी और उन्हें धोका देने वाले शैतान को आग और रींटों की जील में डाल दिया गया था जहां जानवर और जूठे भविश्यद वकता है और दिन और रात हमेशा और हमेशा के लिए तरपाए जाएंगे शैतान ने अपने साहस के कारण आग की जील में डुबकी लगाई वे दिन रात और हमेशा हमेशा के लिए तरपेंगे यह पुराने नाग जूठे नबी जानवर का निशकर्ष है और मैंने एक महान सफेज उसीहासन देखा और वे उस पर बैठ गया जिसके चेहरे से पृत्वी और स्वर्ग भाग गए और उनके लिए कोई जगह नहीं मिली और मैंने मृत छोटे और महान को देखा भगवान के सामने खड़ा था इसका मतलब है कि सभी मनुष्य जीवित और मृत दोनों अंतिम निर्ण के लिए मोस्त हाई के सामने खड़े होंगे वह जो नरक में प्रवेश करेगा वह जो स्वर के राज्य में प्रवेश करेगा सर मृत को उन चीजों से बाहर आंका गया जो उनके कारियों के अनुसार भी उक में लिखे गए थे और समुद्र ने मरे हुऊं को छोड़ दिया जो उसमें थे और मृत्यू और नरक ने उन मृत को जनम दिया जो उनमें थे और उन्हें उनके कारियों के अनुसार कभी भी वा के लोग, सच तो यह है, मैंने तुम्हें समझाया है, जो लोग कहते हैं कि इतियोपिया का पुनरुथान नहीं है, हमने उपर बताया है, वे कहते हैं कि हम केवल बाईबल सुनते हैं, सबी विधर्मी एक ही बात कहते हैं, आज जो हमारे प्रचारक होने का दावा करते हैं, उन उन्हें आसान बनाते हैं। जिन्होंने अपना पूरा जीवन अपने विश्वास के लिए संगर्ज करते हुए बिताया है। सत्ताय जा रहा है, भूखा है, प्यासा है, केध है, भड़का हुआ है और शहीद हो रहा है, वे इस सब को आसान बनाते हैं, साथ ही वे रूडिवादी तेव हेडो सीमा को नश्ट कर रहे हैं, हमारे दिन की ये बुराईया, वे रूडिवादी तेव हेडो देश भक्तों को अकारती हैं, जिन्हें उनकी धर्मातियागी भाषा भी नहीं कहनी चाहिए, हम उन्हें सर्वशक्तिमानी इश्वर के भविश्यवानी शब्द से इंकार करते हुए और विधर्मियों की पुष्टी करते हुए देखते हैं, हम तब देख रहे हैं जब वे शहीद फाय काट और की पुस्तक से इंकार कर रहे हैं, जो उन्होंने एथियोपियाई पुनरूथान के बारे में लिखा था, यहां हम उन्हें उनकी हर बात को मिटाते हुए सुन रहे हैं, जो उनकी पुस्तक के बारे में अर्खगेल सेंट उरियल ने सपश्ट रूप से कहा है, इनसे के चेले हैं जब उन्हें बोलने की आग्या दी जाती है तो वे तोते की तरह गूंजते हैं फिर भी उन्हें न्याय दिया जाएगा और हमारे निल्न भविश्य में उन पर किया जाएंगे हमें उपर उठाए गए मुद्दे पर वापस लोटे और संक्षेप में बताएं आए बीस का समापन और बंदन क्या है मेरे लोगों भगवान के लोग परमेश्वर के वचन को समझने और समझाने के लिए हमें एक ऐसा जीवन जीना चाहिए जो पवित्र आत्मा के रहसे के रहसे उद्गाटन और उनकी इच्छा द्वारा निर्देशित एक विश्वास द्वारा निर्देशित हो कोई भी विधर्मी एक कॉलेच ना तक भगवान के शब्द की व्याख्या नहीं कर सकता क्यूंकि वे फिट देखता है नोटिस वह पहले से ही अध्यात्मिक्ता के लिए अंधा है क्यूंकि उन्होंने ज्यान के लेंस के माध्यम से दुनिया को द जब से यह संदेश आया है आपको अपनी आलोचना के लिए धंडित्त किया गया है सजा आपको शेतान और उसकी सेनाव को सौंब दिया गया है हमने फैसला किया है कि आपके शरीर पर शासन करने के लिए शेतान आपको इथियोपिया के पुनरुथान को देखे बिना मरने क कि सजा दी गई है यह अप्रिवर्तनिय होने का निर्ण लिया गया है देखते हैं कि आप इस फैसले से कैसे बच सकते हैं शेतान आपको बचा सकता है जो आपको आलोचना करने के लिए चला रहा है परमेश्वर के परिवार जुन्होंने सत्य के लिए उबवास रखा जिन् नेत्रित्व करने के लिए कहा, इसलिए अपने दिल को परिशान नहीं होने दें, नहीं डरने दें, आप जल्द ही देखेंगे कि जब वे सभी अलग हो जाएंगे, क्या आपने इतियोपिया की दुनिया की रोष्टी में भगवान के न्याय के संदेश को पूरा होते नहीं द समझते हैं कि आप श्रीष मानव जाती को परमेश्वर के निर्णे से संतुलन में तौलते हुए देखते हैं। पूर्वजों के समय में विश्वास विश्वास था। यह गयर परक्रम यह था। आस्था जीव नदाइनी थी। उपास ना सत्य और आत्मा में और विश्वास में है। वह आज मौजूद नहीं है। उन्होंने इसे पूजा करने की आदर भी बना लिया। वह इसे सत्य मानत है। इसमें नीव का अभाव था। जैसा कि आप देख सकते हैं। अधिकान शीवा लोग जो आधुने ग्यान के शिकार है। ने अपने पूर्वजों के विश्वास को त्याग दिया है और सफेद विश्वास को विराचत में मिला है। जिसके कारण हमारे देश और इसकी पीढ़ी का विनाश हुआ है। वह जो मर चुका था, कमजोर, शराबी, नशे में और विश्वास को तिरसकार किया। वह अपने पिता से विश्वास के बारे में नहीं पूछता है। वह वास्तव में हेरिटेज का सिर्का पीता है जो शेहद से अभिशे करता है। क्योंकि आराधना वास्तव में हाल दिक्थी। इसके विप्रीत, आज की पीड़ी अपने मांस, स्वार्थी के लिए मर चुकी है। ज्यान, ज्यान, सामगरी, प्रगती ने प्रित्वी को ढख दिया है। सब कुछ अमूत हो रहा है। ऐसा कुछ भी नहीं है जो विज्ञान ने नह सब कुछ मूब से हाथ तक हो गया है। हतियार कई प्रकार के होते हैं। विमान, लड़ाकु विमान, मानव परिवहन, एक बार में जहाज की सामगरी की मात्रा, कार, वेकार खाना, आधुनिक भावन, संचार फोन, तीवी, उपग्रा, अस्पताल, आधुनिक होटेल, पीने वाला, कृत्रिम भुजन, इन सब के कारण विज्ञान और उसका परिणाम उसका देवता बन गया। वह हसता है जब हम आज विश्वास के बारे में बात करते हैं। उसका ईश्वर वे सामगरी है जो वे देखता है। जो भी व्यक्ति सोशल मीडिया फेस्बूक, बहुत कम लोगों ने इसे पढ़ा था, लेकिन ज्यादतर युवा और बुजुर्ग नहीं थे। परन्तु भगवान की इच्छा से हमारे मेहंती बच्चों के माध्यम से इसे टेली ग्राम, फेस्बूक, आदी के माध्यम से आवाज द्वारा प्रसारित करने की कोशिश की इस तरह एक बेहतर व्यक्ति इसे सुनने में सक्षम था, जैसा कि मैंने उपर के पहले फ्रिष्ट से समझाने की कोशिश की, संदेशों में कई भाशाओं में अनुवाद किया गया है और पूरी दुनिया पर पहुँच गए हैं, यदि आप कहते हैं कि आपने आदम के जक, शिंतोवाद, ताववाद, कनफ्यूशिवाद, हिंदू धर्म, सिख धर्म और अन्य की आवाज सुन रहे हैं, आप धोखे बाजवे भिचार, नित्य, राजनीतिक जूट, धोखे, विश्वासगाती सुन रहे हैं, दैश दुनिया की आबादी आठ विलियन के करीब ह नियान बे प्रतिशत आबादी शेतान के माग का अनुसरन करती है, व्यापग तरीके से, बिना किसी समस्या के, आराम से, धर्म त्यागी में, मूर्तियों की पूजा करने में, यह वेह रास्ता है, जहां आप डए हैं, शेतानी लिखन जो इसाई प्रतीत होता है, विधर्म कैथोलिक और विधर्मी है, इसलिए, आप रूडिवादी तू अहीदों देशभक्तों की आवाज नहीं सुनते हैं, वास्तव में, आपने उपहास भी किया, जब हम धर्मात्यागी लोगों को देखते हैं, हम कह सकते हैं कि वे दुनिया के सभी लोग हैं, आपको अभी भी समझने की आवशक्ता है, हेरिटिक्स, कैथोलिक धर्म, इसलाम और सुदूर पूर्व के धर्मों को जोड़े, पुराने नागों के लिए खन, ड्रेगन के जूठे नभी, धर्मात्यागी जोड़े, समलेंगिक जोतीशी जोड़े, अपने पेट के बाहर इश्वर को ना ज जानने वाले को जोड़े, मुझे जुन कुछ भी याद नहीं है, उसे जोड़ो, आप कितने लोगों को भगवान के लिए वास्तव में समर्पित पाते हैं, मैं आपको आश्वासन दे सकता हूं कि कोई भी नहीं है, जो लोग ईश्वर की क्रपा से इत्ययोपिया में महान क प्लेश से बच गए, मैं विश्वास दिलाता हूं कि अगर आप सही मायने में इश्वर से प्रेम करने वाले और कमजोर, बल्वान, और चुने हुए लोगों की संख्या बताएंगे तो आप चौक जाएंगे, जो सत्य और आत्मा में इश्वर की पूजा करते हैं, सच्चा बाकी अफरीका के तीन मिलियन से अधिक जीवित नहीं हैं, उनके सभी विश्वास मूर्ती पूजा, इसलाम, कैठोलेक और विधर्मी हैं, और कोई भी जीवित नहीं है क्योंकि उनका कोई अन्य विश्वास नहीं है, यूरोप एक पूरे के रूप में, विशेश रूप स न्याय करने वालों को छोड़ कर सभी को निर्वासित किया जाएगा, इथियोपिया के रूडिवादी बच्चे वहां रहते हैं, इथियोपियाई विश्व प्रकाश परिवार, जिनके पास प्रतीक हैं, मेहंति का उनसल के सदासिया, अवित्रुकप असोसियेशन के सदास जिन्हें पहले दोर में भी पंजी करीत किया गया था, और जिन्हें उनके द्वारा आश्रे दिया जा रहा था, इसके अलावा दूसरे दोर में पंजी करीत, अपने परिवारों के साथ की उनके नीचे आश्रे, इनके अलावा बाकी सभी विपत्तियों से नश्ट हो जाए तुर्की और इस छेत्र के कई अन्य अरब देशों का स्टफाया हो जाएगा शायद एक छोटी संख्या शायद केवल एक हजार बचाया जा सकता है एशिया, जापान, कौरिया, वियतनाम, फिलिपीनज, इंडिनेशिया, नेपाल, म्यामार, किरगस्तान, उजबेकिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, अजरबेजान, माईसेडोनिया, क्रूएशिया, लात्विया, एस्टोनिया, नौरवे, फिंड़न, स्वीडन, आयरलेंड, ब्रीन लैंड दोनों कुछ खुद्ध हिर्दय वाले दयालू भगवान को छोड़ कर वे सब मिट्टा दिय जाएंगे। निकार अगुआ, पनामा और सभी प्रमुख कैथोलिक सहित्त मिटा दिया जाएगा बाहर और कुछ नम्र और इमानदार लोग भगवान की दया से बचाया जा सकता है सामाने और पर आदम के सभी वन्ष जाने वाले महानकलेश से बच नहीं सकते थे। शेक, विद्वान, नेता, सेनिक, व्यापारी, किसान, फादरी, पुलीस कर्मी, बालक, युवक, बुरिया, पुरुष सभी को उनके निननके अनुसार खारिज कर दिया जाता है। बाकी लोगों को सफेड लिबास में कपड़े पहनाए जाते हैं क्योंकि वे अपने रूडिवादी धर्म के लायक होते हैं, जो धर्मी निननके लिए परमेश्वर के वादे का धैर्यत पूरवक इंतजार करते रहे हैं। उन्होंने अपनी मुमबत्तियों को उजाला किया है, जो उनका तेल नहीं निकला है, मेमने के समर्थक के लिए आमंत्रित किया जाता है, जो सभी अपने माथे पर चेहनेत होते हैं, इन सभी विपत्तियों से बच जाएंगे। वे इतियोपिया में दुनिया के प्रकाश समराज्य के तहत धया और गौरवशाली होंगे, उन्हें ट्रिनेटी और वर्जिन मेरी द्वारा आशिर्वाद दिया जाएगा, वे अच्छे समय पुनरुथान के लिए परशासन करेंगे। परमेश्वर में सुबह, दिन के दौरान, शाम को, रात में, लगातार गायन, मरने के बाद, भजन, घंटे, वाचा के साथ के दन उसे अपनी प्रेशी वच्चे से प्रवा होगा। परमेश्वर पवित्र आत्मा उन सभी पर टिक की हुई है जो पुनरुथान में भाग लेंगे। और क्यूंकि मसिय उन पर राज्य करता है, धाईये और प्रिये को पूरी तरह से आराम मिलेगा। यह एक समय होगा जब वे एक लंबे जीवन के साथ धाईये होंगे, दस गुना जितना वियाज हैं। यह धया, भलाई, और आशिरवाद की एक बहती धारा की तरह होगा जो भगवान ने पहले कभी नहीं किया। यह एक समय होगा जब धये वर्जन मेरी को समानत किया जाएगा और उनकी प्रशंसा की जाएगी, पवित्र शहीदों की प्रशंसा की जाएगी, गौरवशाली मेहराबों की प्रशंसा की जाएगी, और सभी संतों की प्रशंसा की जाएगी। यह जौन बीस के रहसे पुनरुथान, हजार वर्ष, मसीह का शासन हमेशा पुलजारियों के साथ पूर्णता में रहेगा। वैसे मेरे लोग, बूरे नग और जंगली जानवर दोनों को पता है कि ऐसा होगा। वे जानते हैं कि उन्हें महान आग में फेंग दिया जाएगा, जो लोग उनके सामने गुटने नहीं टेकते हैं, पुनरुथान की दुलहन, जिनके पास प्रतीक हैं, ट्रिनेटी और वर्जिन मेरी के सर्वश्रेष्ट, जहां चुने गए वे जहां जाएंगे और वे सब परमेश्वर के धर्मी नयाय और सामर्थे से पूरा होगा, शेतान यह सब अच्छी त के साथ संपन किया, वाकपटुका ने उन्हें बनाया, सम्मान, धन, संपती, उन्हें हर जगेह दिया गया, इन सभी को मिटा दिया जाना है, मुझे आश्चर्य होता है जब मैं उन्हें वसावाले बेलों की तरह अत्यधिक चुबता हुआ देखता हूँ, प्रेशित पॉल उस हमें बताता है कि जो लोग परमेश्वर को नहीं जानते हैं और उसे ईश्वर के रूप में समान नहीं देते हैं, वे वही हैं जो महान शब्दों से भरे हुए हैं, अपने ग्यान पर भरोसा करते हैं, और मूर्ख मन को दिया जाता है, वे वही हैं जो नहोंने हमारे चर उन्होंने मसीख को अस्वीकार कर दिया और मार डाला, जो लोग कहते हैं कि जो हम कहते हैं उसके अलावा शब्द नहीं बोला जाएगा, जो लोग कहते हैं कि अगर हम नंजूर नहीं करेंगे तो यह नहीं सुना जाएगा, जो एथियोपिया के पुनरुथान से इंकार करते ह जो विभिन समाजों के कफ़न में फेंक दिया जो भगवान के लोगों की आशा को काला कर देता है जब उनकी आखों के सामने न्याय देखा जा रहा है जबकि भगवान अपना काम कर रहे हैं क्यूंकि उन्हें इतियोपिया में दुनिया की रोशनी में बताया गया था लगात खर्मियों को बढ़ावा देते हैं, वे सफेद कैथोलिक पाशंडों से कैसे भिन हैं जो इससे इंकार करते हैं? हाँ, वे ही हैं जिन्हें सबसे पहले सजादी जाती हैं. संक्षिप में हमारे पूरवजों का धर्म क्या था? क्योंकि यह विशय इतना व्यापक है, हम इसे कु आ गया है, साथ बेहनों, सतर दो चेलों ने कहा कि भगवान के सेवक, शान्ती के बचे, हम, हम उन लोगों को यह कीमती सबक सिखाते हैं जो वास्तव में आग्याकारी हैं. हैमनोट अबेव या हमारे पिताओं के धर्मप्रिष्ट आठ अध्यायंचे की पुस्तक से, भाग एक, हमारे प्रभु, हमारे निर्माता, हमारे उधार करता यही शुमसीह, जो पहले दुनिया बनाया गया था, पैदा हुआ था के पिता, गौड फादर इजवन, ईश्वर पुत्र, ईश्वर पिता से अलग नहीं है, जो उसके साथ सही है, उसने सभी प्रकार के शक्तिया बनाई, और वे भविशे में मानव बनना चाहता था, उसने वर्जिन मेरी से अपना शरीर लिया, जो वेकुम वारी है, पुरुष बीच के बिना, आये हम इस तथे को कभी न खोएं कि मान्ज के साथ कामार, अप्रिवर्तनिय और अविनाशी आत्मा है, धर्म को अस्विका करने वाले विधर्मियों का कारे सर्व शक्तिमान इश्वर के नियम का विरोध और परिवर्तन करना है, इसलिए वे हमसे नफरत करते हैं, हमारे पूर्वजों ने उपर एक उनके शब्दों में गवाही दी है, कि विधर्मी और धर्मात्याग भगवान के शब्द को बदल देंगे और अपमानत करेंगे, उन विधर्मियों के बचे, जो अधिक से अधिक अप्स्टूडेट प्रतीत होते हैं, ने आज खुले और पर शैतान को भगवान के रूप में उतारा और पूरी दुनिया को नश्ट कर दिया और आज अंतिम निर्ने पर पहुँच गया, फ जो वास्तव में मानव है वेग परमेश्वर है जो वचन है, उन्होंने कहा, उच पुजारी, आदमी को भगवान से मिलाता है, वह एक है जिसने शरीर को धाये वर्जन मेरी से बनाया और इसे विलए कर दिया, वह वेग है जिसने सभी चीजों को बनाया है, वह वही है जिस मेरी से के रूप में वेग पैदा हुआ था, के रूप में वेग रूसपर का सामना करना पड़ा, के रूप में वेग मर गया, के रूप में वेग दपनाया गया था, के रूप में वेग मित्कों में से उठा, जब वेग स्वर्ग में चड़ा, जैसा की वेग परमेश्वर पिता की गवाही में दिखाई दिया और जैसे ही उसने हमेशा के लिए शासन किया। से पैदा हुआ वह व्याहर भगवान है जो चरित्र के भगवान से पैदा हुआ है वेह नंतकाल के लिए राजा है वह वेह है जिसने नूह की रक्षा की वह अबराहम का नेत्रित्व करने वाला व्यक्ति था वह वेह था जो इस्वा के साथ बंद गया था वह वही था जो या इंजिल्स के लिए ज्यान दिया है क्यूंकि वे स्वर्ग और प्रित्फी के सभी प्राणियों को जीवित कर चुके हैं। जो सर्व शक्तिमान ईश्वर की प्रशंसा करते हैं। उन्हें देवत्व भाशन में देवता कहा जा रहा था। आप देवता सभी उच्च के बच्चे हैं जैसा लिखा है। इसलिए ट्रिनेटी के चरित्र को भगवान कहा जाता है। इसलिए जो देवत्व में बोलते हैं व उन्हें एक में कहा जाता है। त्रिदेवों के पहलू, उनके शरी में अद्वितिय, दिव्य एक्ता में रहते हैं। जब वे एक होते हैं, तो वे तीन व्यक्ति बन जाते हैं। इस प्रकार, पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के रहस्योद घाटन के लिए प्रशंसा करें पिता हलका है। यह शब्द पिता से भीख मांगता था, और पुत्र प्रकाश से प्राप्त प्रकाश है। और पवित्र आत्मा, जो पिता से निकला है, प्रकाश से प्रकाश प्राप्त हुआ है। हम सिर्फ यहां मानते हैं कि पुत्र का जन्म पिता से भी होता है, पवित् की जांच करते हैं क्योंकि यह सभी विवेक से उपर है इसकी जांच नहीं की जा सकती इस दुनिया में हर तथा कतिच शासक उसके दौरा नियुक्त किया जाता है क्योंकि वे सारी सृष्टी के स्रोत हैं उन सभी के लिए उनकी अच्छाई दौरा बनाई गई है उनके शरीर स उन्होंने मानव बनना पसंद किया, क्योंकि उनका एक शरीर वास्तव में हमसे संबंदित था, पिता और पवित्र आत्माव की इच्छा से, परमेश्वर का पुत्र, येशु मसीह, मनुश्य बन गया, वह धयन वर्जन मेरी के गर्ब में सोया था, उनका जन्म भी एक में उसके लिए गिना जाता है, बदले और मिश्रित हुए बिना वेह वास्तव में एक इनसान बन गया, उनके दिविवचरित्र का कोई दोश नहीं है, हमें जो ट्रिनेटी में विश्वास करते हैं, ईश्वर ने जो कुछ किया, उससे हमें जाना, हमने यह रहस्य सबक पर में श्वर द्वारा नियुक्त शिक्षकों से सीखा है, उन्होंने हमें सिखाया, यह शिक्षा अविश्वासियों से छिपी हुई है, लेकिन यह उन लोगों के लिए स्पष्ट है जो विश्वास करते हैं, धर्मी उसे जानते हैं, लेकिन दुष्टों को इसका पता नहीं है, हमने यह सबक सीखा है, जैसा कि हम पुजारी कहलाते हैं, हमारे पुरहती के शीरशक से, यह हमारे मन के अनुसार हमें पता चलता है स्विकार कर सकते हैं, हमारे दूसरे पिता, अपने पत्र में, अन्ताकिया की आर्चबिशप, शही दिगनाटियस, जिन्हें सेंट महा महिम के सियहासन पर बैठता है, जो दिखने में परिपूर्ण है, और सभी पर शासन करता है, धन्ये वर्जन मेरी के गर्ब में तीन शरीरों में से एक की कल्पना की गई थी, दिविदा के साथ मांस्विलीन हो गया, और यहां, हम परमेश्वर के पुत्र के बारे में ब एक पुत्र उससे उत्पन हुआ था, हम मानते हैं कि पिता पुत्र में और पवित्र आत्मा में मौजूद है, कि पुत्र पिता में और पवित्र आत्मा में मौजूद है, और है कि पवित्र आत्मा पिता और पुत्र में मौजूद है, यह तिमूर्ती, तीन शरीरों में एंजी, सलह का एक टुकडा, एक अधिकार, एक सम्मान, एक द्रड़ता, जीवन का एक तरीका और एक पवित्र ट्रिनेटी के लिए होगा। ये तीनो शरीर आधिपत्य और महिमा में परिपून हैं, वे एक ही ईश्वर ये एकता में एक हैं, यह त्रिमूर्ती, क्या उससे एक प्रकाश मिला है, यह पूरी दुनिया में भरा हुआ है, और यह उन लोगों पर चमकता है जो प्रित्वी के नीचे हैं, जैसा लिखा है, म हमारी बात सुनो और शौम करो, लेकिन हम मानते हैं कि चरित्र का देवता मसीह एक इनसान था, वे शारीर एक रूप से बीमार था, लेकिन अपने परमात्मा में बीमार नहीं था, वह मांस में मर गया, लेकिन परमात्मा में नहीं, यदि आप सुनते हैं कि परमेश्वर का बचन हमारे लिए बीमार है, तो परमेश्वर हमारे लिए मर गया। हम कहते हैं कि शरीर के साथ दिवत्व एक शरीर और एक चरित्र है। और यह जानते हैं कि हम मसीख को उसकी दिवता के लिए इस एक नाम से ठीक से बुलाते हैं। फिर से तुम जो दो वर्णों में से एक हो क्योंकि यह अमर है। यदि हां, आप प्रभू येश्व मसीख का समान क्यों नहीं करना चाहते क्योंकि वे एक चरित्र ट्रिनेटी के रूप में बाहर निकलता है। यदि आप कहते हैं कि देवत्व मृत है, तो क्या आप नहीं जानते कि ऐसा लगता है कि आपने वे दिविता एक है। यदि ऐसा है, तो मृत्यू पर विजय पाने वाले और नरक पर कब्ज़ा करने वाले व्यक्ति कहा है। आपने उसे एक शक्तिहीन व्यक्ति की तरहें दिखने के लिए मनाया है। आपने उसे मृत्कों में गिना जो दिड़ता नहीं दिखाते थे। इसके बजाएं हम अन्य पाशंडों को ढूनते हैं जिन्हें टॉमा गौलिस कहा जाता है। यही अर्थ है कि भगवान के दुश्मन है। जैसा कि वह जानता था कि वेह सृष्टि करता था जो शुद्वर्जिन मेरी से इश्वर द्वारा बनाया गया था। उसके शरीर और आत्मा से वे सोचते हैं कि उसके पास शरीर और आत्मा नहीं है। वे कहते हैं कि दिविता ने आत्मा की पीड़ा को लिया। वास्तव में क्या दिविता मांस से पूरी तरह से अलग है। क्या मांस हमेशा के लिए सरने के लिए छोड़ दिया जाता है। जो कोई भी कहता है कि आत्मा जीवित नहीं है और उसने कहा कि जब वे हमारे प्रभु येशु मसीः के शब्दों को यह कहते हुए शर्मिन्दा होने देगा कि मेरी आत्मा दुख से बढ़कर है हे भगवान यह कहते हुए किस पर यह उन लोगों के लिए है जो हारने की तरफ है अपने तेरहवे संदेश में आर्क विशप एगनाटियस दशहीर ने कहा हमारे प्रभु येशु मसीः वास्तव में पैदा हुए थे वह सच्मुश बढ़ा हो गया उसने वास्तव में खाया और पिया वह वास्तव में क्रूस पर चढ़ाया गया था वह वास्तव में बीमार हो गया, मर गया, दफन हो गया और मृत्कों में सिगुलाब जो इस पर विश्वास करता है वर धाये है वह जो इससे इंकार करता है वेगुस धाये जीवन से अलग है जिसकी हम आशा करते हैं जो लोग परमेश्वर और येशु मसीः के पुत्र को विभाजित करते हैं, एक शरीर के बाद एक चरित्र बन जाता है, उन जो दो शरीर दो चरित्र बनाते हैं, उन्हें उन्य यहुदियों में गिना जाता है जुन्होंने अपने विद्रोही भाशन के लिए भगवान को सुली पर चड़ाया, उनका भाशन यह था एक अच्छ प्रेटियों का है लेकिन बेटे का शरीर हमसे संबंदित है एक इखले देवत्प और मांच से वे दोनों में से एक हो गया क्यूंकि उसने दोनों को एक जुट किया परमात्मा में शरीर के चौथे और चरित्र के दूसरे तत्व के रूप में नहीं जोड़ा जाता है वे शरी में तीन है उनके तिमूर्ती निकायर उनके नाम से पहले नहीं थे उनके शरीर के बाद उनके नाम नहीं मिलते हैं वे कौन से समय उन्हें पसंद नहीं करते हैं लेकिन वे दुनिया से पहले थे हाला कि प्रित्वी पर कोई भी उन्हें नहीं जानता था इश्वर का पुत् मुझे अपने प्रभुत्व से प्रकट करें। यहां दुनिया बनने से पहले था। यह समझाने के बाद दुनिया उसे जानना शुरू कर देती है। उसका जन्ग यह एक रहस्य है। इसकी जान्च नहीं की जा सकती है। इसलिए परमिश्वर के परिवार को आपके तेवेदो विश्वास के आधार को ध्यान से समझना और समझना चाहिए। अपनी समझ बढ़ाने के लिए यह साक्ष का एक छोटा सा टुकडा है जिसे मैंने आपको समझने में मदद करने का प्रयास किया है कि हमारे पूर्वजों द्वारा पवित्र ट्रिनेटी और ट्रिनेटी के रहसे को कैसे प्रकट किया जाता है। पुस्तकों में सबसे अधिक पूर्णिये, प्रिये, हमारी एकता और आध्यात्मिक सेनानियों की नीव, यहां कुछ इस पुस्तक में आपको मिलेंगे, सेंट अथानासियस, बेसीलियस, डेगोरी, अबुलिडिस, ए एप्रैप, एराकलीस, एप्रोडायिट, जॉन, थिरदोटस, एपिफेनिसियस, दुग्रेट जॉन अफेवेकर, केरूलॉस, थिव्डोसियस, सविरोस, किरोकोस, डायोनिसियस, अबागेब्रियल, अबामेकर और अन्य, सीमित स्थान के कारण उलेक, आप उन सभी को इस हैमनत अबूया हमारे पिताओं के धर्म की पुस्तक में पाएंगे, मेरे लोग, भगवान के परिवार, जब आपने इन पिताओं के संगर्श को समझा, हमारे एथियोपियाई रूडिवादी चर्च के नेटा, चर भगवान का निर्ण है और चेतावनी, जो साथ समय के लिए प्रेशित किया गया था और आस्तिक, और आदम के सभी वान्शजों के उपर दचर्च तक पहुँझ गया, लेकिन वे अपने विद्रों के कारण उनके खिलाफ निर्ण सुनने और पस्चाताब करने में अवमानना से, इसके बजायवे पुराने नाग, अजगर, जूठे भविश्य द्वक्ता शेतान का अनुसरन करते थे, अंत में यह संदेज एक शक्तिशाली आग के आने का वर्णन करने के लिए जारी किया गया है, इतना ही नहीं यह बताने के लिए कि भगवान का धैर्य स समाप्त हो गया, अतिव्यापी और श्रीन खला जो प्रित्वी ने अपनी रचना के बाद से नहीं देखी है, महामारी, भूकंप, जो आलामुखी विस्पोट, नरसनहार, भारी हिमपात, बार, यह संदेश यह घोशना करने के लिए आया था कि उपरोक्त सभी आ चुके है और वे इस खोई हुई पीडी पर कारे करेंगे, सची और आध्यात्मिक उपासना और आध्यात्मिक मार्क दर्शन करने से रूडिवादी तेव हे दो विश्वास कैसा दिखता है? भगवान के परिवार और वर्जिन मेरी के बचे, हमें यह समझने की आवशकता है कि परिवान के पवित्र आत्मा द्वारा निर्देशित होने और आराम करने का क्या मतलब है? यही शुमसिय हमारे प्रभु और उधार करता हमारे पिता, इससे पहले कि उसने प्रेडितों की अंतिम आग्या दी, उसने एक बड़ी आग्या दी की वे यरूशलेम को तब तक न उन्होंने कहा, मैं अपने पिता के पास जा रहा हूं, और मैं आपको पवित्र आत्मा दिलासा देने वाले को भीजूंगा, उसने ऐसा क्यों कहा? जी हाँ, उसके वखादार बचे, उसके वखादार बचे, जिनके लिए वे सब कुछ चुकाता था, अपने शत्रू शैतान से उनकी रक्षा करेगा, और वे उन्हें अपनी सबसे शानदार सड्क द्वारा निर्देशित करता है, शब्द को समझने के लिए, वे उन्हें उनकी अच्छाई के अनसार सभी समझ और आध्यात्मिक समझ देता है, आखिरकार, परमेश्वर के बोलने के कई तरीके हैं, आज के कई लोगों के लिए यह सवाल है कि वे यह न समझें कि इश्वर से कैसे जुड़ें और उनसे आध्यात्मिक माग दर्शन प्राप्त करें, इस तरहें, आधुनिक प्रचारक यह कहते हुए विश्वासियों के सवालों का जवाब देते हैं कि हम केवल शब्द द्व करने की जरूरत है, जो हमारे जीवन के पाठे क्रम में हमारा मार्क दर्शन करेगी, केवल इस तरह से हम इश्वर के वचन को बिना दोश के रख सकते हैं, नौकरी अध्यायत 33 की पुस्तक में परमेश्वर के वचन में चंद 12 से 33 हमें बताएं देश निहार ना, इस तु कल में न सिर्फ मैं तुम्हें जवाब देंगे, कि भगवान मनुश्य से बड़ा है, क्यों तुम उसके खिलाफ प्रयास करते हो, क्योंकि वेह अपने किसी भी मामले का हिसाब नहीं देता, क्योंकि परमेश्वर एक बार बोलता है, दो बार हाँ, फिर भी मनुश्य यह नहीं समझता है, एक सपने में, रात्त की दृष्टी में, जब पुरुषों पर गहरी नीन सोती है, बिस्तर पर नीन में, तब वेह पुरुषों के कान खोल देता है, और उनकी हिदायत पर पानी फेर देता है, कि वेह मनुश्य को उसके उद्देशे से हटा दे, और मनुश्य से अभिमान चिपाले, वह अपनी आत्मा को गड़े से, और अपने जीवन को तलवार से नश्ट करने से पीछे रखता है, वह अपने बिस्तर पर दर्द के साथ, और मजबूत दर्द के साथ, अपनी हड़ियों की भीर के साथ जकड़ा हुआ है, ताक कि उसका जीवन रोटी अगर उसकी आत्मा के मांस से घ्रना करे, उसका मांस भस्म हो जाता है, जिसे देखा नहीं जा सकता, और उसकी हड़ियों को देखा नहीं गया था, हाँ, उसकी आत्मा कब्र के पास और उसके जीवन को नाश करने वालों के पास खीचती है, अगर उसके साथ एक दूहुत, एक दुभाशिया, एक हजार में उसे एक है, तो वेह अपनी इमानदारी का इजहार करता है, तब वेह उस पर अनुगरा करता है, और कहता है, उसे गड़े में जाने से बचाओ, मुझे फिरोती मिली है, उसका मांज एक बच्चे की तुलना में नया होगा, वेह अपनी जवा और यदि कोई कहे, मैंने पाप किया है, और जो विक्रिता वेह सही था, और इसने मुझे मुझे मुनाफा नहीं दिया, वेह अपनी आत्मा को गड़े में जाने से बचाएगा, और उसका जीवन प्रकाश को देखेगा, लो, इन सब कुछ करता भगवान अक्सर आदमी के सा करने के लिए वापस उसकी आत्मा गड़े से लाने के लिए रहन सहन के प्रकाश के साथ प्रबुद किया जाना है, यह अयूब, मेरी सुनली, और तेरी शांती धारन कर, मैं बोलूँगा, यदि तुम कुछ भी कहना चाहते हो, तुम मुझे उतर दो, बोलो, क्यूंकि मैं उचित ठैराना चाहता हूँ, यदि नहीं, तो मेरी सुनली, तेरी शांती धारन कर, और मैं तुझे ज्यान सिखाऊंगा, सर्वशक्तिमान इश्वर का शब्द कहता है, जिसे हम अयूब की पुस्तक में पाते हैं, मेरा परिवार, भगवान का परिवार, दैश जैसा कि वचन से समझते हैं, यदि हम वास्तव में उसे चाहते हैं, तो परमेश्वर हम से प्रकाशित होगा, उसका वचन हमें सिखाता है कि वे जवाब देता है, हमें डांटता है, और हमें सिखाता है, मेरे लोग, आज हम जिस दुश्मन का सामना कर रहे हैं, वे सबसे अधिक पर और सलहा देते हैं, कि वे सुचें कि वे उनके विश्वास में अच्छा है, और उनकी इमानदारी में, लेकिन वे एक पुजारी है जो जगे से बाहर है, उससे कुछ भी सकरात्मक नहीं है, क्योंकि वे वही है, जिसने अपने निर्माता को पैसे के लिए बेच दिया और अप पर ध्यान दें, वे कर रहे हैं विधर्मियों, प्रोटेस्टेंट, कैथोलिक, सुधार आंदोलन, अभिशिक्त जन्वरी अनुगरा, विश्वास करताओं के हत्यारों, जो हमारे चर्च में छिपे हुए हैं, भगवान के पास चोरों, धर्मात्याग्यों और अंधेरे के श्रमिकों के साथ क्या संगती है, क्या लाब के लिए, उन्होंने इस से इंकार किया, उन्होंने इसे टुकडों के लिए बदल दिया, अगर वे जितना चाहें चिलाते हैं, अगर वे कहते हैं, हे बाल, हमें सुन लो, अकब और इल्जबेल की तरह, उन लोगों की तरह, जि प्रचारकों के लिए जो हमारे चर्च में बढ़े हैं जल्द ही उन्हें काटकर आग में डाल दिया जाएगा। वे कहते हैं भगवान के बोलने के तरीके को मत सुनो। जो लिखा है उसे ही सुनो। वे वहीं कहें जो हम कहते हैं। आप इसे कल देखें। खरीदारिक के लिए भगवान के शब्द को कम करना और धुंदला करना, धर्मी को विचलित करना, उन्हें मनिश्य की पूजा करने के लिए बनाना ताकि वे सच्चाई के निकट न आएं। आपके कर्मों के कारण आपको बाल के नभीयों की तरह पाला जाएगा, अगनी तु और सपने नहीं होने का दावा करता है, और भगवान के शब्द को ठीक से नहीं जानता है, आपको अपने साहस के लिए, अपने कैथोलिक धर्म के लिए और क्यूंकि आपने पवित्र आत्माव का तिरसकार किया है, यदि आप कहते हैं कि आप एक सपने द्वारा पवित्र आत्मा से उपर रखा है, जैसा कि मैं इससे समझता हूं, इस्थिती में व्यक्ति इससे जानता है या नहीं, पूर्वनाग, जूठे नभी, अजगर का शिकार है, क्यूंकि वह वैसा ही है जैसा कि शेतान ने साहस्पूरवग भगवान होने का दावा किया है, इस जो अपने पेट के लिए रहते हैं, प्रभु को क्रूस पर चढ़ाने वाले फरीसियों की तुलना में अधिक नश्ट कर रहे हैं, निंदा नहीं लोटेगी, तो उन लोगों से सावधान रहना, आज यह उन लोगों से भर रहा है जो अभी वी पस्चात आप नहीं करते हैं जो अधिक प्रतिबद अपराद करते हैं जो वास्तव में शेतान द्वारा नहीं किये जाते हैं, बहुत सावधान रहें, उन्होंने पूरे रास्ते को कवर किया, क्यूंकि जो भी कहता है कि मैं एक शिक्षक हूँ और सनातक हूँ, वे शेतान से ज्यादा कर रहा है, यद् अवसर में, मूसा ने परमेश्वर के लोगों के साथ लाल सागर को पार किया, जब वे लोगों को सलहा दे रहा था और नेत्रित्व कर रहा था, उसकी वेहन मरीयम ने उसका विरोध किया और कहा, हम भी भविश्यद वकता हैं, तुम कौन हो जो तुम हम से बहतर हो, भगव लेकिन मेरा नौकर मूसा तुम्हारे जैसा नहीं है, भगवान ने गवाही दी, मेरे नौकर मूसा, मैं आपसे आमने सामने बात करूंगा, उसने तब मूसा की बहन को कुष्ट रोग से मारा, क्यों? क्योंकि वे उसका सम्मान नहीं करती थी, मैंने इसे उठाया क्योंकि भ में मंदिर में सेवा करने वाला शमूयल बहुत छोटा था और उसे इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था और उसका काम पुजारी एली की सेवा करना था, जब वह मंदिर में लेटा हुआ था, रात में उसने एक आवाद सुनी, शमूयल, शमूयल चौक गया, उसने सोचा कि उसे पुझारी एली ने बुलाया था एली ने कहा मैंने तुम्हें फोन नहीं किया था लेकिन अगर वेह तुम्हें फिर से बुलाती है तो कहो कि आपका नौकर आपको सुन लेगा परमिश्वर ने शमू एल से बात की और उसे बताया कि वेहली और उसके बेटों के खिलाफ का रिवाई करने जा रहा है जो कि शर्मनाक थे सैम्यल ने इसे लिया और एली को बताया जैसा की कहा गया एली की बेटों ने पलिष्टियों के खिलाफ लड़ाई में सिये उनके संदू का पीछा किया जब एली ने लड़ाई में अपने दो बच्चों की मौत सुनी एली शोग्द वेह अपनी सीट से गिर गया उसकी गर्दन मुड़ गई और उसकी मृत्ति हो गई जैसा की परमेश्वर ने शमू एल को बताया था भगवान कई तरह से बोलते हैं यह वही है जो शब्द हमें बताता है मेरे लोगों जब यूसुप अभी भी एक लड़का था भगवान ने उसे सपने में कहा था कि वेह इनको फिर से करेगा और वेह महान हो जाएगा परमेश्वर शब्द ने हमें बताया कि जब यूसुप ने अपने भाईयों से बात की तो वेह अपने भाईयों से नफरत करने लगा उनके भाई उनसे नाराज थे और उन्होंने कहा क्या तुम हम पर राज करने वाले हो उन्होंने अपने पिता को यह भी बताया कि उन्होंने चंद्रमा और सूरे को उन्हें प्रणाम करते हुए देखा था और उनके पिता उनसे नाराज थे, उनके पिता ने कहा तुम्हारी मा और मैं हम आपके लिए जुकेंगे, क्या यूसुप पीछे छुट गया है? नहीं, जो कहा गया वे सच हुआ, परमेश्वर का परिवार नोट, अनोकसे, नुह, अबराहम, इसाक, याकूब, मूसा, यहोशु, यशाया, यहिजकेल, यर्मया, सभी नभी, नए नियम में यहुदा को छोड़कर सभी प्रेशित, वे परमेश्वर के पवित्र आत्मा रहसे उद्घाटन द्वारा निर्देशित थे, इसलिए हम कहते हैं कि अविश्वासियों और धर्मा त्यागियों से दूर रहो, तुलना में इतिययोपिया और दुनिया, दुनिया इतिययोपिया से नफरत क्यों करती है, दुनिया इतिययोपिया को चुनावती क्यों देत यह एक ऐसा देश बन गया है जहां विभिन दिमाग और विचारों वाले लोग शेतान के एजेंडे को अंजाम दे रहे हैं अपने ही देश में कहर बर्पा रहे हैं उसके पुर्खें उनके द्रविश्वास एकता और प्रेम से जीते थे हजारों सालों से उन्होंने एक प्रेम प्रेम से प्रेम से जानती उसने कानून के अनुसार चलने की कोशिश की जो हमारे दिमाग में हैं भले ही हम इसके लिए हालिया साक्ष का उल्लेख करें इजरायल पहुँचाने की अपनी यात्रा पर मूसा जब उसे अपने लोगों से चुनौतिया और विश्वास घात मिला जब परमेश्वर ने मूसा से कहा मैं उन लोगों को मारदूं जुन्होंने मेरे साथ विश्वास घात किया है और आपको एक महान राश्र के लिए एक तेके साथ खड़ा है कई आरों को तराश कर कई शहीदों द्वारा तू अहीदों की पुष्टी की लंबे समय तक उसे कुछल दिया गया सत्ताया गया वे भी फिर से बनाया गया है वे हमारे मेहंती दिर्पिता के संगर्ष से भगवान की मदद और प्यार के साथ यहां आय शेश दुनिया वह बड़ा हुआ या नहीं निर्माता को नकारना आइडल को अपना राजा बनाया विश्वासों को ले जाने वाला जो शैतान का सार है स्वय हमको वास्तविक मानते हुए भगवान की क्रपा के सच्चे मालेक तेवेदो और इथियोपिया सुबह और रात वे इथियोपिया के खिलाफ साजिश कर रहा है वे इथियोपिया को नश्ट करने की कोशिश में रात बिताता है इसके साक्षी के रूप में यह पीडी और पूरी दुनिया इसे सपष्ट रूप से देख सकती है और अपने लिए दुनिया की साजिश को समझ सकती है इथिय की एकता में विश्वास करते हैं हैरानी की बात है कि सभी दुश्मन सभी दिशाओं और केंद्रों से आते हैं दुनिया के सबसे अमीर देश जो अपनी अर्थर वस्थाओं के साथ संघर्ष कर रहे हैं स्वयुक्त राज्य अमेरिका यूनाइटेड किंगडम फ्रांस जर्मन चीन, इंगलेंड, तुर्की, साथी अरब, मिस्र, भारत, जापान, कनाडा और इसी तरह कई देश विधर्मी, प्रोटेस्टेंट, कैथोलिक और पैगान हैं हालाकि वे शैतान की शाखाएं हैं लेकिन संक्षेप में वे एक ही विश्वास हैं वे जानते हैं कि इथियोपि आते हैं, आज उनके बचे, वे एथियोपिया के खिलाफ एक समनवित अभ्यान चला रहे हैं, आज एथियोपिया के आसपास, ऐसी सरकारें जो पूरी दुनिया में शक्तिशाली होने का दावा करती हैं, इसे सुलझाएं, वे एथियोपिया के नियंतर में हैं, जिबूती म सबसे बड़ा सेहिये अड़ा स्थापित करने वाले देशों के साथ क्या हुआ? जाहिर है, वे इस पवित्र भूमी को चुनवती देने की कोशिश कर रहे हैं, हमारे आसपास के ये राक्षसी बच्चे बहुत चिंतित हैं, क्योंकि राक्षसों के माता-पिता अच्छी तर जापान, तुर्की, सयुक अरब अमीरा और दक्षिन सूडान में अनिय, उत्री सूडान में इंगलेंड, रूस और मिसर थोड़ा दूर, अनिय यूरोपिय और इशियाई देश भी बस गए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, कोई भी देश उतना शक्तिशाली या आर्थि रूप से शक्तिशाली नहीं है जितना की वे हैं, केवले त्यय उपया मौजूद था, जो आर्थिक कोर से ये क्षमताओं के मामले में बहुत निचले स्तर पर हैं, विश्राम वे देश और सरकारे हैं जो उनके अधीन हैं, वे सभी श्वेत और अरब प्रायोजर देश हैं जेबूती, सुडान, सोमालिया और इरिट्रिया उनसे समर्थन प्राप्ट करके रहने वाले देश हैं, वे उत देशे को जान भी सकते हैं और नहीं भी, हाला की उनका उप्योग किया गया है, जैसा कि मैंने आपको बताया, आप इथियोपिया से क्यूं डरते हैं, आप उस प्रित्वी के चेहरे से नश्ट कर सकते हैं, इथियोपिया से आएंगे, उन्हें लगता है कि वे इसे संभाल सकते हैं, और वे इसे सहज रूप से करते हैं, उन्हें और क्या करना है, उन्हें क्या लाना है, काम करता है या नहीं, उन्होंने अपने जेट, मिसाइल, जहाज टैंक और बंदूकों के साथ लाइन में खड़ा किया है यही उन्होंने किया इथियोपिया दलाइट ओफ द वर्ल्ड के नाम से साथ संदेश दुनिया और हमारे देश इथियोपिया को वित्रित किये गए दुनिया के महाशक्तियों द्वारा उठाया गया पहला कदम लोगो और मीडिया के बीच इस संदेश को फैलने से रोकना था विशेश उपसे बीबीसी समाचार सेवा को इमेल द्वारा तीसरा संदेश अंग्रेजी में लिखा गया ताप्त हुआ उनका ततकाल उतर यह है कि वे इसे जनता को नहीं समझा सकते हैं उन्होंने मुझे बताया कि सदस्य हैं और उन्होंने मुझे से कहा कि मैं उन्हें इमेल करूँ और उन्होंने मुझे अपना इमेल पता भेजा मैंने तुरंत बोर्ड के सदस्यों को भेजा लेकिन कोई जवाब नहीं है दूसरा मैंने इसे दर इकोनोमिस्ट इंटरनेशन एल मीडिया कंपनी के करने के लिए कहा इसे और इसके बाद इसे सारवजनिक करने के लिए मैंने कहा कि नहीं इसे कम नहीं किया जाएगा इसे जोड़ा नहीं जाएगा यदि आप कर सकते हैं तो इसे संपादित किये बिना बाहर निकाले या इसे छोड़ दे जैसा कि यहा है फिर उन्होंने इसे छ सच बताने के लिए और कारिवाई करने के लिए कहा कि उन्हें लगा कि उन्हें लाब होगा, क्यूंकि वे पहले से ही अपने पिता, शेतान से इतियोपिया के बारे में जानते थे, वे लोगों और तेवेदों के विश्वास की खिलाफ अभियान चला रहे हैं, वे साथ सव व में और संसार के कोप से बच सके जैसा कि हमारे पिता नूह ने पुकारा उन्हें इतियोपिया में लाइट ओफ द वर्ल्ड के साथ संदेश सुनने के लिए मनाया गया था इसके आलावा सोशल मीडिया में रहसे उद घाटन जॉन बीस नाम से एक टेली ग्राम पेज लॉंच क किया और इस टेली ग्राम पेज पर कम से कम दो साल के लिए सभी संदेश प्रसारित किये गए थे इतना ही नहीं लेकिन एडम के वांचजों के सभी बिलाईनों को फेस्बूक, यूट्यूब, आईएमो, वाट्स एप और अन्यपर विभिन भाशाओं में व्यापा मनिवश्य सबसे अधिक विद्रोही, अभिमानी, धर्मद्रोही, अभिमानी और अपने ग्यान पर गरो करता है, हम इतियोप्या और दुनिया भर में एक लाग सोलह हजार टेली ग्राम उपयोग करताओं को देखते हैं, आप आश्चर अचकित होंगे यदि हम आपको बता स सकते हैं कि विश्वास में कितने नामांकित हैं, हमने इसे इतिहास के लिए सहीज कर रखा है, यह पंजी क्रीद होने का अवसर था, इसलिए पंजी क्रीद जीद गए हैं, जैसा कि हमने देखा है, दुनिया की सरकारें बेकार नहीं बैठती हैं, वे इतियोप्या के वे अपने विभिन अंदेरे विश्वासों को फसाने द्वारा इसे नियंतृत करने की कोशिश कर रहे हैं। विधर्मियों का प्रसार, फ्रोटेस्टेंट का प्रसार, इसलाम का प्रसार, नसलवाद का प्रसार, धर्मातियागों की संख्या, लोलूपों की संख्या, उपासकों की संख्या और यह सारा अभियान गोरों के लिए एक बहुत प्रचारित हमला है, मेरे लोग, वे जानते है कि इतियोपिया दुनिया में एकतामे विध्धी और नेत्रित्व करेगा, वे अच्छी तरह जानते हैं कि इतियोपिया की विश्व प्रकाश सरकार शासन करेगी, उनकी एक मात्र चिंता यह है कि इससे कैसे निपटा जाए, शेतान बहुत अच्छी तरह से जानता है कि वे कहते हैं क्या वे क्या करेंगे करेंगे, लेकिन एक मात्र तरीका वे इतियोपिया को कमजोर कर सकता है, आस्तिक को नश्ट कर सकता है, विश्वासियों को इतियोपिया के पुनरुथान से इंकार कर सकता है, और एक राष्ट के रूप में खड़े होने में असमर्थ होने का काम करता है यदि वह यहां से कूता है और अंतिम लड़ाई का सामना करता है उन्होंने सभी महां राश्चों नो से ना जीट मिसाइलों को हमें घेर लिया मैं इस अवसर पर धोशन करना चाहूंगा कि उनकी कब्र और कब्र इत्ययुपिया में यहां पर होगी यहां तक की इतियोपिया में, जो आपके मूल देश में आपको इंतजार कर रहा है, वेह बस धूल में बदलने की बात है, हमारी उर्जा त्रिदेव की दिविता से आती है, हमारी उर्जा और शक्ती सर्व शक्तिमानीश्वर और वर्जिन मैरी है, यह इतिमूर्ती है जिसने आपको बना अंधेरे के शक्ति और संपूर्ण स्रिष्टी आप देखेंगे कि उनकी इच्छा पूरी होने पर क्या होता है और उनके धर्मी निलने का पता चलता है आप अपने कच्रे के साथ दफ़न कर देंगे आज इत्ययोपिया मांस की नजर में गरीब है लेकिन आध्यात्मिक काश तक फैला हुआ है अवित्र स्वर गदूत उसके उपर चड़ते और उतरते हैं और देखा कि सर्व शक्तिमानी स्वर उस पर बैठा है वह इतना प्रभावित हुआ यह भगवान की सबसे शांदार जगे है उन्होंने कहा इससे पहले कि वेह अपनी मा के परिवार के ल और परमेश्वर ने उसे नहीं छोड़ा जब समय आया भगवान ने कहा अपने पिता और अपनी मा के पास वापस जाओ जब वेह अपने वचन को ध्यान में रखते हुए वहाँ पहुचा तो बेठेल में परमेश्वर ने उसे फिर से दर्शन दिये और उसके वचन की पु जैसा की हमने पहले ही कहा है जिन्हें उनके शरीर से इसराइल कहा जाता है और जिन्हें उनकी आत्मा द्वारा इसराइल कहा जाता है आज सर्वशक्ति मानीश्वर ने इतियोपिया के रूडिवादी तेवेदो विश्वास के लिए अपनी वाचा की पुष्टी की वह जि महिमा का पता चलता है और उनकी प्रशंसा की जाती है बेतेल में वर्नेट सीड़ी यह अभी इतियोपिया में खड़ा है हमारे कई पिता जो पवित्रता में है पवित्र स्वर गद्दूतों को अपने मिशन के लिए चरते और उतरते हुए देख रहे हैं अब इस तथे में हम हमें से कई लोग जानते हैं यह पूर्व सर्प के सहयोग और संग के आदेशों का निश्पादन बन गया हमें यह संदेह नहीं होना चाहिए कि व्यह शैतान का पहला सैनिक है मेरे लोग भगवान के लोग ध्यान से पढ़ें और समझें आप सहयोप्त राज्य अमेरिका बा एक विशालते खाने के साथ जो प्रित्वी पर उत्तरता है पूर्व और दक्षन अफरिका की भूमी को कमांड करता है इसमें एक सेये कमांड पोस्ट है इसमें एक परिश्कृत नेटवर्क है जो पूरे अफरीकी छेत्र को कवर करता है इथियोपिया में कहीं भी यह किसी भी टेली फोन, इंटरनेट या अन्य इलेक्ट्रोनिक मीडिया द्वारा एक्सचेंज की गई सभी सूचनाओं को ट्रै करता है, यह भी ट्रै करता है कि प्रधानमंत्री स्वय हम सभी संचार की निगरानी करते हैं, आपको पता होना चाहिए कि CIA कार्याले में इसकी पूरी शा प्रध में हैं क्योकि वे इसे कहते हैं, संयुक्त राज्य अमेरिका अपने येर्श हम सहयोगियों के साथ 8 रूप से संघंखर्श कर रहा है, वे विभिन वस्तूम पर शुल्क लिते हैं, अन्य प्रतिक्रिया करता है, शें निर्मान में, वे हमेशा एक दूसरे से आगे न ठिकाने स्थापित किये और इथियोपिया की सांथ सुन रहे हैं। उन्हें इस गरीब देश इथियोपिया पर भरोसा नहीं है। वे उसे डरते हैं कि एक दिन वे हमें काट देगा। उसकी उर्जा के साथ क्या वे उससे डरते और डरते हैं। यह सच है कि हमारे पास एक भी पड़ोसी सफेड सेने का आधुनिक उपकरण नहीं है। हम चालिस से अधिक वर्षों के लिए चंगुल, तुपों, टेंकों के साथ एक परमानू सीमा पार मिसाइल के शिकरता कैसे पहुँच सकते हैं। मिग दश्टेज जिसे रूस भूल गया है और डलजेट जिसे रूस अब छोड़ रहा है। मेरे लोग समझते हैं। यहूजा, हत्यारों के आधुने की करण और आर्थिक सम्रिद्धी की बात नहीं है। यह आस्था का विशय है। सचा विश्वास कौन रखता है? भगवान किसके साथ खड़े थे? यह सच्चाई है जो दुनिया को चला रही है और यह शैतान की चिंता है। वह इससे अच् वास्तव में यह इथियोपिया है जिसके पास शैतान का मृत्यू पत्र है। भगवान ने लंबे समय से घोशना की है कि वे है इस गरी देश इथियोपिया के साथ है। यह सच है। इसलिए मैं आप से विशेश रूपिया के रूड़ी वादी ते वहेडों से आपके विश का हूं जिन्हें उनकी आत्मा द्वारा इसराइल कहा जाता है। मैंने विधर्मी, कैथोलिक, जातिवादी, इसलामवादी, नास्तिक, चुड़ेल, जोतिशी, डाकू, हत्यारे, अत्याचारी को नहीं कहा। धोके में मत पढ़ो। मत कहो मैं इथियोपिया ही। आप नहीं आप एक एथियोपियन नहीं हैं क्यूंकि यहां आपकी पसंद है। आप पुरानी ना के उपासक, जूठे नभी के उपासक और उनके पुत्र के उपासक हैं और आपको जानवर का निशान मिला है। साथ श्री अकाल जी यह स्पष्ट रूप से बताता है कि आप कौन हैं और क्या कर रहे हैं। हाँ, उसने आपको अपने पूर्वजों से लंबे समय तक पस चाताब करने के लिए बुलाया है। जैसे आपके पूर्वजों ने नहीं सुना, आप उनकी संतान हैं और आपको उनके बुरे तरीके विराचत में मिले हैं। इसलिए जो कोई शेतान का पुत्र है, जो अपने बुरे कामों में लगा रहता है, वे जानना चाहिए जहां शेतान जाता है। इसलिए आप धर्मत्याग, तावहेदों के दुश्मन, सच्चाई के दुश्मन, इथियोपिया के जंडे के दुश्मन, मैं आज आपको बताऊंगा, आप बहुत गुश से में अपनी कबर पर चले जाएंगे। रूप से तेवे दोरूडिवादी का पालन करके, जैसा की कहा जाता है, जो भेर अपने मालिक पर भरोसा करती है, वह रात में अपनी पूछ बाहर बिताएगी अपने आकाओं पर भरोसा करते हुए, वे अमहारा लोगों के नरसनार और नरसनार के मास्टर माइंड बन गए वे इसकी पूरी जिम्मेदारी लेंगे, हाला कि यह स्पष्ट था कि वे पहले से ही फैसले के लिए परीक्षन पर थे, वे कब भरने के लिए इंतजार कर रहे थे, लेकिन अब वे परमेश्वर के क्रोध को पी लेंगे, क्योंकि प्याला बहर निकला है, सामाने और पर, मै मैंने आपको कुछ समझने की कोशिश की है कि इथियोपिया कौन है, ध्यान दे, मेरे लोग, जैसे ही यह संदेश सामने आता है, मैं आपको पहले से बता दूँ कि जब यह शैतान के सभी विरोधी आएंगे तो वे क्या करेंगे, इस संदेश में जो कहा गया है बेग सत्य नहीं है, विभिन विचारधाराओं के अजनबी, अपने हाथों में शैतान के सभी सरोश्वेष्ट सेवकों के साथ, पूरे मीडिया में घलत प्रचार करना शुरू कर देते हैं, फिर, भ्रामक भार्मिक विशलेशन और शैतानी रणनीती को विक्सित करके, वे अपने लो कि उन्होंने हमेशा हमें जीवित रखने का सपना देखा है, ऐसा ही होता है, लेकिन समय नहीं है, समय नहीं है, आपको बार-बार कहने का समय नहीं है, और उसके सारे निर्ण ने तुम पर आए, और प्रित्फी और आकाश को भर दिया, वे केवल एक आदेश की प्रतीक्ष अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, जर्मनी, चीन, प्रूस, इजरायल, भारत, तुर्की, स्पेन, कनाडा, ऑस्टेलिया, आधिये गरीब देशों के नेता और शासक हैं, कमांडर इन चीप, देविल, एक और घोड़े को बदलने के आदेश देता है, जब उसका घोड़ा प्रक्रिया है, TPLF समाप्त होने से पहले, उन्होंने उसका आर्थिक, जाजनीतिक और सेरिय रूप से समर्थन किया, वापस जाएं और उस समय को देखें जो उसने बिताया था, जब लोग बोज होते हैं और विद्रोही तक उठते हैं, मुखे शैतान ने अमेरिका और इं जैसा कि आप देख सकते हैं, जब मेलसी जनावी का टाई ग्रयान घोड़ा कमजोर था, उनकी जगे हो रोमो घोड़े अभी अहमद ने ले ली, शैतान अपने घोड़े को बदलने में संकोच नहीं करेगा, लेकिन आज समस्या यह है कि समय नहीं है, सब डत्म हो गया, समय समाप्त हो गया है, कि सभी स्रिष्टी के भगवान ने इसे हजारों वर्षों तक अनुमती दी है, निर्णे उसके कर्मों के अनुसार किया जाना है, समय नहीं है, परमेश्वर, धर्मी न्याए, अपने धर्मी न्याए में पृत्वी को शामिल करता है, आराम्त समय इसे लागू होने से पहले खुछपस चाताब करने में 15 साल लग गए, लेकिन अब समय आ गया है, कोई और समय नहीं है, यह न्याए में नरत में जाने की बात है, आज एथियोपिया इतेविदो और्थुडॉक्स चर्च कहां है, हमारे एथियोपिया इतु अहिदो दूड अबिवादी चर्च की स्थिती गंभीर है, उसे जिन प्रलोबनों का सामना करना पड़ा, वे असेहनिय थे, वह विनाश की स्थिती में है, यदिपी इतियोपिया के इतिहास में सबसे खराब हो धी इमाम मुहम्मद और योदित गुदित की तबाही थी, चर्च बुरी तर निय निर्माता को पुकारा और भगवाल ने उन्हें जल्दी से हटा दिया, वाइट, ब्रिटिश, तुर्की, इतालवी और पुर्तगाली एक या दूसरे तरीके से और सीधे इतियोपिया में हस्तक्षिप करते थे, एतिहासिक रूप से उन्होंने खुद को ब्रभावित और नुकसान पहुँचाया है, हाला कि आज का अभियान अध्वितिये है, आंतरिक और बाहरी ताक्तों द्वारा चर्च के मौजूदा विनाश को तेज किया जा रहा है, चर्च की खिलाफ अभियान अधिकारिक और पर शुरू किया गया है, खासकर जब से डगर सत्ता में आया है, हाला कि चर्च को ध्वस्त नहीं किया गया था, लेकिन इसके मंत्रियों को नहीं मारा गया था, डर्च का नेत्रित्व साम्यवाद में किया, जिसने कई युवाओं और समाज को चर्च या मस्जिद जाने से डर दिया, इस समय यह एक समय था जब लाल आतंक आतंक चिंता का समय था शान्ती से चर्च डाने का प्रयास इस पाको पार्टी के गठन और हैली मार्यम के तहट डग के आंतरिक संघर्ष के अंत के बाद ही किया गया था हाला की चर्च शिक्षन में कमजोर था यह शहरी क्षित्रों में विशेश रूप से प्रमुख था क्योंकि हम स्कूलों को कड़ी टक कर दी गई है। देरे शासन के प्रभाव में यनीता स्कूल, आध्यात्मिक विद्वान स्कूल विलुक्त हो गए हैं। यह प्रक्रिया इतनी दूर तक चली गए कि हमारे चर्च के पिता की हत्या कर दी गई और कई पिता मुक्त हो गए। आलांकि यह स्थिती तब तक कम नहीं हुई, जब तक की डग के गिरने के बाद, चर्च के खिलाफ धर्मयुद जारी नहीं रहा। जब टी जी एले फिडगर के पतन के बाद सत्ता में आया था, तो इसका पहला अभियान एतियोपिया के रूडिवादी टिवोडो चर्च की खिलाफ था, उन्होंने सीधे हमारे चर्च में हस्तक्षेप किया, ततकालीन संग्रक्षक पैट्रियार्क मर्कियूरियस को निश्कासित कर दिया, और उनकी जगे टी पी एलेफ द्वारा कैथोलिक फादर पॉलोस को नियुक्त किया, जब उन्हें अपने विश्वास का ब पूरा करने का फ्रेसला किया, उन्होंने कानून को बदलने का फ्रेसला किया जिसके द्वारा पवित्र आत्मा, चर्च के सर्वोच भगवान, प्रकट होंगे, पहला सच्चा नियम हमारे चर्च का सर्वोच धर्मजभा था, और धर्मजभा का सर्वोच नेता परमेश्व पवित्र आत्मा मंडली को संभालेगा। उसके बाद बैठक आयुजित की जाएगी। पित्र पक्ष के तहित भगवान की पवित्र आत्मा के मार्क दर्शन वे धर्मसभा के फैसले लागू करता है। चुंकि पित्र पक्ष धर्मसभा के प्रती जवाब दे है। इसलिए उस इसका मतलब यह था कि धर्मसभा अबापॉलोस के प्रती जवाब देह हो गई। इसने एक मूर्ति राजा बनाया, शर्ट एक मूर्ति क्यूंकि अबापॉलस धर्मसभा के स्थान पर खुद को ठैराया हो गया। यह कानून अभी तक मिरस्त नहीं किया गया है और यह अबू म प्रतियास के साथ अभी भी है। इस कानून में कोई बदलाव नहीं किया गया है। हमारे पिता मुख्य विद्वान अया लेवतामिरू उस समय अपने तर्क में उन्होंने अबापॉलोस को रोकने के लिए कड़ा संगर्श किया, जिन्होंने अपने बुरे कामों से चर्च की मंत्रियों की निंदा की, जो धर्मस भा के नाम से पुकारते हैं, जो लोग अबापी ओलोस का नाम और धर्मस भा के सदस्यों को उनके मुग में बाज़ी और मंत्राले में बुलाते हैं, उन्होंने सही काम किया। यह निंदा केवल तभी संभव है जब चर्च इस कारण को पहचानता है कि मुख्य विद्वान अया लेव तामीरू चर्च की निंदा क्यों करता है और इसके घलत कामों का पच्छतावा करता है केवल इस तरह से चर्च के जीवन को बहाल किया जा सकता है आज यह और इसी तरह की तरास्दियों को उलटने के बजाएं वेह अपना अ भिशेक और अनुगराक का केंदर बन गया है चर्च के अधिकांश प्रचार करोडपती बन गये हैं और चर्च को एक वानिजिक केंदर में बदल दिया है इतना ही नहीं लेकिन बिश्पों के अधिकांश नेमन श्रेणी के मंतरी अभी एहमत सरकार के लिए जासूसी करने वाले बन गये जो की विधर्मी, प्रदर्शनकारी और इसलामिक सरकार हैं वे जूठे नभी के लिए अजगर के लिए पुराने नाग द्वारा भार गये उन्होंने उसकी पूजा की और निशान लिया मेरे लोग सच हमेशा सच होता है कहा जा रहा है हमें इस पश्ट रू विश्वास को नहीं जानते, आप देशद्रो ही हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं, चर्च का कोई चरवाहा नहीं है, उनमें से लगभग सभी स्वनियोजित हैं, वे धर्मत्यागी और विधर्मी बन गये हैं, इसलिए फैसला उन लोगों को शुद्ध करने के लिए आया है जो चर्च के अंदर बैठे हैं और तेवेदो विश्वास को नश्ट कर रहे हैं, मखिक रूप से वे एक धर्मनिष्ट विश्वासी होने का दावा करते हैं, लेकिन व्यवहार में वे अभिशिक्त, वे धर्मी, सुधारक, जासोस होते हैं, यदि कोई भी अपनी जीब का प्योग अपने प्रचार में करता है, तो वे उनका समर्थन कर सकता है, लेकिन भगवान के साथ यह कोई फर्क नहीं परता कि वे कौन हैं, वे शेतान के बचे हैं, और उनका फ्रेसला खुले में चलेगा, रूडिवादी तेवहेडो चर्चना केवल इस से प्रभावित हो सफेद दुनिया एक लंबे समय के लिए सत्य के इस घर पर चुना प्रचार कर दिया गया है, लेकिन जैसा कि अभी है यह खुला के रूप में कभी नहीं रहा, इसका मुख्य कारण यह है कि सच्चाई जो पिछले 15 वर्षों से सामने आ रही है, इसने उन्हें परीक्षा मे डाल दिया है, इसी लिए जो लोग छिप रहे थे, जो गुप तूप से चर्च पर हमला कर रहे थे, खुले और पर नश्ट होने लगे, इथियोपिया इज दलाइट ऑफ द वर्ल्ड शीर्षा के साथ आया संदेश हमने सत्य को जनता तक पहुँचाया है, सर्वशक्तिमान इश्वर अपने चरित्र से सत्य हैं, इसलिए वयकेवल सच्चाई को सही ठहराता है, जूठे शेतान है, भूत पूर्व सर्प हैं, जूठे भविश्यदवक्ता हैं, हम यह कैसे कह सकते हैं कि हम भगवान की पूजा कर रहे हैं यदि हम चुप चाप अपने चर्च के धर्म के कारण नश्ट कर दिया है, जो वे कर रहे हैं, एक संस्था जिसे संतों का संग या महबरे के दूसन कहा जाता था, जिससे कभी अच्छे और्थोडोक्स टिवाहेडों बच्चों द्वारा अच्छे उद्देशे के लिए स्थापित किया गया था, ने उस समय अच्छा का कर रहा है, उन्होंने अपने महबर के दूसन टेलिविजन प्रसारंट पर दो साक्षातकार में हमानों द्वारा किया, महमान उदेशक हैली मारियम जेडू और उपदेशक गिब्रमेदेने ने वो हैं, यद्यपी प्रोग्रामर और साक्षातकार करता ने अपना नाम नहीं केवल स्विकार बाइबिल और तथा कतित मन गणत संतों व्यार्थ कर रहे हैं, हम ध्यान में रखना चाहिए, तो हमने सुना है उन्हें खुले और पर बात करते हैं, प्रोटेस टेंतर हैं हम कितने संगों को साकार कर रहे हैं, चर्चों और रूडिवादी तू अहीदों च चर्च के नेताओं को हमारे चर्च को नश्ट करने और विधर्म में शासन करने के लिए बेच दिया गया है, हाला कि जो कम जो हैं वे खुद को विधर्मियों और इसलाम के गडबंधन के लिए बेच रहे हैं, वे अपने भीतर को कवर करने और दावा करने के लिए अपने लबादे और पगड़ी का उप्योग करते हैं किल लबादा और पगड़ी के हर पहनने वाला एक शिक्षित पुजारी है उदेशक हैलमरी अमजूदू की आलोचना फेस्बूक टेली ग्राम और यूट्यूब अपने समय के सबसे खर्च के पिता अलग से दूसरी और उनके अ बेकार है यह भी भूल गए कि वे जिस टीवी इलेक्ट्रोने के बारे में बात कर रहे थे यह उनके लिए सही है दूसरे के लिए यह एक जूट है वे अभिमानी है फिर उन्होंने पुनरुथान के बारे में बात की मैथ्यू चोबीस हमें बताता है कि भगवान का आगमन और संकेद तब होते हैं जब प्रभू अंतिम निर्ण के लिए आते हैं बता दें कि मास्टर मैथ्यू पचीस इसका एक बहुती स्पष्ट कथन है लेकिन उनके शब्दों का हमसे कोई लिना देना नहीं है हम जौन रहसे उद्घाटन में पृत्वी पर भगवान के पुनर रुथान का नेता है अब उपदेशक मुझे आपके बारे में सम्राट ट्रिवोजरस से मिलाने दीजिए यशाया अध्याय उन्चास पढ़िए ख्रमा करें आप एक नए नियम के शिक्षक हैं आप पुराने नियम को नहीं जानते हैं इसलिए मुझे नहीं लगता कि आप पूरी वादी तिवहेडों को जानते हैं जो पुराने नियम को नए नियम के साथ विलाय और सामन जस्से करने पर आधारित है यह आपके पाशन को सपष्ट करता है दूसरे शिक्षक गेब्रे मेधिने यूवो वे कुछ नई बात करते हैं उनके सभी भाशन केवल अपमान और आलोचना थे इन में से कोई भी परमेश्वर के वचन द्वारा समर्थित नहीं था वे कहते हैं कि इत्ययोप्याद दुनिया की रोशनी के संदेशों की आलोचना करते हैं वे आई बी वित्रित करते हैं वे कहते हैं कि संदूक में प्रवेश करें वे हमें एक अबराधी एक राक्षसी आत्मा मांते हैं, दिंदा हमारे वस्त्र हैं, हम शब्द को याद नहीं करते, हम विश्वास से जीते हैं, वे हमें कहा जानते हैं, उन्होंने हम से क्या संदेश पड़ा, वो नहीं जानते, कोई बात नहीं। इसके आलावा, उन्होंने कहा कि भविश्यवानी के तीन प्रकार है, एक जानकारी भविश्यवानी है, राक्षसों की दूसरी भविश्यवानी, तीसरी पवित्र आत्मा की भविश्यवानी है, किसी भी मामले में, उनके लिए यह अच्छा होगा कि हम पहले और दूसरे शब पवित्र आत्माव के माध्यम से प्रकट होता है, में सपने, सपने, और कई मायों में, ट्रिनेटी अपने बच्चों के लिए आध्यात्मिक माध्डर्शन प्रदान करता है, अध्यापक, आपका कर रहे हैं युवा, जैसा कि मैंने आप देख सकते हैं, आप तीस से अधिक न उन्होंने नया नियम बनाया, यह वेह सुसमचार था जो उन्होंने लिखा था कि आपको शिक्षा कहा जाएगा, आपने मती 24 का भी उले किया है, यह वही है जो कहता है, यरूशले में बैठो जब तक कि प्रभु आपको पवित्र आत्मा नहीं भेजता है, मैं अपने पित नीव, यह घोशना करना की यह एक सपने, दृश्टी में प्रकट होकर समय समय पर नयाय करने का तरीका समझाने का एक तरीका है, क्या आप नहीं जानते की वेह हमें यहां लाया है, वैसे भी, हमने एक आईडी दी, हमने किस उद्देशे से दिया, आईडी लेने वालों से पूछे, लेकिन यहां आपके लिए क्या करता है, यहां तक कि अगर आप इसे चाहते हैं, तो आप इसे प्राप्त नहीं करेंगे, आस्था का जहाज वर्जिन मैरी है, वफादार पुनरुथान के वधू है, यह सिर्फ शब पढ़ना नहीं है, यह विश्वास है कि हम भग सी हो, तुम पार नहीं करोगे, आग जो पहले आती है वे हुँ उन लोगों को साफ कर देगी जो रास्ते को अवरुद करते हैं, विनाशकारी चरवा है, आप बेहतर है कि आप जो नहीं जानते उसके बारे में बात करें, आप के बारे में पूरा यहिजकेल अध्यार चौन पढ़ें, क्योंकि आप निर्ण के लिए संग्रक्षित हैं, लेकिन हमने तुम्हारा मांस शैतान को दे दिया है, ताक कि तुम्हारी आत्मा बढ़ जाए, क्योंकि आपने इत्ययोपिया के पुनरुथान से इंकार किया था, और आप पूर्व संध्या पर नहीं पहुंचे इस सत्य को आप तक पहुचने दें, मौत आप से आगे निकल जाएगी, संक्षिप में यह समझना महत्वपूर्ण है कि हमारा चर्च गंभीर खत्रे में है, उसके सभी नौकर पितिस सतात्म कानून को तोड़ने और अब आप पॉलोस धमकाने वाले बेशप द्वारा लग प्रतिविद्यों में हिस्सा लेंगे, इसलिए हमारी सलाह है कि भगवान की कारेवाही के लिए धैर्यत पूर्वक प्रतिक्षा करें, इथियोपिया के चर्चों के रूप में दुनिया की रोश्नी भविशे में एकठा होती है, अधिक से अधिक, जिसने इनकी नंदा प्योग करना संभव है, सामानित और पर समय निकट है, भगवान का परिवार, हमारी सलाह है कि आप परिशान नहों, एक और बात हम सुझाते हैं कि चर्चलंबे समय से सरकारी नीती का निश्पादक रहा है, इसलिए हम कहते हैं कि आपको यह नहीं सुनना चाहिए कि क्या य सरकार के लिए दूसरी भाशा है, इन में से सबसे बड़ा उसका संप्रदायवाद और धर्मात्याग से उपजा था, चूंकि वे धर्म संग नामक एक समुह का सदस्य था, जो अब आप पॉलोस के समय से प्रचलित है, हमारे चर्च के नेताओं द्वारा निर्देशित एक संयुक्त, टेलिविजन प्रार्तना के अनुसार, कविद 19 के हालिया प्रकोप के बाद, उन्होंने विधर्मियों, कैथोलिकों और मुसल्मानों के साथ प्रार्तना के महीने भर के उबवास की घोशना की, इसलिए उन्होंने जानवर के प्रती अपनी निष्ठा की पुष् इसलिए शर्ट ही सह जाना चाहिए लेकिन वेँ एक और आस्तेक नहीं बच्चा है और उसे जिम्मेदारी चराता पूरा कर सकते हैं. जब तक वे हैसे विश्वास घात में गिर जाता है. भगवान के परिवार में हमसत्य में और आत्मा में, पूरे दिल में, पूरी आत्मा मे ट्रिनेटी में और वर्जिन मेरी में भरोसा करते हैं मैं आप से विश्वास की आँखों से देखने और धैरे और दिर्टा के साथ देखने का आग रह करता हूँ मेरे द्वारा बताये गए मूल अपरेशन होंगे और भगवान की इच्छा के अनुसार जल्द से जल्द लागू किये जाएंगे अप्रोच और रोपन या प्रत्यारोपन कौन उखाड़ देगा हाँ पूरी दुनिया में जैसा कि आपने परिचे में बताया है जो लोग पुराने नाग अजगर जूटे भविश्य द्वक्ता नेता और प्रित्फी के हर हिस्से के सभी लोगों की पूजा करते हैं और सुईकार करते हैं वे इस प्रित्फी से महान कुरोद और महान आग और प्लेग में बह जाएंगे कोई भी देश कितना भी शक्तिशाली कि ना हो कितना भी शक्तिशाली कि ना हो वे अपने अहंकार की आग से जुलस जाएगा वे देश जो महान होने का दावा करते हैं शैतान के मालिक जो कहते हैं कि उनके पास परमानों मिसाइल और जेट हैं बड़े रोश में की नतो पृत्वी और नहीं आकाश ने कभी इसे देखा है। वे भयंकर आग से भरेंगे और अपने नागरिकों के साथ बह जाएंगे। कौन बचा होगा? यह संदेश तीन, संदेश आठ और संदेश पांच के अनुसार किया जाएगा इतियोपिया के रू अश्मन भगवान के फैसले से बह गए और आग में फेंक दिये गए। वे सेवक जिन्हें परमेश्वर प्रेम करता है, चुमता है और स्वीकृत करता है किसे लगाया जाएगा? दैशा, उन सभी को जिन्हें भगवान प्यार करता है दुनिया भर में लगाया जाएंगे। प्रित्वी पर अधिकांश शेहर बने हैं, जैसा कि आप सभी जानते हैं सब्त के उलंगन में। वे एक तरह से या किसी अन्य में शेतान को प्रतिबिम्बित करने के लिए डिजाइन किये गए हैं, उन्हें पूरी तरह से मिटा दिया जाएगा। उनके स्थान पर वे उन पक्षों पर अंतरिम प्रशासन इतियोपियां दुनिया प्रकाश सरकार के तत्वावधान में गठित किया जाएगा। में एक संस्थाय, कैथोलिक, विधर्मी, इसलामबादी, चीनी और भारतिये की मूर्ती पूजा और अन्यादी, जो लंबे समय तक शैतान द्वारा प्रित्वी तक सीमित रहे हैं और मानव जाती को नरक में जला दिया है, में एक महान को दुवे अपने अन्यायों और उनके नौकरों के साथ प्रित्वी से दूर स्वीप किये जाएंगे जैसा की हम आज देख सकते हैं, स्वयुक्त राष्ट, यूरोपिय संग, अफ्रीकी संग, एशियाई संग, लेटन अमेरिकी संग और अरब लीग सभी गायब हो जाएंगे, एक अठा करना, निर्न लेना या ब पड़ता है, यह नहीं कहा जा सकता है, हर जगें, यह केवल एक दर्दनाक मौत होगी, अद्रिष्ट, अद्रिष्ट क्रोध उत्रेगा, इस समय, उनकी शान्ती के साथ कौन खड़ा होगा, कौन चल सकता है, हाँ, भगवान के चुने हुए लोग केवल उन व्यक्तियों और देशों को स्थानांतरित कर सकते हैं, जिन्हें इतियोपिया विश्व प्रकाश सरकार द्वारा माईयता दी गई है, जो भीक मांगते हैं और आत्मसमरपन करते हैं, वे सर्व शक्तिमान इलश्वर की अनुमती के अनुसार शान्ती से रहेंगे, ट्रिनिटी के कानून के अ अजारों सालों से धर्ती को नश्ट करने वाले शेतान के सभी सेवों का सफाया हो जाएगा, जो लोग कहते हैं कि इतियोपिया का कोई पुनरुथान नहीं है, उनकी मृत्यू की प्रक्रिया के साथ, वे देखेंगे कि इतियोपिया बड़ी महिमा में उठ रहा है, प्रित् के लिए सेकडों बार होगा, वे अपनी कबर में चले जाते हैं, उनकी मृत्यू में भगवान के लोगों की महिमा को देखते हुए जिस घटा का वर्णन मैंने अभी किया है, वे अब होगी, एक लंबे समय के लिए यह मजाक मत करो, इसके लिए कोई समय या स्थान नहीं है जैसे ही निन्ने और आदेश में कहा गया है कि संदेश जारी होते ही कारेवाही प्रभावी हो जाएगी, कुछ हैरान होते हैं जब कारेवाही शुरू होती है और उन्हें दूर कर दिया जाता है या जब आग उन्हें भस्म करने के लिए चलती है, उनमें से कुछ कहेंगे, क्या यह सच है हम कहां बच सकते हैं बेशक कई है इसका कोई मूले नहीं है जब उन्हें पिति सतात्मक दंड से धंडित फरकार लगाई जाती है तो वापस लोटने के लिए कौन मजबूर है फिर उन्हें अपनी बुद्धिमत्ता शेतान की समझ और उन मूर्तियों के बारे म बताएं जिन्हें बचाने के लिए आपने अध्भुत इमारतों में निवास किया है जिस प्रकार फिरॉन परमेश्वर के कुरोध से मारा गया था वे जिस मूर्ति की पूजा कर रहा था उसे गले लगा रहा था जिसने कहा मुझे बचाओ तुमने अपने कान धकिये जब अपने इतियोपिया का संदेश सुना तो दुनिया की रोशनी 15 साल तक बहती रही एक ऐसी पीड़ी जो फेसबुक, टेलीग्राम और यूट्यूब पर सुबह बिताती है अर्बो की गिंती वाली पीड़ी क्या कोई ऐसा समय है जब संदेश आपके सामने नहीं थे? क्या आप उन पर हंसे नहीं और उनका मजाक उनाया? वे सभी प्रमुख भाशाओं में उपलब्द हैं और आडियो प्रारूप में उपलब्द हैं उन्होंने आप से भीक मांगी है वे बिना थके चिलाए तो आज आपको न्याय होने पर कौन मचाएगा? आपको कोई नहीं बचा सकता क्यूंकि आप ट्रिनेटी की खिलाफ है इस महान क्रोध में महिलाएं जो पैंट पहनती हैं क्यूंकि आपको शनफरत कर रहे हैं तुम बच्चोगे नहीं प्रित्वी पर अभी भी प्रहार करने वाले स सनहार, धार्मिक युद, सीमा युद, ग्रिह युद और सविनेय वग्या सभी को पहले स्थान पर रखने का आदेश दिया गया था आज जिन बीमारियों को आप कविद 19 और एबला कहते हैं विशेश रूप से जिस बीमारी को आप कोडोना वाइरस कहते हैं प्लेग जिसे होगा, इसकी शक्ती वह शक्ती है जिसे प्रित्वी या आकाश ने पहले कभी नहीं देखा था, साथ बार साथ, उन्चास बार, तब आप एक बड़ा विनाश्क देखेंगे, पूरी दुनिया में, जब कोडोना आता है, तो आप अपने आपको एक घर में बंद कर लेते है अपने हाथों को सैनिटाइजर से धोते हैं, और अपने आपको सुरक्षित रखते हैं, यह आसान है, आपको कितना दुख हुआ, तुम उसे जानते हो, जैसा कि हम देख सकते हैं, बजाय अपने निर्माता को सदमे में लोटने के, कहते हुए मैंने आपके लिए वैक्सीन पहुचाई, मनिश्य के बजाय स्रिष्टि करता के पास लोट कर, आप अभी भी उसे एक तारणहार की तरहें बना रहे हैं, आपको लोगों को पस्चाताब करने और उनके निर्माता की ओर मुडने के लिए संगर्श करना पड़ता है, अपने पिछले काम के आनुसार, आम ने अपना दिल कठोर कर लिया, जब मिस्ल के सारे देश में उनके घर में मिर्त्यू का शासन था, फिर विय कहां जा सकता है, अहंकार और अवमानना के बारे में क्या, आलोशना का क्या, अभिमानी फिरौन मूसा के चरणों में गिर गया और कहा, खिपया जाओ आज भी तुम, ऐसा ही होगा, ध्यान दे, हम भगवान के लोग हैं, इथियोपिया द्धा वर्ल्ड लाइट फैमिलीज, हम चिंता या विचारों के बिना अपना स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं, क्योंकि हम आग से घिरे हैं, अब राहम की ट्रिनेटी हम पर भरोसा करते हैं, और वर रुथान के दूलहे को देखेंगे, जिसे परमेश्वर फ्यार करता है, बचाता है, और उसकी महिमा करता है, लेकिन आप उन तक नहीं पहुच सकते, बीच में, मौत ने आप सभी परशासन किया, ऐसा ही होगा, आज की पीड़ी, आपके लिए क्या अच्छा है? आपकी चा कौन मचाएगा? मैं आपको वेह सब कुछ बता रहा हूँ जो होगा, समय आ गया है, एक पीड़ी जो आपने नहीं सुनी, जैसा कि आज यह संदेश तयार किया जा रहा है, क्या हमने आपको अपने विभिन भयानों और शिक्षाओं के बारे में पहले से ही सलह नहीं दी है? क्या हमने आपको नहीं बताया? जब हम अपने बच्चों को, अपने शोताओं को सलहा देते हैं, आप अभिमानी व्यक्ति, अपने पिता, डीवियल, पुराने सर्प, जूठे नभी और हम पर विश्वास करने में विश्वास करते हैं. नेता से लेकर नेता तक, धार्मिक नेता से लेकर आस्तिक तक, क्या आप सभी हमसे नहीं? जब हम मृत्यू को आपको कवर करते हुए देखते हैं, तो अपनी आत्मा को बाहर निकालने की चिंता करते हैं, यह आपके काम का परिणाम है, आश्चरे से अधिक, यह जान लें की हम आपको नहीं समझते हैं, सिवा जीवन के लिए उप्योगी चीज़ें हैं वे बने रहेंगे, लेकिन आध्यात्मिक जीवन के लिए यह हानेकारक नहीं होना चाहिए, लेकिन आप पुनरुथान के लोगों के लिए अपने सभी संग्रहीत धन को पीछे छोड़ कर मर जाएंगे, सम्रान टिवोड्रोस कौन पिता ने इस राजा के बारे में क्या कहा? इसके आलावा, ऐसे लोग साहसपूरवक विरोध करते हैं कि ऐसा राजा नहीं आएगा, जिनकी शादी अकसर विधर्मियों से होती है. सबसे पहले, हम यशाया के उनचासवे अध्याय में सर्वशक्तिमान ईश्वर के शब्दों को देखेंगे और बाकी के विचार पर आएंगे. सर्वशक्तिमान ईश्वर के शब्द कहते हैं, सुनो, हे आईल, मेरे लिए, और सुना है, तुम लोग दूर से, यहवा ने मुझे गर्ब से बुलाया, मेरी मा के धनुष्ट से उन्होंने मेरे नाम का उल्लेख किया, और उसने मेरे मूब को तेज तलवा की तरह बनाया, अ मेरी महिमा होगी, तब मैंने कहा, मैंने व्यर्थ में काम किया है, मैंने अपनी ताकत शुनने के लिए खर्च की है, और व्यर्थ में, फिर भी निश्चत रूप से मेरा नर्ड यहुवा के साथ है, और मेरे भगवान के साथ मेरा काम है, और अब, यहुवा को कोस, जिसने म मुझे उसके सेवक होने के लिए गर्ब से बनाया था, याकूब को फिर से उसके पास ले आया, हाला कि इस्राइल रकठा नहीं हुआ, फिर भी मैं यहुवा की नजरों में गौरवशा ली रहूंगा, और मेरा परमेश्वर मेरी ताकत बनेगा, और उसने कहा, यह एक हलकी बा इस्राइल के उधारक, और उसके पवित्र व्यक्ति को, जिसे वेह तुझ जानता है, जिस परदेश ग्रिना करता है, शासकों के एक सेवक के लिए, राजा देखेगा और उठेगा, राज कुमारों को भी पूजा करनी चाहिए, क्यूंकि प्रभु यहुवा के कारण है, व मैं तुम्हें बचाऊंगा, और तुम लोगों की वाचा के लिए, पृत्वी की स्थापना के लिए, विरासत में देने का कारण बनूंगा, उजाड हैरितिजिज, कि तू कैदियों से कहे, आगे बढ़ो, अंधेरे में हैं, उन्हें अपने आपको दिखाओ, वे तरीकों स जर्नों से भीवे उनका मार्ग दर्शन करेगा, और मैं अपने सभी पहाडों को रास्ता बना दूंगा, और मेरे राजमार्ग उंचे किये जाएंगे, निहारना, ये दूर से आएंगे, और लो, ये उतर से और पस्चिम से, और ये सिनिम देश से हैं, गाओ, हे आकाश, औ और हे सिंगारों में तूट, हे पहाडों, क्यूंकि यहवा ने अपने लोगों को शांती दी है, और अपने पीड़तों पर दया करेगा, लेकिन सिये उनने कहा, यहवा ने मुझे छोड़ दिया, और मेरा प्रभू मुझे भूल गया, क्या एक महिला अपने चूसने वाले बच्चे को भूल सकती है, कि उसे अपने बेटे के बेटे पर दया नहीं करनी चाहिए, हाँ, वे भूल सकते हैं, फिर भी मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा, निहारना, मैं तुम्हें अपने हाथों की हतेलियों पर पकड़ लिया है, तुम्हारी धीवारे मेरे सामने तेरे बच्चे जल दबाजी करेंगे, तेरा सर्वनाश और वे जो तुझे बरबाद कर दिया है तुझसे आगे निकल जाएगा, अपनी आखों को गोल-गोल घुमाएं, और निहारें, ये सभी खुद को एक साथ इकट्था करते हैं, और आपके पास आते हैं, जैसा क्यू तुम उन सभी के साथ का भूशन के रूप में, और एक दो लहन के रूप में उन्हें तुम पर बांधो, तेरी बरबादी और तेरे उजार सानों, और तेरे विनाश की भूमी के लिए, यहां तक की निवासियों के कारण अब भी बहुत संकीन हो जाएगा, और वे जो आप को निगल गए थे, वे दूर होगा, जिन बच्चों ने तुम्हें पाला है, तुम दूसरे को खो देने के बाद फिर से अपने कानों में कहोगे, मेरे लिए यह जगह बहुती कठोर है, मुझे वे स्थान दो, जहां मैं निवास कर सकूँ, तब तुम मेरे हृदय में कहो, क भगवान भगवान, निहारना, मैं अपना हाथ अईये जातियों के लिए उठाऊंगा, और लोगों के लिए अपना मानक स्थापित करूंगा, और वे तेरे पुत्रों को अपनी बाहों में ले आएंगे, और तेरी बेटियों को अपने कंधों पर उठाएंगे, और राजा ताकतवर से लिया जाएगा या कानूनन बंदी को पहुँचाया जाएगा परन्तु इस प्रकार यह वहा को यहां तपकी पराक्रमी लोगों को भी बंदी बना लिया जाएगा और भयानक का शिकार पहुँचाया जाएगा क्यूंकि मैं उसके साथ तुम्हारा वाला याकूब का पराक्रमी हूं ये शाया अध्याय उन्चास का पूरा हिसा इथियोपिया के सम्राड टेवो जोस के बारे में है इथियोपिया के पुनरुथान के बारे में यह हमें उन लोगों के विचार के बारे में भी बताता है जिन्हें परमेश्वर द्वारा उनके म अलग भयानी, भूत पूर्व सर्प, जूठे पैगंबर के शिश्यों और दुनिया के अर्बों लोगों के धर्मतियागी से आपको शर्म आएगी। आपने जो कहा, मैंने कल अप्रोक्रपल पुस्तक का पालन नहीं किया, आपने कहा कि इतियोपिया का पुनरुथान नहीं आपको बताएं कि आपकी बुरी खबर क्या है, क्यूंकि आपको सर्व शक्तिमान इलिश्वर की सच्चाई को प्रकट करने का विश्वास नहीं है, आपकी एक डामक भाशा कहती है कि हम बाईबल के बाहर विश्वास नहीं करते हैं, क्यूंकि आप जूठे नभी के इसलिए मैंने आपको बाइबल से भविश्यवानी का एक्सपष्ट और अप्रतिम शब्द दिया है जिसे आप मानते हैं। जो पूरी प्रित्वी पर बिक्रे हुए थे शब्द कहते हैं। जब वह हमें अपनी इच्छा से प्रस्तुत करने और अपनी भूमी में रहने की अनुमती देता है तो उसमें हमारे सामने अंधेरा और प्रकाश निर्धारत किया है ताकि हम जहां चाहे वहां जा सकें। जब हम अच्छे विकल्प बनाते हैं तो हमें मार्क दर्शन करने के लिए एक अच्छी परी दी जाती है। यह हमें उस तरीके को सीखने में सक्षम करता है जिस तरह से परमेश्वर हमें चाहता है। गर्ब में था तब मैं तुम्हारे द्वारा जाना जाता था। इससे पहले कि मैं हड़ी और खून में मिलाया जाओ भगवान ने उसे एक विशेश उदेश्य के लिए गर्ब से बाहर बुलाया। इस प्रकार राजा दाउद के बनाय जाने से पहले परमेश्वर की पसंद बनी थी। इससे पहले कि सभी पैगंबर और प्रेरित अपनी मा के गर्ब में एक जुठ होते, उन्होंने उन्हें अपनी योजना के लिए चुना, उन्होंने अपने चुनने हुए को एक तेज तल्वा की तरह बनाया। उन्होंने अपने शब्दों से दुनिया को हिला दिया क्यूंकि परमेश्वर पवित्र आत्मा है जो अपने शरीर में अपनी जीव में काम करता है। इसने मुझे तब तक छुपाया जब तक की घंटा नहीं आ गया। वह मुझे पंद्रा साल से छिप पा रहा है। इसमें आपको परमेश्वर के कारे के तरीकों को जानने की आवशकता है। इश्वर स्पष्ट रूप से बोलता है कि उसने की से चुना है। वह कहता है आप मेरे सेवक हैं सर्व शक्तिमान इश्वर को उन सभी अच्छे लोगों के कारण सामानित किया जाता है जो उसने इस चुने हुए बरतन में किये हैं। मेरे लोग, जब मैं इस शब्द को कहता हूँ तो मैं वास्तव में आश्चरे चकित होता हूँ। मेरे दिल में था, यह वे शब्द है जो मैंने अपने दिमाग में व्यक्त किया था, मैंने व्यर्थ में काम किया है, मैंने अपनी ताकत शुनने के लिए खर्च की है, और व्यर्थ में फिर भी निश्चित रूप से मेरा फैसला यहुवा के साथ है, और मेरे भगवान के सा मेरा काम है जब मैंने इस सच्चाई को व्यक्त किया, तो मुझे लगा कि मैं इस शब्द का लेखक हूँ, इस संदेश में, मैं अपने जीवन और पीड़ा के बारे में बात नहीं करना चाहता हूँ, जो कोई जानना चाहता है, वे सर्व शक्तिमानीश्वर से पूछ सकता है, यदि आप जल्दी नहीं करते हैं, तो यह सब प्रकट हो जाएगा, आप इसे सुनेंगे क्योंकि प्रकाश से बाहर जाने से कुछ नहीं होगा, निजीप और पर, मैं यह नहीं सोचना चाहता कि मैं कहां से आया ही, जब मैं इसके बारे में सोचता हूँ, तो मुझे इतनी धबराहट होती है कि मैं इसे संभाल नहीं पाता, इसलिए मुझे इसे कूदना पड़ता है, मेरा प्रतिपल और निर्न अभी भी इश्वर के हाथ में है, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जूठे भविश्य वक्ता, पुराने सर्प के साथ लड़ाई, जिसने दुनिया पर शासन किया और दुनिया को प्रसंप करते हुए शासन किया, मेरे बच्पन में शुरू हुआ, अपनी आत्मा को महसूस किये बिना, शैतान को इतने तरीकों से मुझे नश्ट करने की कोशिश की गई, मैं अपनी इच्छा से पीड़त नहीं था, सब कुछ छोड़ दो, उसी शनक से मुझे संदेश भेजने की आग्या दी गई थी, प्रतेक संदेश के दोरान आपके लिए संदेशों तक पहुचना आसान नहीं था, इसकी भारी की मत चुकानी पड़ी है, जिसका वर्णन मैं आज नहीं करूंगा, शैतान की हमले की रणनीती कई है, हाला कि हम परमे शनसा चाहते हैं, यह मान्स की इच्छा है, लेकिन जो लोग सच्चाई को समझते हैं और परमेश्वर से प्यार करते हैं, उनके लिए इसका कोई मतलब नहीं है, इस संसा की बुराईयां जल्द ही दूर हो जाती हैं और स्वर्ग में अपने पूर्वजों के पास जाने पर उनकी सभी इच्छाएं शान्त हो जाती हैं, मैंने अपने जीवन में जो दुख और तकली फेंद देखी हैं, यह मुझे बहुत इस धरती पर रहने के लिए दूख खी कर दिया, अगर मैं रहूं तो भी मैं केवल परमेश्वर की इच्छा के लिए, उसकी माहिमा के लिए, उसके गौरवशाली नाम के लिए, और उसकी सेवा के लिए ऐसा कर सकता हूँ, आज मैं ट्रिनेटी का गुलाम हूँ, उसकी सेवा करने के लिए, उसकी इच्छा का पालन करने के लिए, और मेरी मा, वर्जिन मेरी की इच्छा करने के लिए, इसके आलावा, कुछ भी मेरी इच्छाओं को संतोष्ट नहीं करता है, मैं अपना रन पूरा करूंगा, जब मैंने अपने इश्वर की पूजा करने के लिए अन्य लोगों को बनाया, जब मैं देखता हूं कि इश्वर की इच्छा कब पूरी हुई है, और सर्वशक्तिमान इश्वर की प्रशंसा सभी लो मैं व्यर्थ हूं, सिर्फ कच्रा हूं, मैं आप सभी में से कम से कम हूं, लेकिन उसने दया से मुझे अपनी दया से ढग दिया, उसने मेरे शर्मनाक पापों को कवर किया है, उसने मेरे लिए एक महेंगी की मत चुकाई, फिर उसने मुझे एक ऐसी जगे पर रखने का फ्र नहीं हूँ वेह बोला नहीं मैंने अपनी मा वर्जिन मेरी से भी पूछा उसने नहीं कहा लेकिन क्यूंकि समय सभी को प्रकट करता है इसलिए बहुत ज्यादा बात करना बेहतर नहीं है चलिए अगले शब्द पर चलते हैं शब्द कहते हैं और अब प्रभू की मुझे गर् उसे करने के लिए फिर से याकूब लाने के लिए अपने सेवक होने की यहवानी है हाला कि इसराइल एकट्था नहीं किया जा फिर भी मैं प्रभू की आँखों में गौरवशाली होगा और मेरा भगवान मेरी ताकत होगा और उसने कहा यह एक हलकी बात है कि तू याकूब के गोत्रों को बढ़ाने के लिए मेरा सेवग बनो और इसराइल की रक्षा करने के लिए मुझे बचाओ मैं अये जातियों के लिए भी तुम्हें प्रकाश दूँगा कि तुम मेरी मुक्ती हो पृत्वी कांद इस प्रकार यहोवा इसराइल के उधार करता और उसके पवित् के लिए जो नहीं कहते हैं पता करें कि उसे क्यों बुलाया गया था जिसने उसे नियुक्त किया था आप सभी सुन रहे हैं जब हमारे प्रभु येश उनने उसे प्रोचाहित किया कि यह भगवान के लिए बहुत आसान है जो उसके लिए मुश्किल और घातक है यह राजा देखेगा और उठेंगे प्रधान भी पूजा करेंगे क्योंकि यहोवाव विश्वासे हो गया है और इस्राइल का पवित्र व्यत्ती है और वेह करेगा तुम्हें चुन्ने इसका नहितार्त है दुनिया भर में उन लोगों के लिए जो गुलाम शासकों के लिए ह इश्वर जिस सत्य को प्रकट करता है सभी राज्य जो वे आपको जड़का देते हैं उनके विनाश की प्रक्रिया के साथ सभी वे स्वेच्छा से या अनिच्छा से सम्राड़ते वो ज्रोस को नमन करेंगे यह वही है जो शब्द आपको बताता है लोगों का एक वाचा के अनिच्छा की दिए दे तुमको और मैं तुझे सुरक्षित हो जाएगी और करने के लिए शब्द इस प्रकार कहते हैं यहवा की वाणी एक सुइकारिय समय में मैं तुझे सुना है और मोकष की एक दिन में मैं तुझे मदद की है पृत्वी की स्थापना जिससे विरासत को विरासत में मिला, कि तू कैदियों से कहे, आगे बढ़ो, अंधेरे में हैं, उन्हें अपने आपको दिखाओ, इसका नहितार्त है, इश्वर ने उसे आश्वासन दिया कि उसने महान क्लेश के बीच अपने सेवा की रक्षा की, सुनी और उसकी रक्षा की, ध्यान दें, यह कहता है, प्रित्वी की स्थापना करने के लिए, उसने अपने सेवा को आग्या दी थी कि जो खो गया उसे खो दिया जाए, तब फिर से यह शब्द कहता है, कि तुम कैदियों से कहो, आगे बढ़ो, अंधेरे में हैं, उन्हें अपने आपको दिखाओ, राजा का पहला काम उन लोगों को बेनकाब करना और उन्हें किद करना था, जिन्हें जेल में डाल दिया गया था, सताया गया था, शेतान ने सताया था और उनके रूडिवादी तेवेदो विश्वास के लिए सताया था, भगवान फिर कहते हैं, तुम लोगों की वाचा के लिए द प्यास, न तो गर्मी और नहीं सूरज उन्हें उक्साएगा, क्यूंकि वे उन पर दया करता है, उनका नेत्रित्व करेगा, यहां तक कि पानी के जर्नों से भी वे उनका मार्ग दर्शन करेगा, और मैं अपने सभी पहाडों को रास्ता बनाऊंगा, इसका नहितार्थ है, व कोई भी पहाड से बड़ा नहीं है, सर्व शक्तिमान ईश्वर ने वादा किया है कि वे इसे हटा देगा और अपना रास्ता बना लेगा, आज की परवतिय सरकारों के शक्तियों के जूटे विश्वास को मिटा दिया जाएगा, यह सच है शब्द कहता है, और मेरे राजमा सर्ग उंचे किये जाएंगे इसका नहीं हितार्त है, सभी भगवान के धर्मी नर्ने, उन सभी के लिए जिन्हें उस समय उनके पुनरुथान के लिए बुलाया गया था, सभी मांग शान्ती, आशिरवाद, प्रेम, आनंद की ओर ले जाते हैं, भगवान की पूजा पूरे से, और ये सिनिम देश से हैं, गाव, हे आकाश, और हर्शितो, हे पृत्वी, और हे सिंगारों में टूट जाओ, हे पहाड़ों, क्यूंकि यहुआ ने अपने लोगों को दिलासा दिया है, और अपने पीड़तों पर दया करेगा इसका नहितार्त है, आने वाले दिनों में पुनरुथान में, वे पृत्वी के सभी हिस्सों से आराम के लिए इतियोप्या आएंगे, इश्वर उन सभी को सुकून देता है जो इश्वर के कोप से बज़ जाते हैं, क्यूंकि उसने अपने लोगों के लिए दया की है, आकाश और पृत्वी, और राजे हैं, परमेश अपने चूसने वाले बच्चे को भूल सकती है, कि उसे अपने बेटे के बेटे पर दया नहीं करनी चाहिए? हां, वे भूल सकते हैं, फिर भी मैं तुम्हें नहीं भूलूंगा, निहारना, मैं तुम्हें अपने हाथों की हतेलियों पर पकड़ लिया है, तुम्हारी से इसराइल कहा जाता है आने वाले पुनरुथान में जैसा कि संदेश तीन में वर्णित है उसे इथियोपिया विश्व प्रकाश सरकार के तहट सुवशासन का अधिकार दिया गया है उसके लोगों को पकड़ कर जो उसके प्रकोप से बच गए हैं एक छोटी इथियोपिया आई बहन के रूप में वे इथियोपिया के रूडिवादी तिवाहे दो आध्यात्मिक प्रशासन के आध्यात्मिक नेत्रित्व से दिलासा देती है परमेश्वर ने भविश्यद वक्ताओं प्रेरितों और उनके जीवन के बारे में जो उन्होंने उनके लिए अदा किये लेकिन जब सर्व शक्तिमानीश्वर ने अंतिन समय में दुनिया का दोरा किया तो उन्हें अपने लोगों पर तरस आया उन्होंने अबराहम, इसाक, याकूब के शुरुवाती दिनों को याद किया जो मूसा, एलिया और डेविड के संस्थापत पिता थे इस तरह इज्र तुम उन सभी के साथ का भूशन के रूप में और एक दुलहन के रूप में उन्हें तुम पर बांधो, तेरी बर्बादी और तेरे उजार सानों और तेरे विनाश की भूमी के लिए यहां तक की निवासियों के कारण अब भी बहुत संकीन हो जाएगा, और वे जो आपको निगल गए थे, वे दूर होगा, जिन बच्चों ने तुम्हें पाला है, तुम दूसरे को खो देने के बाद फिर से अपने कानों में कहोगे, मेरे लिए यह जगह बहुत ही कठोर है, मुझे वे स्थान दो, जहां मैं निवास कर सकूँ, तब तु मेरे मन में कहेगा, कि केला रह गया था, ये, वे कहां थे? इसका नहितार्त है, इश्वर अपने वर्चन के प्रतीद्र और विश्वास रखता है, जब इत्ययोपिया को भगवान द्वारा याद किया जाता है, इसकी संपूर्णता में मरमत की जाती है, जब सर्वशक्तिमान इश्वर द्वारा इत्ययोपिया को याद किया जाता है, तो वे खोए हुए सब ही चीजों को बहाल करेगा, सब ही निराश की उसे सताया गया है, सब वी रानी फ़लेगी, फूलेगी, इत्ययोपिया पूरे प्रित्वी का आराम होगा, इस प्रकार, जितना उसकी भूमे भरी हुई है, वे भूशन के समान होंगे शब्द कहता है, इस प्रकार भगवान भगवान, निहारना, मैं अईये जातियों के लिए अपना हाथ उठाऊंगा, और लोगों को मेरा मानक स्थापित करेगा, और वे तुम्हारे बेटों को अपनी बाहों मिलाएंगे, और तुम्हारी बेटियां इसका नहितार्थ है, जब भगवान कहते हैं, मैं राष्ट्रों के सामने अपना हाथ उठाऊंगा, मैं अपने लोगों की खिलाफ अपना उद्धीशे निर्धारित करूंगा, अच्छी अवधी में, मरमत की अवधी के दोरान, यह इंगित करता है कि अईये जातियों को सत इथियोपिया शब्द कहता है, क्यूंकि उन्हें शर्म नहीं आएगी कि मेरी प्रतीक्षा करो इसका नहितार्थ है, जो मेरी प्रतीक्षा करते हैं उन्हें शर्म नहीं आएगी, क्या आप वास्तव में इस शब्द के नहितार्थ को समझते हैं? हाँ, मेरा मानना है कि पिता और माता उन्हें अपने बच्चों के लिए यह सच्चाई विराचत में मिली और उन्होंने आशा के साथ उसका अभिवादन किया और स्वर्ग चले गए देवता के परिवार वर्जुन मेरी के बचे महान भविश्य वक्ता यशाया हमारे प्रभू के जन्म से पहले रह इस वाचा को अपनी भविश्य वाणी पुस्तक में दर्ज किया था जब समय आया भगवान ने अपने वच्चन और रहसे को प्रकट किया के त्ययूपिया वादा का देश है इस सच्चाई को मानने और समझने वाले बहुत कम लोगों को निराशा नहीं थी वे विश्वास यह आशा है कि आज मैं आपको बता रहा हूँ आप इस तक पहुँच चुके हैं जो लोग इश्वर पर अविश्वास और तिरसकार करते हैं जो कहते हैं कि इश्वर नियाय नहीं कर सकता और बचा नहीं सकता वे उससे देख लेंगे जब वे अपने धर्मी फैसले के साथ उन्हें बह गया इसलिए उन्होंने इस शब्द का मजाक उड़ाया उन्होंने सच्चाई को जूट में बदल दिया है वे जूटे विश्वासों में विश्वास करते थे उन्होंने उन लोगों को नश्ट कर दिया है जो वास्तव में खड़े हैं वे शेतान और अजगर औ के संदेश का साहस पूर्वक विरोध किया है, जिससे उसने इत्ययोपिया की आशा व्यक्त की है, आज ये शाया है उन्चास का पूरा अध्या है, जैसा की उपर वर्णित है, आप इसे कैसे नकार सकते हैं, क्यूंकि आप हमेशा जूठे शेतान के बच्चे होते हैं, और आपको आश्वस्त करना चाहता हूँ कि एक बात, कोई समय नहीं है, सब धत्म हो गया, तुम देरी से आये हो, अब आपके सामने सब कुछ लोड हो गया है, कोई प्रवेश नहीं है, कोई छिपने के जगह नहीं है, सब धत्म हो गया, शब्द कहते हैं, शिकार पराक्रमी से पहुँचाया जाएगा, क्यूंकि मैं उसके साथ तुम्हारा मुकाबला करूंगा, और मैं तुम्हारे बच्चों को बचाऊंगा, और मैं उन्हें खिलाऊंगा कि तुम अपने शरीर से उन पर अत्याचार करो, और वे अपने स्वय हम के रक्त से, जैसे कि मीठी शराब के साथ नशे में होंगे, और सभी मांस जानते होंगे कि मैं तेरा उद्धार करता और तेरा छुडाने वाला याकूब का पराक्रमी हूं, इसका नहीं हितार्त हैं, क्यूंकि दुनिया आजगर्व से भरी हुई है, वे सुनती नहीं है, यहां तक कि अगर दूसरे जो हम से बे अश्वदेश, एक अफ्रीकी देश की कल्पना नहीं कर सकते जो कहता है कि मैं यूरोप के खिलाफ लड़ूंगा और सभी माहाशक्तियों के खिलाफ लड़ूंगा, लेकिन यह सपष्ट है कि इस सच्चाई को सभी आधुनिक लोग मानते हैं, आश्चरयचा कित रहें, यह सच्चाई उलट जाएगी, यह कैसे हो सकता? हाँ, यह कर सकते हैं, उन लोगों के लिए जो यह नहीं कह सकते, क्योंकि यह भगवान के साथ संभव है, गौर कीजिए, पर अक्रमी लोगों को बंदी बना लिया जाएगा, वे माहाशक्तियों के हाथ से मुक्त हो जाएंगे, कैदियों जिसे कर रहे हैं इमद्वारा प्रीसंद इस उम्र के ताना शाह बच जाएंगे, यह सच है, मेरे लोगों, ध्यान दो, आप कारेवाही में आपके सामने सच्चाई देखेंगे, दिन के सभी नेटा, जो परमेश्वर के वचन का मजाक उड़ा रहे हैं, आग से भ ही करते हैं, भगवान के प्रिय इत्ययोपिया के सामने, आप धूल जाएंगे, आप तेरस्क्रित और अपमानेत होंगे, आप जो कुछ भी भरोसा करते हैं, वह सब कुछ जो आपके गौरव का स्रोत है, तुरंत आपके सामने धुएं की तरह होगा, क्यूंकि आप इत्ययो भगवान के साथ एक संघर्ष है, फैसले का शब्द, जो आपके दुख की गंभीरता का वर्णन करता है, आपके मान्स को खाएगा और आपके खून को शराब की तरह पीएगा, इस तरह से सभी मान्स इसे देखेंगे, आप जानते हैं कि इत्ययोपिया की दवा इश्वर सर सर्वशक्तिमान है, मेरे लोग, यशाया की भविश्यवानी समराट्टिवोड्स के बारे में बहुत सपष्ट करती है कि इत्ययोपिया का पुनरुथान कैसा दिखेगा, और यह कैसे होगा, और यह प्रदशन करने के लिए आपके दरवाजें पर खड़ा है, इस संदेश क जब यवा और वृद्ध टेलिविजन के आदी थे, वर्तमान मुद्दों में से एक सोशल मीडिया, वाय ओ यूटूब देश फेस्बूक आदी, एक ही समय में, समराट्टिवोड्स के प्रस्थान और आग्मन का मुद्दा एक प्रमुख मुद्दा था, कुछ मौजूदा स्थिती और वैश्विक उथल पुथल को देखते हुए एथियोपियाई पुनर उथान के विरोधी हैं, कुछ लोग भविश्यवानी के शब्द के खिलाव जाते हैं और दिन के शास्कों को खुश करने की कोशिश करते हैं, कुछ वाय ओ यूटूब पर भी कुछ नया दे विश्यवानी की विभिन पुस्तकों का हवाला देते हुए ऐसे कई प्रिष्ट हैं जो उनके मूल देश, उनके गंतव्य, उनके जनमस्थान के बारे में बात करते हैं, जैसा कि उन्होंने कहा, कई किताब फिक्रे आईजस का उलेख करते हैं, जो इंगलेंड में पाय जात हैं, वे लोगों को भ्रमित करते हैं, उनकी व्याख्या करते हैं जैसा वे चाहते हैं, क्योंकि बात आधुनिक आदभिनी के भोजन की है, वे जूट को सुनता है, कुछ सच्चाईों के साथ मिशृत होता है, और सब कुछ चुने विना सुनता है, इस प्रकार वे उल्जन म आधुनिक शासकों और सरकारों को प्रेरित करें, साथ ही साथ शैतान के जूठे भविश्य द्वक्ता के विश्वासों को भी बढ़ावा दें, वे इस सच्चाई को विक्रित करने, इसे अतिरवन्जित करने और इसे घलत तरीके से प्रस्तुत करने का प्रयास करते हैं, आश इस सच्च्च्च करने के लिए लड़ाई लड़ी हैं, इसलिए वे अभी भी लड़ रहे हैं, उनके लिए आसमान में कोई जगह नहीं है, उन्हें पराजित किया जाता है और उन्हें लपेट कर जमीन पर फिए जाता है, आज उनका पार्थ्रिव किला डहने वाला है, पर परमेश्वर को उसके वफादार सेवकों द्वारा भूमी में महिमा दी जाएगी। यहां हम उसे एक भयंकर युद्ध में लगे हुए देखते हैं क्यूंकि यह सत्य निगल जाने वाला है। यह होना चाहिए। लेकिन वे नहीं चाहते कि ऐसा हो। क्यूंकि यह उनके अस्त यह सच्चाई उस धर्ती को रोशन करेगी जो अंधेरे में थी। पृत्वी पर और स्वर्ग में उसके याया पूंड निर्ण में सभी सृष्टी के प्रभू की महिमा होनी चाहिए। भगवान के लिए एक धर्मी याया धीश है। इसलिए जब समराट तेवोड रिसका अ इच्चा को पूरा करने के लिए आया था जिसने उसे बनाया था। भगवान के शांदार नाम के लिए पृत्वी पर सभी चीज़ों पर पहरा देने के लिए। इसलिए यदि वे इसे नश्ट करना चाहते हैं तो यह उनके लिए होना चाहिए। वैसे भी उनका संगर्ष आसान नहीं है, शेतान ज्यान दूर नहीं हुआ है, यह स्पष्ट है कि उसने इसे नश्ट करने के लिए कई योजनाओं को तैयार किया, इसलिए राजगता पर आश्चेरे न करें, जब ईश्वर की सच्चाई का पता चलता है, तो अंधेरे के सभी बलों का कोई स्थान नही है और नहीं कोई अंत है, और दुश्मन बहुत परिशान है, मेरे लोग, अंधेरे में एक व्यक्ति को क्या पता है अगर अन्य लोग उस पर क्या चाहते हैं, वह कुछ नहीं जानता, वे जो चाहते हैं, करते हैं, यह सच है, जैसा कि आप आज देख सकते हैं, शेतान ने द शेतान की योजना के अनुसार दो भागों में विभाजत होकर एक दूसरे से लड़ रही है, क्योंकि वे उसकी इच्छा के अधीन है, वे उसकी आग्याओं का पालन करते हैं, सभी सरकारों की इच्छा है कि में लोग तंतर, शेतान के नयाय, में बेहतर शान्ती और धिलाओं, ऐसा करने के लिए आपका तरीका बेहतर है, नहीं, यह एक बेहतर है, क्योंकि वे शेतान द्वारा इस तरह से आयोजित किये जाते हैं, वे हजारों सालों से एक दूसरे से लड़कर यहां तक पहुंचे हैं, शेतान के सपनों का जीवन तब सजाया जाता है जब उसने प्रकाश की दुनिया में प्रवेश किया है, अगर वह भगवान की इच्छा को समझ गया, अगर वह जानता है कि वेह इसमें रहकर क्या वासिल करेगा, तो वेह वास्तव में खुश है कि वेह भविश्य के प्रकाश में पहुंच जाएगा, और वेह शांत हो जाएग वेह राजे का उत्तरादिकारी होगा और आने वाले प्रित्वी और दुनिया के आशिरवाद के लिए यह जानने के बाद शेतान ने इसे रोकने के लिए कड़ा संघर्ष किया है यह भी वेह अब कर रहा है विद्रो प्रचंड है आज मानव जाती पत्ती की तरह मर रही है ड मुखमरी और युद्ध से कितने मरें उनके बीच से कितने मारे गए उनकी कितनी तिवेडो माहियताओं को कुछल दिया गया था क्या आप इसे सपष्ट रूप से नहीं देख रहे हैं क्या आप नहीं देख सकते हैं कि पुराने साम अजगर जूठे नभी के शासन वाले ए अच्छा ज्यान पसंद है उसका मुखमक्षन उसका दिल चाकू ऐसा नेता शेतान है जो हमें नश्ट करने के लिए चाहता है हमारे लिए लगाया गया है उनकी जाती के कारण कितने गरीब इतियोपियाई मारे गए ते वहधों की कितनी माहियताओं नश्ट होगी हमारे कि अरचों को नश्ट और जला दिया गया था कितने को सताया गया कितने एक अरब खिलोना बन गए हमारे देश को नश्ट करने के लिए कितने प्रयास किये गये हैं क्यों इतियोपिया सभी विनाश का केंदर बन गया है यह सपष्ट और असंदिग्द है पुराने नाग इथियोप्या को इश्वर से प्यार और पसंद है। जीवन भर उसने अपने भगवान को सम्वान दिया है। एक ऐसे लोग जो पूरे मनवयुक से पूजा करते हैं, यह अब भी है। यह सत्य, यह प्रकाश, उसने शेतान को उसकी मौत की सजादी। इथियोप्या एक ऐसी भूमी है जहां ट्रिनेटी की महिमा का पता चलता है और उसकी प्रशंसा की जाती है। हमारा उससे क्या मतलब है? हाँ, त्रिगुनात्म की श्वर, समस्ट स्रिष्टी का निर्माता, सभी वस्तूओं का निर्माता, द्रिशे और अद्रिशे का निर्म प्रित्वी और स्वर्ग का निर्माता, प्रभु जो हमसे प्यार करता था और हमें अपनी छवर में बनाता था, स्वर्ग में सारी स्रिष्टी उसकी लगातार प्रशंसा करती है, दिन और रात, दोनों समय प्रित्वी को उसकी प्रशंसा करनी चाहिए, जब सभी प्राणी उपर उसकी प्रशंसा करते हैं, तो केवल मनिश्य ने विद्रोट किया है, वह है, क्यूंकि शेतान, जिसने स्वर्ग में अपनी महिमा डाली, प्रित्वी पर गिर गया, इस विद्रोही दुश्मन को नकारने और निंदा करने के बढ़ाये, उसने निर्माता को अस्वीकार क की तरहें, प्रबल और चमकता है, वेह दुनिया जिसमें अबराहम की त्रिमूर्ती, हमारी वर्जिनमा, हमारे पवित्र पिता, हमारी माताएं, शहीदों की प्रशंसा की जाएगी, परमेश्वर पवित्र आत्मा इसका मार गलर्शक होगा, कभी न खत्म होने वाली धारा क की तरहें, सर्वशक्तिमा इश्वर के नाम की दिन रात प्रशंसा की जाती है, ट्रिनिटी की महमा प्रित्वी को भी कवर करेगी, उसके सभी सेवक, जिन से वाप्यार करता था, को सफेद वस्तर पहना आया जाएगा, और उसके साथ उसका महमा मंडन किया जाएगा, यह हो करता यह शू की मा, रानी, और प्रित्फी की रानी, यह भी भगवान ने अपने प्रिय एथियोपिया को विराचत की अभिव्यक्ति के रूप में दिया है, एथियोपिया भी बेह भूमी है जहां वर्जिन मेरी की महिमा का पता चलता है और उसकी प्रशंसा की जाती है, यह स जानती थी, यह विजी पीडी तेवहेडो की देशभक्त भी है, और वे उसे मेरी मा कहती है, वे अपनी गर्मा से अच्छी तरह वाकिफ है, उप्रोक्त कथन हमें यह आश्वासन देता है, इथियोपिया दुनिया की रोशनी है, हाँ हो है, पूरी दुनिया ने उसका तिर बहाया, वे विश्वास जो सर्व शक्तिमान ईश्वर को प्यार और समान देता है, आप तेवेदो से नफरत करते थे और उसके खिलाफ लड़ते थे, भले ही हमारा दुश्मन, शैतान, पूरी दुनिया को नियंतृत करता है, आप इतियोपिया को नश्ट करने में सक्षम नहीं हो सकते, इसलिए वह उस चौड़त के पास खड़ी थी, जिसे तुमने जलाया था, अपने भगवान पर भरोसा किया था, और इस समय सभी पर विजी थी, पूरी दुनिया को क्यद होने के लिए दिया गया है, मेरी समझ में 15 साल हो गए हैं जब सर्व शक्तिमान ईश् के लिए इतियोपिया को चुना, इसलिए हम हमेशा अपने सभी कारियों में इस सच्चाई को जानते हैं, इतियोपिया दुनिया के शासक है, हाँ वो है, विजेता इतियोपिया रूडिवादी तु अहिदों चर्च है, मेरे लोगों, भगवान ने एक अतिति के रूप में रहने के लिए इस धर्ती को बनाया, इतियोपिया में रहते थे, भगवान के अध्यादेशों और कानूनों पर भरोसा करते हुए, वे अमृत्यू के साय में गुजरा, इस वजए से, वे सर्व शक्तिमान इश्वर द्वारा प्यार, समानित, पुरस्कृत हुआ, तो, पू जाएगी, होने के कारण, शेतान घबरा गया, क्युंकि उसने पुष्टी की, कि यह सच्चाई सच है, यह आवश्रक है, यह किया जाएगा, क्यूंकि यह हीश्वर का सकते है, इसलिए, यह होना चाहिए कि, शेतान और उसकी वे भिचारनी अपनी कबर में डाएंगे, और परमेश्वर के लोग पुनरुथान की दुनिया में विजी होंगे, इससे बचने के लिए, शेटान, वेहर विश्वास जो उसने धर्मात्याग में बनाया है, हेरिटिक्स, कैथोलिक, मुसलिम, विद्ध्वान, एशियाई पी एजन्स, आदी, इसने उन सभी को असुईकार क करने के लिए मनाया, और कई अन्यत तरीकों का इस्तिमाल किया, धर्ती पर ऐसा कोई नहीं है, जो अपनी आत्मा को अपने भूजन के लिए, शेटान के लिए नहीं वेचता है, दुनिया का ज्यादतर हिस्सां भिक चुका है, उसने शेटान की बात मानी क्यूंकि उसका जी और वे अपनी जगेह पर बैट गए, वे उसकी आग्या की प्रतीक्षा कर रहे हैं, जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारे उधार करता यही शुने प्रेड़ितों से कहा, जब तक आप शक्ती प्राप्त नहीं करते, तब तक आपको यरूशलेम नहीं छोड़ना चाहिए, आपको पवित्र आत्मा, दिलासा देने वाले को भिजूंगा, आप सभी को पता होना चाहिए कि परमेश्वर के अभिशिक और ठैराया सेवक अभी भी इस आग्या का इंतजार कर रहे हैं, आपको पता होना चाहिए कि समराड टेवो जोस के अधीन 49 राजा हैं, आपको पत पता के नेतरित्व में होंगे, उन्हें तैयार किया जाता है और उनके स्थान पर बैठाया जाता है, जब तक कि उन्हें शांदार पुजारी प्राप्त नहीं हुआ और उन्हें प्रेडितों के रूप में शक्ति प्राप्त हुई, दुनिया को पता होना चाहिए, जो पु किस्मत वाले हो इसलिए धैरे रखें शेतान की लगातार घपशप सुनते ही गुम रहे ना हो और आपको दिये गए अवसर को बरबाद न करें गिरा हुआ पानी एक अत्र नहीं किया जा सकता है तो फिर मैं आपको सावधान रहने की सलहा देता हूँ पुनरुथान की ओर बढ़ने के बाद प्रिथवी ठीक हो जाएगा हमारे शहीद पिता और माता अपने बच्चों के माध्यम से शासन करेंगे जबकि वे स्वर्ग में हैं वे सभी कारवाही देखते हैं वे अपने परमेश्वर याई याई के नयाय में आनंदित होंगे और वे उसकी प्रशंसा करते हैं सर्व शक्तिमान ईश्वर सामानित किया जाएगा वे राज्य करेगा और उसके सेवों उसे उढ़ाना होगा वे इसे अपने दिल और दिमाग में लेकर चलते हैं परमेश्वर उनका मार्क दर्शन करता है क्योंकि पवित्र आत्मा उनके दिलो उसकी पूजा की जाएगी, उसे समानत किया जाएगा, वर्जिन मैरी, अवित्र आरकाहेल्स, अवित्र शहीदों, महान पिता की माताओं की हमेशा प्रशंसा की जाएगी, मेरे लोग, यह सच्चाई आ गई है, तो शेतान कहा जाता है, जब वह इस गुरी खबर को सुनता है, तो वह कहा जा रहा है, इश्वर के परिवार, मेरे लोग, जो आप किवाचा के साथ द्रिड़ता से खड़े थे, समरान टेवो जोस की पहचान के बारे में कई सवाल उठाए गए थे, कई लेकों द्वारा इतिहास को विकृत किया जा रहा है, यह दुश्मन, शेतान के नहीं कह सकता कि समराड टिवो जोस यहां है, जब तक कि हमारे भाईयों में से एक टेक लिक इडन जो उसके बारे में नहीं कहता, टेक लिक इडन ने कहा, उन्होंने एकिस नवंबर को अकसुन सीय उन मरियम चर्च में सीय उन मरियम की छुटी के लिए व्यक्त गत ते वो जो उसको देखा, 2003 में इतियोपिया के कैलेंडर, हाँ, वह एक मात्र व्यक्ति है जिसने मुझे देखा, कई लोग उनकी इमानदारी या जिग्यासा के कारण उनके बारे में अतिरंजित होकर बोलते हैं, इंसानों के आलावा, वे भी हैं जुन्होंने उसे स्वरगद की तरह बनाया, मेरे लोगों मूसा, एलिया, डेविड और अन्यमानव थे, लेकिन परमेश्वर ने उनके जीवन में शासन किया, आप सभी जानते हैं कि उसने उनके साथ क्या किया, आज का यह हर्त अभी भी है कि जिन लोगों को भगवान प्यार करते हैं और उनकी पारित होते हैं, उन्होंने अपनी आध्यात्मिक शक्ती से दुश्मन का मुकाबला किया, उन्होंने हमारे लिए अपने संघर्ष की अपनी चाप छोड़ी है, आज यह उम्र क्या दिखती है? हाँ, प्रित्वी पिछले कुछ वर्षों में बहुत बदल गई है, वह अपन प्रित्वी संकोचित हो गई, इसलिए उसने अंतरिक्ष भ्रमान की खोल की, ज्यान और ज्यान का सुरोत जो उसने इस अत्यविधी के लिए उप्योग किया था, वहीश्वर था, जिसने पहले ही मानव जाती को दिया था, मनिश्य ने जो अच्छे काम किये हैं, उनके पूजा की, उसने उसे जिड़ दिया और उसे सलहा दी, जब सर्व शक्तिमान इश्वर शुरू से ही कानून देता है, तो उसने यह कहते हुए मानव को चैता होनी दी, देश मुझे मत भूलना, और मूर्तियों के पास मत जाओ, मैं इरश्या करने वाला इश्वर हूँ, मै उसे प्यार करते हैं और उसकी आग्या मानते हैं, उन वफादार सेवकों को सर्व शक्तिमान परमेश्वर ने विभिन युगों में चुना है, उसने पस्चाताब करने के लिए बुलाया, लेकिन जैसा कि आप देख सकते हैं, किसी ने भी नहीं सुना, माना वभिमान धर्म अत्याग से अधिक हो गया, अपने ग्यान, अपनी संपती, अपनी तक्नीकी उपलब्धियों, अपने आधुनिक उकरणों, अपने घर, अपने कम्प्यूटर, अपने कार, अपने शरीर के लिए निर्मित सुक सुविधाओं के कारण, वे आकाश, जेट, जहाज, बंदू में लटकाए गए उपग्रा टैंक, हवाई जहाज, क्योंकि यह सब दुनिया को एक गाव बना देता है, उसने बस इतना कहा, कोई ईश्वर नहीं है, मैं उसे नहीं जानता प्रित्फी बरबाद हो गई है, उन्होंने ऐसी कारे वाही की, जो मानवता नहीं है, भगवान की इंसानों की जगे लेली, भगवान को भुला दिया गया है, इसके बजाएं, अंधेरे के शासक, शैतान, ने पुरुषों के दिलों और दिमागों में शासन किया, इश्वर तिरस्कृत, अस्विकार और घ्रना का पात्र बन गया, जो भगवान का नाम लेता है, वेह जो यह सब देखता है, सभी जानते होंगे कि उसकी दिविता अगनी, एरश्या है और यह की पृत्वी और स्वर्ग उसके लिए बेकार है, इसकी पुष्टी होनी चाहिए, और आज निर्ण को कारेवाही में बदल दिया जा रहा है, इससे पहले कि दुनिया इस तर पर पह सत्य के साक्षी के रूप में जिये और गुजरे हैं, वे अभी भी इसके साक्षी रहे हैं, सत्य का मार्ग, धारमिक्ता का मार्ग बहुत संकीन है, सर्व शक्तिमान ईश्वर ने कहा, इस संकीन तरीके से पाने के लिए संगर्श करो, चौड़ी सडग बहुत चौड़ी है, एक महान भीड उसका पीछा करेगी, वे है अंदकार का शैतान का रास्ता, क्या ऐसा नहीं हुआ? हाँ, यह मेरे लोगों ने किया, इसलिए आज कब भर गया है और दुश्मन कशिवेर उथल पुथल में है, पृत्वी परिशान है, और कोई शान्ती नहीं है, रोगा और यु ये स्थिती को स्पष्ट कर दिया है, जो अपने विश्वास के माध्यम से दुनिया भर में समराड टेवो जोस और इथियोपिया की जीत की घोशना करता है, संदेशों ने दुनिया से पस्चाताब करने, इथियोपिया में प्रभोद विश्व सरकार को आत्मसमरपन करने और निर्माता सिक्षमा मांगने का आग रह किया, किसी ने नहीं सुना, वह जारी है और इसके गौरव को आगे बढ़ाया है, तो क्या करना है? क्यूंकि चीजों की शुरुआत और अंत है, आज हमें अंत की शुरुआत की व्याख्या करनी होगी, आज तक शैतान ने सभी म अनुष्यों के लिए भगवान को अस्वीकार ये करने के लिए और इसे मिठक के रूप में अस्वीकार करने के लिए अच्छे को विक्रित करने की पूरी कोशिश की है, उन्होंने वास्तव में इसे सफलता पूर्वक किया, मनुष्य की ताकत और कमजोरी उसका मांध है, वह उस इच्छा को संतुष्ट करने के लिए कुछ भी करने की कोशिश करता है, इस कमजोरी का उप्योग करते हुए, शैतान उसे अंधेरे में ले जाने और भगवान की कानून और विवस्था को तोड़ने में सक्षन था, लंबे समय तक प्रचार कथा, अवास्तविक जूठे इतिहास को सत्य के रूप में प्रचारित किया गया, ज्यान के मुखोटे में लिपटे आदम के अधिकान श्वान शज, सचाई जाने बिना उनकी कबर पर चले गए, शत्रों का संगर्ष वे सफल हुआ क्यूंकि उसने एक ऐसी पेड़ी पैदा की जो विश्वास नहीं करती थी, भगवान की सचाई की तलाश नहीं करती थी, और अपनी शारीरिक इच्छाओं से बंधी थी, परमेश्वर ने मनुष्य को अपनी छवे में बनाया, जिस आदमी ने इसे बनाया है, उन्होंने सोचने, चीजों को तॉलने, समझने, समझाने के लिए देने के साथ बनाया, उसने उसे जानवरों के रूप में नहीं बनाया, इसके बजाएं, उन्होंने इसे गरिमा के साथ बनाया, उन्होंने उसे एक ऐसे दिमाग से संपन किया जो अच्छे और बुरे, प्रकाश से अंधेरे और विवे के बीच अंतर कर सकता है, उन्होंने उसे अपनी छवर में बनाया, जब उसने आग्यादी, प्रित्वी के सभी प्राणी उसके अधीन हो गए हैं, और उसने आग्यादी, सर्व शक्तिमान ईश्वर ने कहा कि, अपने निर्ने के लिए अपना हाथ भेजें कि आपका मन अच्छे और बुरे, अंधेरे और करें के अनुसार आँका जाएगा, उस थिती में, यदि आप अपनी गलती समझते हैं और पस्चाताब करते हैं, तो मैं आपको ख्रमा कर दूंगा, दूसरे शब्दों में, तुम प्रकाश में चलोगे और मुझसे डरोगे, क्योंकि तुमने मुझ पर भरोसा किया है, आप अपने मेरी पूजा की है, आप बुराई से दूर हो गए हैं, आपने मुझे अस्विकार करने वाले को अस्विकार कर दिया है, आपने मेरी बातन मानने वाले की निंदा की है और इसलिए आप मेरे वफादार सेवक हैं, इसलिए मैं तुमसे प्यार करता हूँ, मैं तुम्ह उचे ठहराऊंगा, तुम्हारा समान करूंगा। उसने उससे कहा है यदि तुम विप्रीद दिशा में खड़े हो, यदि आप मेरे वकील से नफरत करते हैं, यदि आप मुझे अस्विकार करते हैं और गर्व से भरे हुए हैं, यदि आप शासन करने के लिए अंधेरा करते ह हैं, यदि आप अपने भगवान को इस दुनिया का शासक बनाते हैं, यदि आप विनाश के लिए खड़े हैं, यदि आप अपना पेट भगवान बनाते हैं, यदि आप जुकते हैं तुम्हारी बुद्धी के लिए, यदि आपने जो बनाया है, उसकी अवहेलना करें, एक धर्मी जज हूँ, मैं तुम्हारे तरीकों के अनुसार तुम्हारा नयाई करूँगा, यह सच है, इस दुष्ट युग में पिछले 15 वर्षों से इत्ययूपिया दलाइट ओफ द वर्ल्ड नामक संदेश के माध्यम से एडम के सभी वान्शजों के लिए यह सच्चाई स भी कम लोगों को निर्माता की इच्छा के अनुसार प्रस्तुत किया जाता है, प्रित्वी को ढखने वाले सभी लोग शैतान से चिबग गए और वे खोग गए, उनके पास लोटने का कोई रास्ता नहीं है, जैसा कि परमेश्वर कवचन सपष्ट रूप से बताता है, मोक कफल हो जाएंगे, यहां सच्चाई है, तो मेरे लोग भगवान समय के पाबंद है, वह वही है जो अपने वादों को पूरा करता है और पूरा करता है, आज हजारों वर्षों के धैर्जिये के बाद, उसने अपनी मा वर्जन मेरी के साथ प्रित्वी और आदम के पूरे व पूरता के अनुसार, और तदनुसार उसने पस्चाताप किया या नहीं, क्यूंकि यह तथ्य है कि मनुष्य ने अपनी पसंद के रूप में काम किया, तदनुसार, उन्होंने पवित्र आरकान गेल्स को लागू करने का एक आदेश दिया, इस निर्णे और आदेश के प्रकाश कानून द्वारा सेवा करेंगे, उन्होंने अभिषेक किया, अभिषिक्त किया और महिमा के साथ अधिकार दिया, उसने उन सभी लोगों पर अपना मुकुट रखा, जो पहले नौकर, समराठ योडरोस के साथ शुरू करने, अभिषिक्त और अभिषिक्त किये ग सब धत्म हो गया। करना चाहता हूँ कि दुनिया में 21 राजय, 21 राजा, एक सम्राट और 18 राजा विभिन उच्पदों पर आसीन होगे। करते हैं। इथियोपियावाद एक महान और महंगा उपहार होगा जिसे आप एक महान आध्यात्मिक संघर्ष में प्राप्त कर सकते हैं। सम्राट तिवोज्रोस एक एथियोपियाई रूरिवादी तेवहेडो का बेटा है। जैसा कि उन्होंने अपने सभी पत्रों में कहा, वे एक गरीब, दुखी, अशिक्षित, बेकार आदमी था। ऐसे लोग हैं जो उसके चुनाव को लेकर भ्रमित हैं, जाहिर है, कुछ को स्विकार करना मुश्किल है। कई कारणों से, ऐसे कई लोग हैं जो अपने आपको टी और जोस मानते हैं। यह कुछ भी नहीं है कि भविश्य में बने रहे हो रहा से सार्वजनेक, सब कुछ प्रकाश में निकल जाएगा। उस समय में, आप जिस तरह से सोचते हैं और उस तरह से विश्वास करते हैं, आपको समझाएंगे, इसे अधिक कहना समय पर नहीं होगा। समरांट और अन्यपिदा इतियोपिया में यहां हैं। राजधानी से शुरू करके, वे विभिनुद देशों के लिए देश के सभी हिस्सों में जाकर स्थिती की निगरानी कर रहे हैं। रहस्य उद्घाटन के समय, टेवर रोज के बाई और और दाई और, जो पहले और दूसरे डिपो में हैं, राजा की उपाधिधारन करते हैं। वे अभी भी सहायता कर रहे हैं और अपने सभी कार्यों में उनके साथ काम कर रहे हैं। वहां राजा के शीरशक में 37 अन्य कर रहे हैं में फेलोशिप और भगवान की एकता पवित्र आत्मा, वे सब बातों में मदद कर रहे हैं। लब्द है तब तक टेली ग्राम माईये हैं। इसके अलावा कुछ नहीं आएगा। यह एक मातर तरीका है जिसमें इथियोपिया, समराटे, वो ज्रोस और उनके दर्बारियों के पुनरुथान के साथ साथ इथियोपिया के रूडिवादी चर्च के महान पित्र में होते हैं, सभी को देखते हुए, दूसरी और मुझे उन लोगों के खिलाफ कोई शिकायत नहीं है जो मेरा विरोध करते हैं। आज और कल मैं जो कुछ कहता हूँ वे केवल सच और सच को व्यक्त करने के लिए हैं जो मेरे भगवान ने मुझे सिखाया है, इसलिए मैं लगता है कि आप सभी मुझसे हर तरह से बेहतर हैं, लेकिन जबसे मुझे समझ नहीं आया कि उसने मुझे किन मानदर्णों के लिए चुना है, आप सभी जो परिशान हैं, उन्हें सर्वशक्तिमानीश्वर और वर्जिन मैरी से पूछना चाहिए, आपको जवाब मिल मैं यह इसलिए कहता हूँ ताकि आप ठोक कर न खाएं, जब राजा डेविड को सर्वशक्तिमानीश्वर द्वारा चुना गया, तो शमुएल ने उसे भ्रमित कर दिया, जैसे कि वेह अपने बड़े भाईयों को खुश नहीं करता था, लेकिन प्रभु ने शमुएल को उ मुझे अपने आचर में इश्वर को प्रसंद करने का कोई काम नहीं है, मुझे लगता है कि उसने मुझे सिर्फ एक चीज के लिए सोचा था, मैं उस इश्वर से प्यार करता हूँ जिसने मुझे बनाया है, वही श्वर जिसने मुझे मुझे मानव माना है, और मैं अपनी म वर्जन मेरी को पूरे दिल से प्यार करता हूँ एक और बात जो मुझे पता है मैंने उसे खुश करने के लिए कुछ नहीं किया है यह सच है इसलिए उन लोगों के लिए जो समराटे वो जो उसकी पहचान पुछते हैं उन लोगों के लिए जो दोस्त और दुश्मन से भ्रमित हैं मैंने आपको उपर से अवगत कराने की थोड़ी कोशिश की है जब समय आएगा तो आप सपष्ट रूप से उसकी और दूसरों की पहचान देखेंगे डंडा आपको बस धैरे रखना होगा एक बात मैं आपके बारे में सुनिश्चित करना चाहता हूँ आप हमारे बेटे द्वारा खोले गए टेली ग्राम चैनल पर जोन बीस के रहस योद घाटन का सारा सच भी सुन सकते हैं सभी संदेश हमारे विवरन का हिस्ता है यदि यह सब दुख के बोज के साथ बंध हो जाता है तो हम एक और रास्ता खोज लेंगे उस समय हम परिशान नहीं होंगे लेकिन प्रेरित पेडी परिशान होगी और छिपने में सक्षम नहीं होगी एक और मुद्दा कई लोग हैं जो सम्राड ट्रिवोज्रस होने का दावा करते हैं वे बहुत ज्यादा बात कर रहे हैं मैं भी सुन रहा हूँ आश्चर अचक एतोने के अलावा क्या कहना बेशक मेरा मान ना है कि धैर्य रखना अच्छा है और सर्वशक्तिमानीश्वर और वर्जिन मैरी के लिए इंतजार करना है कि यह तपता चलता है जब सभी लोग प्रकाश में जाते हैं यहां उन लोगों के लिए सच्चाई है जो सच्चाई के लिए लंबे समय से हैं जैसा कि हमने घोशना की है कि आप हमारे साथ पंजी करन करें क्यूंकि हम इस पर विश्वास करते हैं हमने उसको पंजी क्रीद किया है जो चाहता था आईडी कार्ड लेने वालों ने भी अच्छा काम किया क्यूंकि आपने इससे सेवा के लिए लिया था आप इसे समय पर उप्योग करेंगे मैं आपको आश्वस्त करना चाहता हूँ कि आईडी पर हस्ताक्षर मेरा है मेरे हस्ताक्षर के आलावा आप इस नोवे संदेश में जानते हैं आपको मेरे दो भाईयों के हस्ताक्षर मिलेंगे ऐसा इसलिए है क्यूंकि मैं चाहता हूँ कि आप इसे जाने और आपको आश्वस्त करें यह संदेज इत्ययोपिया विश्व प्रकाश सरकार के तहत जारी किया गया है मेरे दोनों भाई, राजा के दोवी और तीसीरी श्रेणी में मैं आपको विश्वास दिलाता हूँ कि हम तीनों की सहमती से और परमेश्वर की पवित्र आत्मा की सुईक्रती और आग्या के साथ यह सामने आया है इसलिए हमने सच्चाई जानने की बात का खुलासा किया है जो आज लोगों के मन में है समरांट की पहचान की तलाश करने वालों के लिए हमने इसका उत्तर देने की कोशिश की है क्योंकि यह समय है हमने इसे स्पष्ट कर दिया है क्योंकि हम अंदकार के समय में जी रहे हैं जब आप उसे प्रकाश के बारे में बताते हैं तो यह एक ऐसी पीड़ी है जो अपने अंदकार मर जीवन की महानता का प्रचार करती है यह वह एक पीड़ी है जिसने धर्ती को ढख रखा है हमने उसे सच बताने की कोशिश की हाला कि वह जो सोता हुआ लग रहा था अगर आपने उसे जगाने की कोशिश की तो उसे सुनाई नहीं देगा इसलिए हमें इस मुद्ध की परवाह नहीं है कि इसका अंतिम्निन क्या है यदि वह तब तक नोचस नहीं करता है जब तक वह मर नहीं गया हम चुपी का चयन करेंगे क्यूंकि दिन और घंटा हमारे सामने है आग लगने पर वह कहां खड़ा है वह अपने अभिमान के साथ कहा जाएगा उसे इसकी जानकारी दें अंत में इस मामले में पहचान या धर्मत्याग द्वारा केवल अविश्वास या अतिश रोक्ती द्वारा आज हमने आपको जो कुछ भी समझाया है उसके आलावा जो सभी सत्य होने का दावा करते हैं आप ऐसा करना जारी रख सकते हैं बेशक जब आप सच्चाई देखते हैं तो आपको यह समझना चाहिए कि जिस तरह आप भगवान की अवग्या करते हैं सर्वशक्तिमानीश्वर और वर्जिन मेरी दोनों से उचित निर्न होगा अच्छी समझ है इस प्रकार यहोवा ने कहा शापित होवे हैं मनुशे जो मनुशे में विश्वास रखता है और उसकी भुजा को मांस देता है और जिसका हिर्दह यहोवा से विदा हो जाता है नमबर पांच से ये इर्मया सत्रा लेकिन तुम दिन भर यहोवा के भय में रहो निश्चत रूप से एक अंत है और आपकी उमीद नहीं काटी जाएगी नीत्रिव चंते इज सत्रह से अठारर तक तुम भाटकों को खोलो कि धर्मी राश्र जो सक्के को रखता है भीतर प्रवेश कर सकते हैं और तू उसको पून शांती में रखेगा जिसका मन तुझ पर तिका हुआ है क्यूंकि वेह तुझ पर विश्वास करता है यहोवा में हमेशा के लिए भरोसा रखो क्यूंकि यहोवा यहोवा हमेशा की ताकत है यशाया 26, 2-4 तक यशाया के पूरे अध्याय 26 को पढ़े फोर माशुच के रूप में यह लोग अपने मूग से मेरे पास आते हैं और अपने होंटों के साथ मुझे समान देते हैं लेकिन उन्होंने अपना दिल मुझ से दूर कर दिया है और मेरे प्रती उनके डर को पुरुशों के उपधेश द्वारा सिखाया जाता है यशाया 29, 13 नंबर से जैसा कि आप उपरोक्त चारों शब्दों में देख सकते हैं आज आप उन्हें बताएंगे तो वे नहीं सुनेंगे शब्द के बजाएं पिता, बिशप, शिक्षक, विद्वान, शर्च पिता जिन्होंने दावा किया है ने मुझे बताया जो लोकर इस अच्छे लोगों के लिए एक बाधा बन गए हैं कुछ जो पिता होने का दावा करते हैं हमारे बारे में कुछ भी जाने बिना और संदेशों को पड़े बिना वे अपने अपराद बोध से आच्छा दित हो जाते हैं और सच्चाई बताने के लिए हमारी निंदा करते हैं। हम समझते हैं कि उन्होंने ऐसे युवाओं की निंदा की है जुन्होंने कुछ भी घलत समझा है और उन्हें सच्चाई से दूर कर दिया है। भे यहां तक चले गए कि उन लोगों की वापसी के लिए ही जुन्होंने ह हमारे साथ ID प्राप्ट करने के लिए पंजी करण किया था जो उन्हें भविष्य में इथियोपिया विश्व प्रकाश सरकार के तहत सेवा करने में सक्षम करेगा, जिन लोगों ने ऐसा किया, हमने उन्हें शैतान और उसकी सेना को सौपने का फैसला किया हमारे पास धैर्यन नहीं है, आईडी वापस करने वाले युवाओं को आईडी नहीं लोटाने का नर्ण लिया गया चुकि वे हमारे साथ पंजी क्रीत हैं, उन्हें एक महीने के भीतर रजिस्टर से हटा दिया जा सकता है इसलिए उन्हें पता होना चाहिए कि हम इसे रद कर देंगे यदी वेपस चाताब करने का अनुरोध करके एक महीने के भीतर सर्व शक्तिमान भगवान पर लागू नहीं होते हैं आप जो राजनीती और विश्वास आपके लिए मिला है, नकली विश्वासी, तुम जो प्रकाश को अंधकार और अंधकार को प्रकाश में बदलते हो, ध्यान दें, भगवान का मजाक नहीं उड़ाया जाना चाहिए, वे कोई राजनीतिक जुआ नहीं है विश्वास के गरीबों के लिए, जो सच्चाए नहीं जानते हैं, तुम परमेश्वर की इच्छा को नहीं जानते, आप केवल जानते हैं कि एच नाम है, विश्वास से कोई बाचीत नहीं है मुखे विद्वान अया लेवतामीरू, जिन्होंने बेना किसी दोश के अपनी पुरहती रखी, इथियोपिया के रूरिवादी तेवेदो चर्च स्कॉलर्स सम्मेलन के अंतिम अध्यक्ष थे, यह हम सभी जानते हैं, वह हमारे विश्वास के सिध्धान्त और सिध्धान् मुखे विद्वान अया लेवतामीरू, जो उस समय चर्च के पतन के गवाह थे, ने पिति सत्ता और कानून में हस्ताक्षर करने वाले बिशप के धर्मजभा के सदस्यों की निंदा की, उन्होंने अपने पुरोहे तत्व को बांधा, क्यों? वे मूर्ती पूजक बन गए ह परिणाम स्वरू, उन्होंने अपना डायत्व निभाया है, तो हमारे चर्च को कैसे तोड़ा जा सकता है, बिना कानून तोड़े और निंदा के खिलाफ कारेवाही की जाए? इस समय, कुल पत्ती की कारेवाही को निशकासित और निलंबित करने के लिए था मुख्य विद परिणाम स्वरू, हमारे चर्च के सभी मंतरी निंदा में केद हैं, उन्हें अपने अपराद का बोध्द नहीं था और उन्होंने ठीक नहीं किया, इसलिए आप किसी को आशिरवाद नहीं दे सकते, जो लोग इस सच्चाई को जानते हैं और कहते हैं कि यह कोई समस्या नह नहीं है, वे भविश्य में परिणाम देखेंगे, शैतान द्वारा बनाई गई मायताओं से, कैथोलिक धर्म, विधर्म, इसलाम, वाकेता, शिंतोवाद, ताववाद, कन्फ्यूशीवाद, हिंदू धर्म, सिक धर्म, जादू टोना, जादू टोना, सभी मूर्ति पूज अनुग्रा, अभिशेक, सभी कन्याई किया जाता है, उनके पास जाने का कोई रास्ता नहीं है, उन्होंने सभी को भगवान से वांचित कर दिया, राजनीती के साथ विश्वास को भ्रमित करना एक गंभीर अपराद है, इस नौवे संदेश के अनुसार, निमने लिखित निर्नयों, आदेशों, निर्देशों, शर्तों में जो लोग एक सरकार के रूप में और एक व्यक्ति के रूप में पहले स्थान पर आराम करते हैं, दूसरा यह है कि जो लोग एक सरकार के रूप में और एक व्यक्ति के रूप में आराम करते हैं, तीसरा स्थान वे हैं ज प्रांस, चीन, मिस्र, जर्मनी, भारत, इरान, सौधी अरब, इटली, दोनो कोरिया, इजरायल, रूस, पाकिस्तान, कनाडा, सयु अरब अमीरात, आस्ट्रेलिया, स्पेन, तुर्की, जापान, इंडोनेशिया, दुबई, साथ ही उन लोगों को जो पहले उदारन में जल्द युगांडा, युगांडा, तावंजानिया, मध्य अफरीका, चाड, कैमरून, मिस्र, गैबॉन, गिन्नी, जांबिया, अंगोला, ये ऐसे देश हैं जो उपर उलेखित देशों के साथ सक्फाई करने वाले पहले हैं दूसरे चरण में शामिल देश ब्राजील, दक्षन अफरीका, अर्जेंटीना, लेबनान, इराक, अफगानिस्तान, बर्मा, थाइलेंड, कमबोडिया, वियतनाम, लाउस, नेपाल, सिंगापूर, मलेशिया, ताइवान, श्रिलंका, नाइजीरिया, नाइजर, क्यूबा, निकारागुआ, गॉटेमाला, अल्सालवाड़ूर, कोस्टारिका, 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 पनामा, हैती, हमास, कुवेट, कत्तर, ओमान, बहरीन, वेनेजुएला, कोलंबिया, सुमात्रा, फ्रेंच चग्याना, एकवाडोर, पेरु, पेरागवे, उर्गवे, चिل् अलजीरिया और पस्चिम अफरीका के सभी तीसरे चरण में शामिल देश इस सूची में शामिल देश उप्रोक्त की पहली और दूसरी श्रेणी में सूची बद्ध नहीं हैं, वे दूसरों के विनाश को देखते हैं और अंतार शामिल होंगे और बह जाएंगे, ध्यान दें, संदेश 3, संदेश 5 और संदेश 8 और दुनिया के बाकी हिस्सों में उलिखित देशों को निड़े में शामिल किया जाएगा, जिस तरह से पूरी दुनिया में कोडोना वाइरस फैल गया है, ऐसी कोई भी भूमी नहीं है जो क्रोद और क्रोद की आग से बहन जाए, बेशक जो लोग अर्थर अस्था और सेना में मजबूत होने का दावा करते हैं, वे वहीं हैं जो सबसे पहले बुरी तरह से भास्म हो जाएंगे, उन में से कुछ पूरी तरह से गायब हो जाएंगे, इतिहास के लिए कोई निशान नहीं छोड़ेंगे, जब आप इस संदेश को स मज़ते हैं, तो आप महसूस कर सकते हैं कि चीजें दोहरा आई जाती हैं, लेकिन यह नहीं है, इसे दोहरा आया गया था कि आप खत्रे से बच सकें, क्यूंकि इसमें कई नए निवन शामिल थे, यह आपके विनाश भाया वेहता के कारण है, जैसा कि आपने इतिहास में प्रथम विश्व युद्ध में हरे हुए लोगों और संपती का दूसरों के लिए सबक नहीं था, जब द्वितिये विश्व युद्धाया था, दुनिया नहीं चाहती थी कि वे हाय, यह एक युद्ध था जो एक शेतान, हिटलर द्वारा छेड़ा गया था, उस समय सभी देश युद्ध से बच नहीं सकते थे, उन्होंने इसमें प्रवेश किया था, करोणों लोग मारे गए, बहुत सारी संपती नश्ट हो गई, तब से, हाला की, कम युद्ध हुए हैं, यह सब बिना कारण के नहीं है, यह एक व्यक्ति के लिए पस्चाताब करने और भगव में देखा, यदि धैरे और वकील इंकार को जन देते हैं, अगर प्यार और धैरे फल नहीं देता है, तो इसे नश्ट करना मुश्किल क्यों है, जैसे तुम निर्मित हो, वैसे ही गिर जाओगे, आपने माले को तुछ जाना, और उसकी बार्द को हिलाने की कोशिश की, इस पर जाएंगे, एक और बात यह है कि कुछ लोग हमारे शब्दों को तोड मरोड कर और उन्हें राजनीतिक अर्थ देकर परमेश्वर के लोगों को गुमरहा करने की कोशिश करते हैं, इन कत्नों में से भगवान को भौतिक समर्थन की आवशक्ता नहीं है, निश्चित अपने और अपने देश की रक्षा करें, आज हमने इस संदेश में इसे दोहराया है, क्यों? जब हम कहते हैं कि सर्व शक्तिमान को भौतिक समर्थन की आवशक्ता नहीं है तो हमारा क्या मतलब है? ध्यान देक कि जब कोई विक्ती एक हत्यार से लेस होता है, तो वेह अपन और पलिष्तियों के खिलाव भगवान को समेटे बिना लड़े, लड़ाई के दोहरान उन्होंने सियोन के संदूग के साथ मार्च किया, अगर आप उस पर भरोसा करते हैं, पस्चा ताप करते हैं, और आपकी लड़ाई के लिए उसकी इच्छा पूछते हैं, तो भगवा अपकी मदद करेगा, और आप अपने दुश्मन को हरा देंगे, इस्राइलियों को यह पता था, वे वाचा के संदूग को अपने साथ ले गए, लेकिन वे वापस नहीं आए, वे अपनी शम से दूर नहीं है, वे उतावलेपन में बाहर चले गए, उन्हें पलिष्तियों उन्हें मारा था, सियोन की आख पर कब्जा कर लिया गया था, जहां सियोन गया, वहां कोई इस्राइली नहीं था, पलिष्तियों ने देखा कि उनकी मूर्तियां सियोन के संदूग के पास जुकी हुई है, केवल इतना ही नहीं, बलकि परमेश्वर ने बड़ी भिमारी और पलिष्तियों को घबराहट हुई और उन्होंने सियोन के संदूग को वापस करने का फैसला किया, उन्होंने दूद देने वाली गायों के साथ एक रत खड़ा किया, उस पर आक लगाया और उसे इसराइल की भूमी पर भेज दिया, जब संदूग इसराइल देश में पहु जब की गायों को सड़क पर खीच रहे थे, ऐसा लगता है जैसे वे संदूग फेंक रहे थे, यह इस समय था कि ओजानामा के किसान संदूग का समर्थन करने के लिए बाहर पहुचा, तो रंत परमेश्वर की आत्मा ने उसे मारा और मर गई, मेरे लोगों, हमें यह समझना चाये की भगवान को मांस के समर्थन की आवशक्ता नहीं है, हमें सहायता की आवशक्ता है, हमें उसकी सहायता की आवशक्ता है, लेकिन प्रभू को हमारे भौतिक समर्थन की आवशक्ता नहीं है, लेकिन यह हमें मदद करेगा अगर हम इमानदारी, पस्चाताप, एक धर् परोसे मंत दिल से उसकी मदद मांगते हैं। हमें अपने विश्वास की रक्षा के लिए अपने देश और अपने जंडे का बचाव करने का अधिकार है। जब आक्रमन कारी हमारे उपर इटली की तरहें आते हैं। तो एक हमलावर शत्रू जो हमारे विश्वास का विरोध कर ये जो उसने हमारे उपर लाई है, जैसा कि अबू एन पेटोस ने किया था, अबू पेटोस ने बंदूक से लडाई की, जब उन्हें गिरफतार किया गया, उनके पुरोहे तत्व प्रादिकरन द्वारा, उन्होंने निंदा की, वे अपनी सत्यता के लिए शहीद हो गए, य हमारा विश्वास है, यह पीडी आज जिसने अपना देश, इमान और जण्डा बेच दिया, वे हेरिटिक्स, कैथोलिक, मुसलिम, शैतान के एजेंडे के वाहक, कायर, जूठे, धोखे बाज, जातिवादी, चुडएल, शुरेत उपासक हैं, इसलिए, वे आज के फैसले क लिए, वद्ध हो गया, आज चर्य अजनक रूप से, उन्होंने हमारी आलोचना करने की कोशिश की, आज, जिस पीडी ने अपना विश्वास, अपना देश, अपना जण्डा खो दिया है, वे किस मानकों पर अपनी जिबान हमारे खिलाफ छोड़ेगी, वह जिसने चर्च को नश्ट कर दिया और उसे शैतान को बेच दिया, आप अपना निर्ण देखेंगे, आप अपनी जीब से नहीं बचेंगे, भगवान तुम्हारे दिल को जानता है, इसलिए, हर सचे तेवे दो बच्चे को सचे तेवे दो विश्वास और अपने देश के जंडे के लिए खड़े होना चाहिए, सफेद, काला, वेह नागरिक है या नहीं, यदि वेह आपके विश्वास, आपके देश और आपके द्वज के प्रतीशत रुता पूर्ण है, तो आप उसका बचाव कर सकते हैं क्यूंकि यहां आपका स्वाभाविक अधिकार है, अत्तीत में, जब ह स्कूल गए थे, हमारे खेल शिक्षक हमें एक ऐसी दर देते थे जो विजेता नहीं होती, प्रतियोगिता एक अंडे को सूप के चमश्च पर रखने और सूप के चमश्च को दाथ से काटने के लिए होती है, और कोई भी एक चाउथाई में भी शान्ती से अंडे नहीं दे सकता है, कोई धारण नहीं कर सकता, जैसे ही वह चला गया, अंडा गिर गया, इसे तोड़ा जाएगा, मैंने इस उधावरण को एक कारण से उठाया, जैसा कि सभी जानते हैं, आज हमारे एथियोपियाई नेता, इसलाम की तरह हेरिटिक्स कौन है, जिसकी कोई एथियोपि आई पहचान नहीं है, सर्वश्वेष्ट अभिनेटा, धोंग करने वाला, जिसके पास कोई यथार्थवादी सपने नहीं है, जैसे मेल सुझे नावी, जो केवल उन साधनों का पालन करते हैं, जो उनके अधिकार को बनाय रखने का प्रयास करते हैं, हम उन्हें चमश्च पर अपनी शक्त लगाते हुए देख रहे हैं, चमश्च को अपने दातों से पकड़ कर दोड़ रहे हैं, अपना समय बर्बाद मत करो, जिसने दूर से देखा विह आराम करेगा आप इसे जल्द ही देखेंगे, जैसा की कहा जाता है, अपने लिए सुनो जब एक बोलता है और दूसरा भी बोलता है, टी पी एलेफ गिर गया और विघटित हो गया, हाँ, यह एक परमेश्वर का न्याय है, आप स्वेच्छा से लड़ाई में शामिल नहीं हुए, तुम्हारा विचार था कि अपनी शक्ती को धोंग करके रखो, लेकिन उन्होंने जबरन को आप तक पहुँचाया, दुकी अमहरा, कि आप उससे सिर्फ इसलिए नफरत करते हैं क्यूंकि वेह अपने विश्वास और देशभक्ती के कारण एक द्रिट नागरिक है, उन्होंने अस्थाई रूप से आपकी शक्ती को बनाए रखा, कल एक और समस्या आती है, जो कि इश्वर जानता है कि आपके दिल में क्या है, जैसा कि सब ही जानते हैं, कोई भी फैसला आपकी जीब के आधार पर नहीं किया जाता है, आप अपने मन में क्या है और आप क्या मानते हैं, उसके आधार पर आपकी मत का भुगतान करेंगे, गर्व और दुष्टा, धर्म को संबोधित करना चाहेंगे जिन पर इस समय बहस चल रही है 1988 में इथियोपिया के कैलेंदर में इथियोपिया के तेविदो और्थुडॉक्स चर्च में उस समय के राजनीतिक परिवर्तनों के साथ कुछ नया आया उस समय चर्च के संग्रक्षक अबा मर्करियोस को टी-पी अत्मक अधिकार को जब्त कर लिया गया पूर्वजो की सीमाव का उलंगन करके उनकी शक्ति को मजबूत करने के बाद शर्च के धर्मजभा के कानून को तोड़ना और भगवान के जगे खुद को पवित्र आत्मा नियुक्त करना उन्होंने धर्मजभा के इस दावे को ख परिशत के अध्यक्ष थे उनका काम ऐसे दुर्व्यवहारों को रोकना और चर्च को टाहेडो विश्वास द्वारा निर्धारत सीमाव से भटकने से रोकना था उन्होंने उस समय बहुत संघर्ष किया लेकिन किसी ने उनकी बात नहीं सुनी इसलिए उन्होंने देश धर्मस भाजो की इथियोपिया के देश के अंदर थे कि निंदा की अबाप पॉलोस ने विद्वानों की परिशत के अध्यक्ष से अपने काम से मुख्य विद्वान अयालू तामिरू को निकाल दिया जब हम निंदा शब्द को देखते हैं तो यह कहता है दैश शायद रम चर्च के सवाल को नहीं सुनेंगे पिति सता अबा पी ओलोस जिन्होंने इस अपराद को अंजाम दिया अबा गरिमा जो तीन नियुक्तियों के नाम पर चलता है और वे सभी जो उनका समर्थन करते हैं मेरे भगवान भगवान के शब्दों में जो तुम पृत्वी में बनते हो वे भी स्वर्ग में बनतेगा मैं पिता पुत्र और पवित्र आत्माव के अधिकार संतों पीटर और पॉल सेंट माक और अबा केरलोस अबा बेसिलियोस और अबा थियो फिलस और धर्मी अबुन अकलेहिम नोट जेडे बेर लिबानोस के शब्दों की निंदा करत हैं माई सेडोनिया नेस्टरियस ख्लाबियन चैलसी डॉन और इसके अनुयाई निंदा हो गई मैं आपको इश्वर की अचूट शक्ती द्वारा बाध्य करता हूं पिता पुत्र और पवित्र आत्माव की प्रशंसा करें तथास्तू कहते हैं मैंने आदेश दिया है कि मु यह निंदा अभी तक नहीं उठी है चर्च ने पिति सतात्मक सीमाव को ठीक नहीं किया जो उसने तोड़ दिया था आज वह पॉल ओ इसके कानून का पालन करना जारी रखती है किसी भाई द्वारा प्रकाशित निंदा के बारे में एक पुस्तक खरीदे और पढ़ें जिस और प्रकाश बोलते हैं भगवान के लिए नंबर मायने नहीं रखते लेकिन परमेश्वर उन लोगों की परवा करता है जो सच्चाई के लिए खड़े हैं ध्यान दे कि हमें हमारे नाम से बुलाया जाता है इथियोपिया दुनिया का प्रकाश है मत जल्दी करो नभी एलि जबल के लोगों के नेताओं सभी पुजारियों भू की पूजा मैं एल जैबू मैं एल वे भगवान के फैसले से बच गए हैं वे भी बहुत सारे थे वैसे भी ट्रिनेटी और वर्जिन मेरी के परिवार निंदा और अन्यमुद्दों के बारे में प्राश्न उपवास और हार्दिक प्रार्थना के साथ भगवान से पूछें विनाश का मार्ग चोड़ा है और कई ऐसे हैं जो इसमें चलते हैं सत्य का मार्ग संकीन है और उसमें कुछ ही चलना है संकीन तरीके से ट्रवेश करने के लिए शब्द में कहा दैश हम इश्वर का परिवार हम सभी एथ दर्शन करता है यह हमारा तेवे दोरूरिवादी विश्वास है जिसमें हमारे पूर्वजों ने पुष्ठी की और वास्तव में शहीद हुए इसलिए कुछ लोग जो अंधेरे को प्रकाश के साथ मिलाने की रणनीती का पालन करते हैं अपने आपको जांचो हम आप से कहते ह अपने निर्मातास से पूछें दैश संतों की संस्था या मेहबरे के दूसर नामक संस्था के बारे में हमने जो कहा है उसके बारे में सच्चाई हमें हमें बताने के लिए किसी की आवशक्ता नहीं है सच्चे विश्वासियों से अपेक्षा की जाती है कि वे दूसरों को उनके काले कामों को सुधारने के लिए कहें, हमारे किसी भी बयान और संदेश में, हम बिना सबूत के नहीं बूलते हैं, उनमें अच्छाई हो सकती है, हमने यह नहीं कहा की नहीं किया है, पिछले लोगों ने कड़ी मेहनत की है, हमें यह पता है, आज की क्या वे वास्तव मे अपने जूते में हैं, इश्वर उन्हें जानता है, हम उन्हें उन सच्चाईयों से जानते हैं, जिन्हें हम समझते हैं, अन्य केवल परमेश्वर और उसके सेवक उन्हें जानते हैं, उन्हें की जो कर रहे हैं भगवान, जहां द्वारा चुनावे कर रहे हैं, अब और ज यह स्पष्ट है वे जो पिता पॉलोस और पिता मेतिरस इन मास में और सभी मुकदमों में नाम का उल्लेख करते हैं और धर्मजभा जो वर्तमान में इसकी निंदा करने वाले कानून को लागू करती है कि भी निंदा की जाती है इसलिए पुजारी और बधिर जिनके नाम का ह प्रार्थना में उल्लिक किया गया है उनके पुजारी बंधे हुए हैं हमें सच बताने की जरूरत है यह हमारा चरवाह कार्य है क्या आज हम इसाय इन गतिविद्यों को नहीं कर रहे हैं यह सवाल उठता है हम इसे समझते हैं हम विर नहीं कह रहे हैं जो इस निंदा को नह नहीं जानते उसकी अग्यानता के अनुसार निर्ण भगवान का है। परिपून होंगे, परमेश्वर के सभी सेवक पवित्र आत्मा की अगवाई करेंगे, उनकी इच्छा से विदा नहीं होंगे। नहीं जानते हैं कि वहाँ है, भले ही वे रहें, यह उनके विनाश के लिए है, अगर वे जाते भी हैं तो यह उनकी नेती है, लेकिन उनके साहस के कारण वे एकी मत चुकाएंगे। धर्मियों के लिए इसमें कोई संदेह नहीं है कि समय के साथ वे परमेश्वर की पवित्र आत्मा की शिक्षाओं और मार्ग दर्शन के माध्यम से पूरी तरह सिमानव बन जाएंगे। मेरे लोग, भगवान के लोग, मुझे लगता है कि अगर आप इस सवाल को संदेश पढ़ेंगे कि आज नौवा संदेश क्यूं आया है तो आप समझेंगे। अनिय एपिसल्स के आलावा इसे जूसेट करता है वे यह है कि यह संदेश को व्यापा ग्रूप से विस्तारित करता है और सबसे मजबूत निर्ने, पूर्व शर्त, निर्देश और आदेश रखता है बार-बार संदेश सुनें इसे केवल एक बार पढ़ने से समझना और अपने सभी को इश्वर के करीब लाने के लिए इश्वर की पुकार को कोई नहीं जानता। वर्जिन मेरी की मदद से अवित्र शहीद, धनुरधारी, आसू के साथ दुनिया को जल्दी से छोड़ देते हैं। पाखंडी, कैथोलिक, पाखंडी, जादुग्रणी, मुस सकते हैं, मुझे नहीं पढ़ता। जो लोग इतियोपिया विश्व प्रकाश सरकार में विश्वास करते हैं, चाहे आप पंजी कृत हैं या नहीं, मेहंती वकील से इकट था, आध्यात में कब असोसियेशन द्वारा इकट था, पंजी कृत और अपंजी कृत दोनों, विन पैसा नहीं है, बस उतना तयार रहें जितना आप कर सकते हैं, भगवान और वर्जिन मैरी आपकी कमियों के लिए तयार करेंगे, मेरे पिता, माता, भाई, बहन और बचे, जो जंगल में रहते हैं, अपने आपको भगवान की सलह के अनुसार तयार करें, ऐसा मत सोचो की को व्यक्त करने का एक और तरीका है, हमने आपको मूल सकते अधिया है, यदि सभी नहीं, अपने आपको भगवान के साथ वर्जिन, आते हेल्स, संतों और शहीदों के साथ प्यार में जगणे, मेगोगो आपको सभी चीजों में समझ देता है, आप अगले अध्याय में एक ततकाल उद्घोषणा की घोषणा देखेंगे, हम आपको जानना चाहते हैं कि यह उद्घोषणा ट्रिनेटी के आदेश द्वारा जारी एक उद्घोषणा है, और इत्ययोपिया विश्व प्रकाश सरकार के अधिकार के तहत, दैशक्यों की आदम के सभी वन्शज उसके आगे देखेंगे, यह अच्छा है कि वे इसे पढ़ते या सुनते हैं दैश इसका किसी भी भाषा में अनुवाद करना अच्छा है, हर कोई इसे सुन सकता है, यदि आपके पास अवसर है तो इसका अनुवाद करें, लेकिन जब आप ऐसा करते हैं, तो आप हमारे बेटे क जोन बीस के रहस योद घाटन के टेली ग्राम चानल पर भेजते हैं, हम इसे देखेंगे, फिर आप इसे निकाल सकते हैं, चूंकी समय कम है, आपके पास जो अफसर है, उसे जल्द से जल्द करें, वित्तरन पर कोई प्रतिबंध नहीं है, नीचे आपको उद्धोशना मिल लेकिन उसकी खुशी यहोवा के कानून में है, और अपने कानून में वेह दिन रात ध्यान करता है, और वेह पानी की नदियों द्वारा लगाए गए पेड की तरह होगा, जो अपने मौसम में अपने फल को आगे लाएगा, उसका पत्ता भी नहीं मुर जाएगा, और जो क कुछ भी करेगा वेह सम्रिद्ध होगा, अधर्मी ऐसे नहीं है, लेकिन उस जोंके की तरह हैं जो हवा को दूर भगाता है, इसलिए अधर्मी फैसले में नहीं खड़े होंगे, नहीं धर्मियों की मंडली में पापी, क्योंकि यहोवा धर्मी के मार्ग को जानता है, परंत के नाम महिमा हो, संदेशन और यहा समाप्थ हुआ, ट्रिनिटी और वर्जिन मेरी का घुलाम, संख्या देश चार, दो शुन्य एक तीनी कीस दिसंबर, दो हजार तेरह है थियोपियाई कैलेंडर, तीस दिसंबर, दो हजार बीस यूरोपिय कैलेंडर, सभी मानव जाती के इश्वर के धर्मी निन्ने पर जाएं और प्राप्त करें, जो तयार हैं और पस्चाताब करते हैं, जो लोग अपने रूरी वादीते वह दो विश्वास में स्थिर बने रहें और वे इस दुनिया की गंदगी से सुरक्षित हैं, उन्हें आज सर्व शक्तिमान भगवान द्वारा याद किया जाता है, अपने पिता की कीमत पर इस प्रित्वी पर उन्हें मुआवजा दिया जा रहा है, प्यार किया जा रहा है, आराम दिया जा रहा है, साथ ही उन्हें रात के खाने के लिए भी बुलाया जाता है, इसलिए सुनो, इथियोपिया को सर्व शक्ति भगवान द्वारा याद किया जाता है। वह अपने महान संगर्ष के साथ जीत गई। बात सुनो। आदम के सभी वनशज। ध्यान से सुनो। परिचे, हजारों सालों से इस धर्ती के शासक जुन्होंने दुनिया भर के लोगों पर शासन किया था। वे अपने अधिकार के लिए खड़े हुए थे और वे कहते थे कि मेरा राज्य है। ज्यादतर समय वे शैतान के विचारों और योजनाओं के अधीन रहे हैं। और उन्होंने बहुत सारे लोगों को मार डाला है। और वे एक दूसरे से लड़ चुके हैं। जबकि यह सब हो रहा है। हम आज यह हैं। इस प्रक्रिया के दोरान सभी सरकारें सर्व शक्तिमान ईश्वर के कुछ सेवकों को छोड़कर भगवान के लोगों की लड़ाई, हत्या और नरसनार के द्वारा इतिहास बन गया है। चर्च का सच्चा विश्वास। स्वर्ग में पवित्र शहीद हमेशा से रहे ह हैं और अभी भी अपने बहाए गए खून के कारण ईश्वर के धर्मी निर्ण की मांग कर रहे हैं। प्रभु ने उन्हें रहने के लिए कहा कि प्याला भार गाये। लेकिन आज कब भर गया है। इस संदेश में प्रभु ने आज अपना धर्मी निर्ण सुनाया। इसकी अभिमान और धर्मात्याग की बुवाई, प्रित्वी बरबाद हो गई थी। इसलिए यह त्यकिया गया कि इसे आग से नश्ट कर दिया जाएगा। इसके बजाएं यह त्यकिया गया था कि पूरी दुनिया को इतियोपिया के प्रकाश समराज्य के तहत शासन करना और यह कि भगवान के लोगों के लिए सांतवना का समय जैसा कि प्रकाशित्वाक के अध्याय बीस में बताया गया है प्रित्वी पर पूरा होना चाहिए। आज हम जो देख रहे हैं वह एक कारण है कि परमेश्वर के लोगों का नरसनार अभूत पूर्व तरीके से प्या पूर्थि पूजा जाती वाद बाद सुनो चुडैलों जो राक्षित्वों को आकर शिप करते हैं और जादू टोना करते हैं बाद सुनो पृक्ष और नदी के उपासक बाद सुनो नरसनहार और नरसनहार के मालिक बात सुनो आस्था के वे सौडांगर जो आस्था के लबादे उड़ लेते हैं और एक दूसरे को मास्टर और मास्टर कहते हैं बात सुनो आप जिन्होंने व्यवसाय और अपने पेट के लिए भगवान के शब्द को बदल दिया है बात सुनो आप जो आपके घ्यान की पूजा करते हैं और अन्य विश्वासियों का तिरसकार करते हैं बात सुनो आप जो कहते हैं कि हमारे अलावा कोई भी भगवान के बारे में नहीं बोल सकता है बात सुनो आप जो अभी भी प्रभू के घावों पर हमला कर रहे हैं और कहते हैं कि भगवान हमारे बिना सांस नहीं ले सकते हैं बात सुनो भगवान के आदेश के रूप में आप साहस पूर्वक मानव जीब को बंद करने के लिए संघर्श करते हैं बात सुनो जूठे, धोके बाज, अभिमानी, खुरूर आप सभी बात सुनो इसलाम, प्रोटेस्टेंट, कैथोलिक धर्म, सुधार आपने अपने दिल में राजा के रूप में मूर्ते पूजा की है बात सुनो, समलेंगिकों, बात सुनो, हाँ, सुनो, आपने अपने आपको विभिचारी बना दिया, बात सुनो, आप सभी जो पूर्व नाग, ड्रेगन, जूठे नबी, खुले और गुपतुरूप से पूजा करते हैं, बात सुनो, सुनो, पृत्वी पर तुम्हारा जीवन समाप्त हो गया है, यह खत्म हो गया है, बात सुनो, मानव जाती सुनो, आपके निरुने का पालन किया गया है, लेकिन अब, आपके साथ घटित और निश्पादित होगा, आपके पास समय नहीं है, कोई अपील नहीं, आपके सभी मुके पूरी तरह से समाप्त हो गये हैं, डेविल्स डे उनका सहसरादी शासन समाप्त हो गया यह एक फैसला किया गया था कि आदम के सभी वन्षज जो उसके शासन में रहते थे को भगवान के धर्मी फैसले से आखा जाना चाहिए इसलिए प्रित्वी को ढंकने के लिए और प्रकाश से ढखे रहने के लिए प्रित् काम मिलने वाला है हमारे पूर्वज और माताएं परमेश्वर के धर्मी न्याय द्वारा आनंद लेने के लिए स्वर्ग में है उन्हें अपने बच्चों द्वारा आत्माव की एक तामे महिमा मंडित किया जाना है एक विश्वास प्यार और धीरज रूडिवादी तू अ अब करने वाली है पुनरुथान पाने वालों को गले लगाती है बात सुनो, सुन्ते रहो ध्यान से सुनो अपने पिता, शेतान, पुराने सरप, झु़ूठे नभी और आपके दोस्तों के साथ नरक में जाएं जिन्होंने ढर्टि को ढंक रखा है शेतान अपने जेल या नरक में जाएगा, यह एक तह है कि आपको नरक में भी जाना है, जहां आपको न्याय दिया जाएगा, मेरी बात सुनो, सुनो, तुम शैतान के अधीन हो, अलविदा, संत्पना के बाद, जज्मेंड डे के अंत में, आप हमें देखेंगे, भगवान के न्याय आसन के दाई औ हमारी माता दरवर्जन मेरी के साथ, और हमारे प्यारे पवित्रतीर थयातियों के साथ, बात सुनो, जैसा कि आप नरक के आखरी रास्ते पर हैं, मैं आपको आखरी बार बताऊंगा, आप अपने आपको भगवान के फैसले की सीट के बाई और खड़े होकर आग में फेंकन के लिए देखेंगे, वह दिन अलविदा कहने का आखरी दिन होगा, उसके बाद हम आपको फिर कभी नहीं देखेंगे, तुम नरक की महानगनी को, उस अनंत पीडा को जाना, और हम भी, हम स्वर्गियर राज्ये में प्रवेश करेंगे, जो कि अब राहम कित्रि मूर्ती द कि तुम्हारा हिर्दय संदेग से भरा है, बेशक, जब हम आपको बताएंगे कि आप हसेंगे, और एक और तबाही के लिए तयार होंगे, लेकिन सुनो, आपने अपना समय पूरा कर लिया, आप कर चुके हैं, इसलिए आप और आपके पिता शेतान को समाप्त करने के लिए उद्घोशना करने आए, ततकाल उद्घोशना से हमारा क्या तातपर है, आज दुम्हा में लगभग 205 देश ऐसे हैं जो द्रिड़ हैं, वे सभी अपने अपने सम्मेधान के अनुसार अपने लोगों पर शासन करते हैं, हम, एथियोपियाई लोग, तीस वर्षों से अज जो धमकाने से आया हो, संयुक्त राज्य अमेरिका और युनाइटेड किंगर्ड हम दोनों की कमान के अनुसार, हमने जो शैतानी ववस्थाएं की हैं, वे उस समय शैतान द्वारा चुने गए टी पी एलेफ या वीम द्वारा शासित हैं, जैसा कि सभी जानते हैं, हमारा पूरी दुनिया इस बात से सहमत है कि वर्तमान सम्विधान सभी के हित में है, हाला कि अगर कोई लोग प्रिये विद्रोड या विभीन दुश्मन है, तो वे सरकार को उखाड़ फेंकना चाहते हैं, सरकार खुद को बचाने और आदेश को बहाल करने के लिए अंतिम कदम उठाएगी ताकि आपात कालीन स्थिती ततकाल उद्घोशना घोशित की जा सके, इसलिए सरकार अपने सेंगल बुलों, पुलिस और सुरक्षा बल द्वारा सभी विरोधी ताक्तों को नियंत्रित या नश्ट कर देगा, न्याय करने के लिए भी गिरफतार किया जाएगा लेकिन आज, आप इस जरूरी उद्घोशना में जो देख रहे हैं, वे उस चीज से अलग है जिसका आप उप्योग कर रहे हैं, बात सुनो, आदम का वनशज, कहो क्या अलग है, आप जिस आपात काल को जानते हैं, वे किसी देश और उसके शासन को बचाने का कारे हैं, जो एक ऐसी सरकार द्वारा घोशित किया जा रहा है, जो उस समय खत्म होने वाली है, जब कोई देश उथल पुथल में है, या प्राक्रतिक आप दाओं से निपटने में असमर्थ है, तब कोई सुरक्षा नहीं है, कोई हलचल नहीं है, यह सहयम और सहयम का जीवन होगा, यह आपके घ्यान में एक जरूरी उद्गोशना है, लेकिन आज हमारी उद्गोशना आलग है, उद्गोशना सर्व शक्तिमान इश्वर से उत्पन्न हुई है जिसे आप भूल चुके है, या इश्वर द्वारा घोशित किया गया है, जिसे देखा और सपर्ष नहीं किया जा स करता है, उसने तुम्हें बनाया, उसने प्रित्वी और आकाश बनाया, उसने द्रिशे और अद्रिशे बनाया, उसने आदम के वन्शज को उसके छवी के रूप में प्रित्वी पर बनाया, और अपने प्रित्वी पर रहने के बाद उसके नाम के चारों और सितारों की तर उन्होंने आपके लिए भुगतान किया, इसके लिए आपने क्या भुगतान किया? आपने उसी श्वर को कैसे जवाब दिया, जो हजारों वर्षों से आपकी प्रतीक्षा कर रहा था कि आप उसे उसी प्रेम में इकट्था करें, जिसने आपको बचाया और आपकी सभी नशानियों से बटाया? हाँ, आपने उसे पूरी तरह से नकार दिया था, आप जानते हैं कि आप किसलिए खड़े हैं और आप कैसे रहते हैं, आपकी अवमानना, आपका विश्वास घात, आपका पस्चाताप, आपका विद्रो, आखिरकार, आप जानते हैं कि आपने शे विश्वास में देखा और उसके प्यार में जिया। हम जानते हैं कि निर्ने सामने होगा और हम अपने विश्वास से बच जाएंगे। वह हमारे लिए कोई अजनबी नहीं है। लेकिन हम यहां मानते आये हैं कि यह संभव है क्यूंकि वेर एकवफादार इश्वर है। आज यह हुआ है। भले ही यह उद्धोशन आपके कानों तक पहुँच गई हो। फिर भी आप इसे नहीं मानते। बेशक यह संदेश दुनिया भर में सुना जाएगा। आप खोई हुई पीडी अभी भी नहीं सुनेगी। कविद 19 बिमारी के कारण आपने देखा है कि आपने कितना नुकसान उठाया है। आप अब भी कहते हैं कि मुझे इसके लिए वैक्सीन मिलेगी। याद रखें कि पांचवे संदेश में क्या कहते हैं। इसने कहा कि कई वारस सामने आएंगे। सिर्फ कविद दश 19 नहीं। तो आपका दुख कब आया। यह सिर्फ आप अपन को अधिकरित किया वे सर्व शक्तिमानीश्वर है जिसने आकाश और प्रित्वी की रचना की उद्घोषणा की घोषणा करने के लिए किसे आदेश दिया गया था। जी हां। उनके वफादार सेवकों ने उनके वस्ताक्षर और खून पर मुहर लगा कर इसे मंजूरी दे आप इसे जल्द ही देखेंगे कि ट्रिनेटी के पहले गुलाम जो इतियोपिया के विश्व प्रकाश सरकार का नेत्रित्व करते हैं जब वे सुबह के सूरज की तरह उठते और चमकते हैं। हमारी उद्घोषणा आलग है। कारण है कि हम कहते हैं कि यह है कि तुम क्या कर करने के लिए उपयोग किया ढाता है कि सामान नहीं है यही कारण है एक अपातकाल की स्थिती है कि आप और आपके साथियों पता सरकारों द्वारा घोषए्ट यह वही है जो वे अपनी दरूरतों को पूरा करने के लिए सेयान यह किसी अन्यत तरीके से करते हैं. जैसा कि म मैंने उपर उल्ले किया है, हमारा अलग है क्योंकि यह इश्वर का है, जिसने आपको बनाया है, फिर से मैं इसे दोहराऊंगा, यह इश्वर द्वारा जारी एक घोशना है, जिसमें मृत्यू सहित सभी चीजों पर अधिकार है, परमेश्वर ने मुक्त करनी का वादा किया जो मिस्र के देश से फिरॉन के अत्याचारी शासन के अधीन थे, परमेश्वर जिसने अपनी बात रखी, उसने अपने वठादार दास मूसा और हारून को इस्राइल को आजाद करने के लिए भेजा, हाला कि जब मिस्र के लोगों पर दस विपत्तियां शुरू हुई, तो बार-बार घमंड के बावजूद, अपने अंतिम भयानक्रोद के अंत में आगाया, मिस्र की भूमी सभी आदमी और जानवरों से सबसे बड़े बेटे की मृत्यू के साथ कवर की गई थी, और फिरॉन का घर मौत से भर गया, स्थिती का सामना करने में असमर्थ, फिरॉन इस्राइलियों से इतना डर गया कि उसने उन्हें सोने और मोती दिये और उन्हें रिहा कर दिया, आज परमेश्वर अपने विभिंदंडों को दोहराता है, जब उसने काउंसलिंग की और दुनिया को फटकार लगाई तो किसी ने नहीं सुनी, 15 साल के लिए भगवान ने स सभी वन्षों को नियंतरित किया था, उन्होंने कहा कि वे इतियोपिया के ते वे दो विश्वास पर अपने अपराद को त्यागेंगे नहीं, उन्होंने उसका दुख और भी बढ़ा दिया, इसलिए दुनिया ने जो दुख कभी नहीं देखा, सुना या उमीद की थी, व इसका लक्ष ये क्या है? एक देश उद्घोषणा क्या निश्पादित करती है? यह उद्घोषणा दुनिया की सभी विद्रोही पीडियों के लिए है, यह उन लोगों पर कारिवाई करेगा जो नास्तिक हैं, अस्वा भाविक पीडियों हैं, इसके बजाएं, यह एक धर्ती पर सदियों से अपने विश्वास के लिए इतना कष्ट दिया है, इथियोपिया दुनिया की रोश्नी होगी, प्रित्वी को वाचा के गौरवशाली शब्दों और वाचा के हरे पीले लाल जंडे के साथ कवर किया जाएगा, समानित किये जाने वाले शब्द इस प प्रित्वी के हर पहलू में विस्तार और महिमा करेंगे, समस्त प्रित्वी में भगवान के नाम की निरंतर प्रशंसा की जाएगी, वर्जिन मैरी, अवित्र स्वर्गधूत, अवित्र शहीद और हमारे पिता और माता भी गरो करेंगे दो दैश उद्घोषना कहां से आती यह इतियोपिया की विश्व प्रकाश सरकार के माध्यम से सामने आया है जो परमेश्वर के अपने सेवों को इसके माध्यम से सारी प्रित्वी पर शासन करने का नर्ण देता है तीन देश उद्घोषना को कौन अंजाम देता है? Most Holy Archangels इस उद्घोषना को अंजाम देंगे वे इस प्रकार हैं जे दक्कील, जे, अर्खंगेल एसंटी, सेुरायल के, अर्चनागेल एसंटी, सेलटायल, उनकी सभी सेनाव के साथ, ये पवित्र महादूत उन सभी को समाप्त कर देंगे जो पाप के समुदर में डूब गए, जिन्होंने ईश्वर की अवग्या की, वे अभिमान से भरे थे और वे जो शैतान या जानव के आगे जुग गए, राजा या उनके लोग, जो पुराने साम, अजगर, और जूठे पर निर्भर कर रहे हैं के साथ, शास को नबी होगा होना दूर भागे पॉइंट दूर, पवित्र स्वर गद्दूतों द्वारा, अपने लोगों के साथ जो पुराने नाग, अजगर और जूठे नबी पर भरोसा कर रही हैं, जो पवित्र स्वर गद्दूतों द्वारा उन पर शासन करेंगे चार डश, इसका लक्ष ये क्या है? यद्दे पिल लक्ष पहले ही कहा जा चुका है, यह स्पष्ठाय की इश्वर सद्यों से अपने वठादार लोगों को देखता रहा है और उन्हें अपने दिल में रखा है, वर रूडिवादी तू अहीदों और उसके द्रिड़ लोगों से प्यार करता था, जिन्होंने महान परीक्षनों को सहन किया, उन्होंने उन्हें चुना, उन्हें मनजूरी दी, और उन्हें समान किया, नतीज तन, उसने पूरी दुनिया को इस तेरस्कृत इथियोपिया, शांदार इथियोपिया के रूरिवादी तेवेदो चर्च को दे दिया, तो यह होना ही था, यही इसका लक्ष है, दुनिया पर शासन करने के लिए इथियोपिया की विश्व प्रकाश सरकार पा किया चे देश एक तदकाल उद्गोशना में इथियोपिया हमारा देश, इथियोपिया, आजाध होने वाला पहला देश होगा, इसलिए, कि जाने वाली कारेवाही तेज और त्वरित है, मौझूदा इथियोपियाई सरकार को इस उद्गोशना के अनुसार बर्खास्त कर दिया गया है, पिछले पत्रों में उलिखित सभी सजाएं उस पर पूरी होंगी साथ, अफरिका इथियोपिया की तरह हें, इसाफ हो जाएगा, सबसे पहले यह सुनिश्चित किया जाना चाहिए कि अफ्रिका इथियोपिया का हिसा है, मध्यपूर्व को भी साफ किया सरकार से प्रमानन दस्तावेज नहीं है, कोई भी गतेविद्दी तब काल निशिद्ड और धन्निये है, स्थानां तरेक्ट करने का एक मातर तरीका एत्ययोपियव विश्व प्रकाश सरकार की सरकार से पुष्टी प्राप्त करना है, यह एथियोपिया, अफरीका और दुनिया भर के लोगों को निश्पादिद करने जा रहा है। पूरे एशिया, पूरे अफरीका, पूरे लेटिन अमेरिका, पूरे आस्ट्रेलिया और आसपास के देशों में वे महान पले गौर महान आग से बह जाएंगे। आपके माथे पर एक निशान है और इथियोपिया विश्व प्रकाश सरकार द्वारा दिये गए निर्देशों के अनुसार निशान का उप्योग करते हैं। यदि पे हम उन्हें पंजी क्रीत नहीं करते हैं, यदि वे परमेश्वर की पवित्र आत्मा द्वारा पंजी क्रीत हैं, जिन्हें सेवा के लिए पहचान पत्र लिया गया है। सामानित और पर कोई भी ऐसा नहीं है जो मृत्यू से जुणा नहीं है जब तक कि वे हमारी तरफ से इकठा ना हो दो दैश महान कुरोध से, दुनिया भर में प्रवाहा की शुरुआत से, मौद घर, और फाटक, और बाहर, और प्रित्वी, और जंगल, और मारे गए, और पहाड़ों, और गुफाओं, और हवा और आकाश पर शासन करेगी, यह प्रित्वी की उन सभी शक्तियों का स्थाय कर देगा जो विनाश के लिए प्रयास कर रही है, मृत्यू को आसानी से नहीं पाया जा सकता है, यह पीड़ा, उत्पीन और भीख मांगेगा, यह सब के अलावा स्थानांतरित करने की अनुमती नहीं दी जाएगी जो दयाक के लिए अभिप्रेट है, अनुमती देने वाले शासक शासक हैं जो एतियोपिया विश्व प्रकाश सरकार के अधीन है, केवल एक पहचान पत्र या उनके वहस्ताक्षर वाले पत्र के साथ कोई भी व्यक्ती स्वतन्त रूरूप से आगे बढ़ सकता है, इजरायल की विश्व प्रकाश सरकार के नेताओं से संपर्क करने के लिए अनुमती और माफी, आत्मसमर्पन और अन्यमुद्दों के लिए कैसे प्राप्त करें, दुनिया भर के आध्यात्मिक मेहंती परिश्दों क साथ साथ पवित रुकप असोसियेशन के सदस्यों को खुजना और पूछना संबव है, यह समधान है क्यूंकि वे पुल हैं जो हमें जोडते हैं चार्देश भगवान का कोई भी परिवार, चाहे आप पंजी क्रीट है या नहीं कर रहे हैं, जो हम आप जानते हैं कि आपक सभी और जो भगवान ने उन्हें दुनिया से चुपा दिया, आपको अपने दरवाजे पर इतियोपिया इध्वज, अरा, पीला, लाल, लटकाना होगा, और जंडे के नीचे आप वाचा के शांदार शब्दों को लिखते हैं, आप अपना नाम और पंजीकरन संख्या भी दर्ज करेंगे, अपन जीकरत के लिए, जो वास्तव में उन सभी संदेशों में विश्वास करते हैं जो इतियोपिया दुनिया की रोशनी है, जो वास्तव में रूडिवादी तिवहेडों बचे हैं, जिन्होंने दुनिया की गंदगी से खुद को पस्चाता पौर तो, विश्वास के रूप में पंजीकरीद के रूप में करते हैं, कौन जानता है? आपके विश्वास, आपकी इमानदारी, आपकी विनमरता और आपकी आज्याकारिता के कारण भगवान आपको डयालू बना सकते हैं, शब्द हैं, इतियोपिया एक ऐसी भुमी है जहां महान दिल से बोज जोटाना, सभी परिवहन, हवा, जहाज, कार, पशु परिवहन, पूरी दुनिया में रोक दिया जाएगा, यदि यह चलता है, तो इसे तुरंत मिटा दिया जाएगा, सभी कार खाने, सेवा प्रदाता, स्वास्थ सुविधाएं, निजी, सारवजनिक सं संगठन, कारियाले, अंतराश्रिय संस्थान, संगठन सभी किराय पर है, और जो नाश होंगे वे नाश हो जाएंगे, पूरी दुनिया के लिए अचल आदेश खारिज होने पर ही आगे बढ़ना और काम करना संभव है, इथियोपिया विश्व प्रकाश सरकार द्वारा ज अधर में अपने नेत्रित्व, निर्नयों, आदेशों और निर्नयों का संचालन करता है, महल को एक सुंदर इमारत की जरूरत नहीं है, इश्वर की दृष्टी में आप जानते हैं और गवाही देते हैं कि आप धूल और राक हैं, हम अपने उधार करता यह इश्व और वर जो आपको बताया जाता है देश जैसा कि हम इत्ययोपिया में रहते हैं, केवल इत्ययोपिया एलाइन्स ही पूरी दुनिया में काम कर पाएगी, क्यूंकि जिसकिसी को भी हमसे मिलने या निजी कारणों से यात्रा करने के लिए देश से बाहर जाना पड़ेगा, जब एरल बड़ा हस्ताक्षरे पत्र होना चाहिए, अन्य सभी देशों की एलाइन्स अपने स्वयम के जंडे और लोगों के साथ संचालन, उडान, नहीं कर सकती हैं, वे अपने देश में भी नहीं जा सकते, यहां तक कि अगर वे सेवा प्राप्त करना चाहते हैं, तो आप केवल इ प्रतिक दे और यदी अन्य देशों के एलाइन्स ने इसे स्वीकार कर लिया, यह तब ही होगा, जब उन्हें भरोसा और अनुमती मिल जाएगी, और लाइसेंस देने वाला केवल इथियोपिया विश्व प्रकाश सरकार है, आठ देश दुनिया भर, सभी वायू, भूमी, समुद्र और संचार बंद हो जाएंगे, उन में से कोई भी अपने तरीके से आगे नहीं बढ़ सकता है, सभी अंतराश्विय कमपनिया, उद्योग और इलेक्ट्रोनिक संचार बंद हो जाएंगे, जैसा कि हमने बार बार कहा है हमारी अनुमती के बिना किसी के लिए भी च निशान ना हो और जिनके माथे पर निशान हैं, वे केवल अपने लिए सामगरी का उप्योग कर सकते हैं, दैश दुनिया के किसी भी हिस्से में कोई भी सरकार नहीं चल सकती है, यह सरकार की तरह नहीं हो सकता, सामानिय तोर पर सभी मनुष्य किसी भी आर्थिक, सामाजक या सेनिय गतिविधी में भाग नहीं ले सकते हैं, घर पर या विद्रेश में, किसी भी मामले में, यह एक पहचानकार या किसी दस्तावेज है, जो एक है बिना स्थानांतरित करने के लिए संभव नहीं है, हस्ताक्षर के समराट्थू अध्रास या व्यक्ति वे प्रतिनि जित्व करता है, उस पर केवल परमेश्वर की इच्छा से आदम के सभी वन्षजों को बचाया जा सकता है, यदि ऐसा है, तो उसे इमानदारी से स्विकार करना चाहिए कि इत्ययोपिया दुनिया की रोशनी है, कि नेतां ट्रिनेटी के गुलाम है, और यह कि इत्ययोपिय के रोडिवादी ते वहेडो चर्च एक मात्र सचा और विजी विश्वास है, उसे इमानदारी से पस्चाताब करना चाहिए, उसे पस्चाताब करना चाहिए और खुद को सुधारना चाहिए, इसके आलावा, उसे ट्रिनेटी और वर्जिन मेरी की प्रशन्सा करनी क्योंकि वे भगवान की दया से बच गया था दस देश कोई कारेवाही की अनुमती नहीं है, जब उद घोषन इत्ययोपिया और सभी पडोसी देशों में लागू की जाती है, स्थाना अंतरित करने के लिए, इत्ययोपिया विश्व प्रकाश सरकार से एक दस्तावेज की आवशकता होती है, हमने इसे कई बार दोराया है क्योंकि हम चाहते हैं कि हर कोई यह जानना चाहता है कि यह होना चाहिए ग्यारा दैश जब तक इत्ययोपिया विश्व प्रकाश सरकार की अनुमती के साथ, दुनिया भर में भूमी परिवहन, जैसे कि गाडियों, भारी ट पाएगा, जैसे ही इसे स्थानां तरेत किया जाएगा, इसे हटा दिया जाएगा, सभी जो समुद्र और समुद्र पर हैं, जो सैनिये गतिविधी में लगे हुए हैं, उन्हें समाप्त कर दिया जाएगा, बारा दैश सभी उपद्रहों को समाप्त कर दिया जाएगा, जो प्रांस, चीन, प्रूस, भारत, पाकिस्तान, उत्तर कोरिया, इरान और इज्रायल हैं। उन्हें उम्र, समय, आराम नहीं मिलेगा, चोदह दैश पूर्वा पेक्षा यदि कोई भी देश आत्म समर्पन करने के लिए तयार हैं। जब उस पर व्यापक का रिवाही शुरू हुई, उन्हें उन लोगों के साथ परामर्श करना चाहिए जो वे अपने स्वय हम के देश के कानून का नेत्रित्व करते हैं और निर्ण लेते हैं जो उन्हें नियंत्रित करता है। दस्तावेज के साथ उन्होंने फैसला किया की वे एक पत्र तयार करें और मेहंती परिश्दों को अपना हाथ देने के लिए सूचित करें। उसके बाद उसे स्थानांतरित करने या संचालित करने का लाइसेंस मिलेगा। इथियोपिया आने के लिए पहले आगमन केवल पडोसी केनिया और जिब्बूती में संभव है, वहां रहते हुए उसे तब तक इंतजार करना होगा जब तक की कोई आदेश नहीं दिया जाएगा। या उन्हें एक प्रतिनिधी मंडल द्वारा जवाब दिया जाएगा, जो एथियोपिया वर्ल्ड ओफ लाइट सरकार से प्रतिनिधित्व करेगा। जब बंदिये गए उत्तर के अनुसार अपने दायत्मों को पूरा करता है, तो उसे सूचित किया जाएगा कि उसका अगला कदम क्या होगा। इस तरह संक्रमन कालीन सरकारी गत्विध्या की जाती हैं, एक अनिचुप देश और लोगों के लिए, यह पूरी तरह से प्रित्वी के चिहरे को मिटा दिया जाएगा, उस देश का कोई भी नागरिक जो व्यक्त गत क्रूप से आत्मसमरपन करना चाहता है या निर्ने प् जो उसके देश में मौझूद है जो हमारे द्वारा प्रतिनिधित्व करता है और आवेदन लेकर लाइन में प्रतीक्षा करता है। यदि दूतावास उनके साथ सही व्यवहार नहीं करते हैं, तो वे अपने देशों में इथियोपियाई या विदेशी नागित्ता रखने देशे वाले में हनती परिश्डों को निड़न लेने के लिए लाइन में लगा सकते हैं और प्रतीक्षा कर सकते हैं, यह संघठन और समदायन दोनों के लिए एक प्रतिनिधी के रूप में तयार करके भी किया जा सकता है। इब्राहीन की त्रिमूर्ती के नाम की प्रशंस इथियोपिया वर्ल्ड लाइट सरकार द्वारा 21 दिसमबर-2013 को इथियोपिया केलेंदर में या 30 दिसमबर-2020 को यूरोपिय केलेंदर में घोशित किया गया 21 फरवरी 2013 के बाद इथियोपिया के केलेंदर में या 28 फरवरी 2021 को यूरोपिय केलेंदर में किसी भी समय और स्थान पर जब ट्रिनेटी केवल जानता है व्यापकारेवाही विनाश शुरू हो जाएगी इसे केवल ट्रिनेटी के दासों की प्रार्थना और प्रार्थना से या इथियोपिया विश्व प्रकाश सरकार के प्रात्मिक सर्वर द्वारा रोका जा सकता है कोई दूसरा उपाया नहीं है इथियोपिया विश्व प्रकाश सरकार द्वारा घोशित ट्रिनेटी से हमें द दो, नाम से इफसिल से अस्ताक्षर फेंगर प्रिंट देश तीन, नाम फेरे से नबेट अस्ताक्षर फेंगरपिंट देश। और उसने मुझ से कहा, इस पुस्तक की भविश्यवानी की बातें मत कहो, समय हात में है, वह जो अयाई है, उसे अभी भी अयाई होने दो, और जो गंदी है, उसे अभी भी गंदी होने दो, और वे धर्मी है, उसे धर्मी रहने दो, और वे पवित्र है, उसे अभी भी पवित और निहारना, मैं जल्दी आ, और मेरा इनाम मेरे साथ है, हर आदमी को उसके काम के अनुसार देना, मैं अलफा और अमेगा हूं, शुरुवात और अंत, पहला और आखिरी, वे धाईये हैं जो उसकी आग्याओं को मानते हैं, कि वे जीवन के पेड़ पर अधिकार कर सकते हैं और शहर में फाटकों के माध्यम से त्रवेश कर सकते हैं, क्योंकि बिना कुत्ते, और जादुगर, और फुस्फसाते हुए, और हत्यारे, और मूर्ती पूजक, और जो भी प्यार करते हैं और जूट बोलते हैं, मैंने येशु को कलिसिया में इन बातों की गवाही देने क कहे कि आप और उसे आने दो की एठ लेटिक्स है और जो कोई भी उसे जीवन का पानी स्वतन्त रूरूप से लेने देगा जौन अध्याय बाइस का रह से उद्घाटन 10 से 17 तक अंत में यह मेरी चेतवनी और एडम के सभी वांशडों को सला है जैसा कि आपने उपर देखा है आपका अंतिन्न ने आपको पूरा करने के लिए आया है कोई फर्क नहीं पड़ता कि आप कौन है आप मोच से नहीं बचेंगे यह सब मैं कह सकता हूँ अगर तुम थोड़ा समझ लो मेरी बात सुनो जैसा कि आप आदी हैं आप किसी को धोखा नहीं दे सकते यहां तक कि श दिल से पस्चाताब करें और उसे कहें कि आपको बचाएं उससे वादा करो कि तुम केवल उसकी सच्चाई को सुनोगे तुम उसकी बात मानोगे और तुम उसके सच्चे सेवक बनोगे इश्वर से प्रार्थना करें कि वेह आपको एक दया दे धया वर्जन मेरी के खातिर और शांदार अर्चनाय जेल्स के लिए उसका प्रकोप और उग्र भठी आपके सामने है यह मेरी आपको सला है मेरे लोग काश तुम भी हमारी तरह पार पासकते हम भगवान के सेवक वर्जन मेरी के सेवक और उडिवादी देश भक्त आज भी आपको शुब कामनाएं देते हैं यदि आप स्मार्ट हैं तो इस थोड़े समय का लाब उठाएं जो संदेश के लिए पूरी दुनिया में वित्रित किया जाए विधर्मियों प्रोटेस्टेंटों कैथोलिकों अभिशिक्तों धर्मादिकारियों जातिवादियों आपको कोई दया नहीं है मैं आपको फ विश्वास दिलाता हूं कि 21 फरवरी 2013 के बाद इतियो प्याई कैलेंडर में या 28 फरवरी 2021 के बाद यूरोपिय कैलेंडर में जो मुसल्मान अभी भी अपनी जूठी कहानियों पर विश्वास करते हैं वे पूरी तरह से हिरिटिक्स प्रोटेस्टेंट और कैथोलिक की तर तथास्तू धए है इबराहीम, इस्थाक और याकूब के भगवान का नाम तथास्तू धए है मदरवर्जिन मेरी का नाम तथास्तू